सो हेलो मारिया कॉमियंस, कैसे हो आप सब? मुझे उम्मीद है कि मस्त होंगे, झकास होंगे, बिंदास होंगे, हमेशा की तरह आजाद होंगे, प्यारी सी चिड़िया की तरह उड़ने के तैयार होंगे, नया नया सीखने के लिए तो ताजा रूप से आ गए होंगे। तो इस उम्मीद के साथ आप उन भी आया है। मुझे प्यार से लोग निक्कू भैया कहते हैं, वैसे निखिल सर भी कह सकते हो, जो भी प्यार से कहोगे अच्छा ही लगता है, निक्कू भैया ज्यादा अच्छा लगता है ना। तो चलिए, अब मैंने अपने बारे में आपको बता दिया, अब जाहिर सी बात है कि ये क्या है। तो यह हमारी one shot सीरीज है, ठीक है जी। तो मैं बता देता हूं आपको, मैं अकाउंटेंसी का one shot सीरीज लेकर आ गया हूं Commerce Wallah की तरफ से, और हमारा सब्जेक्ट है अकाउंटेंसी बाय निखिल सर या निक्कू भैया। अब देखो, मैं आप लोग अभी अभी टेंथ पास करके आए होंगे, आपको भी लग रहा होगा कि यार कॉमर्स लूं ना लूं। कुछ लोगों ने अगर पहले से कॉमर्स ले ली होगी तो जाहिर सी बात है उन्होंने कुछ क्लासेस भी कर ली होंगी, पर एक अजीब सा मन में डाउट रह जाता है कि यार कॉमर्स लिए सब कुछ अच्छा होगा कि नहीं होगा। तो हमेशा ध्यान रखिएगा, कुछ भी अगर आप शिद्दत से करते हैं तो उसका रिजल्ट भी शिद्दत से मिलता है। बस हर चीज़ में शिद्दत लगती है, ये बस ध्यान रखिएगा। तो बहुत ही प्यारी स्ट्रीम है ये कॉमर्स स्ट्रीम, जिसमें मैं आपको अकाउंटेंसी का one shot लेकर आया हूं, यानी एक शॉट में पूरा एक चैप्टर जो होता है, ठीक है। अब देखो चैप्टर में क्या है कि जो हमारे रिफ्रेशर्स हैं उसके हिसाब से चैप्टर अलग होगा, एनसीईआरटी के हिसाब से चैप्टर अलग होगा। तो मैं आपको अभी थोड़ी देर में बता दूंगा कि चैप्टर नेम क्या है और उसके अंदर हम इस, इस लेक्चर में कौन सा टॉपिक कवर करने वाले हैं, ठीक है जी। कई ऐसे चैप्टर हैं एनसीईआरटी के अंदर जो चैप्टर के ऊपर तो पूरा एक नाम है, पर उसके अंदर दो पार्ट्स इंक्लूडेड हैं। तो मेरी कोशिश ये है कि पहला लेक्चर है, पहला लेक्चर ऐसा हो कि भाई आपके लिए थोड़ा सिंपल हो, बहुत ज़्यादा ही ना आ जाए, है ना। तो इसीलिए अपन फर्स्ट चैप्टर का एक छोटा पार्ट लेकर आज आए हैं, जो कि मैं थोड़ी देर में आपको बता दूंगा। बाकी आप कमेंट में बताओ यार, घबराहट तो नहीं हो रही है, कैसा लग रहा है कॉमर्स के अंदर? जितना थोड़ा बहुत सुना है, थोड़ा बहुत पढ़ा है, अपने एक्सपीरियंसेस जरूर शेयर कीजिए, क्योंकि अभी अभी आप नए आए हो और नए आने में एक तरीके से नया जन्म होता है, है ना। नया जन्म है हमारा, क्यों? क्योंकि पहले कभी पढ़ते थे ए फॉर एप्पल एरोप्लेन, अब पढ़ना पड़ेगा ए फॉर accounts, अकाउंटेंसी, है ना, ठीक है। तो थोड़ा एक्साइटिंग हूं मैं, मैं तो बहुत एक्साइटेड हूं। तो चलो यूट्यूब फैमिली फिर शुरू करते हैं ना। तो जितने भी कॉमियंस है, लेट्स स्टार्ट द गेम. तो देखिए आज का जो लेक्चर है वो है Basic Accounting टर्म्स, यानी कि सबसे पहले जब हम कॉमर्स में आते हैं या जब आप बचपन में होंगे तो A for apple, B for ball, C for cat, D for doll, ऐसे सिखाया जाता था। ऐसे ही accounts में भैया ए फॉर accounts होता है, बी फॉर बैलेंस शीट होता है, सी फॉर हमारा कैपिटल भी हो सकता है, करंट लायबिलिटी भी हो सकता है, यानी सी से जो भी रिलेटेड है, ठीक है जी। ऐसे ही डी फॉर हमारा डेटर हो सकता है। यानी कि भैया अब जो आपने बचपन में पढ़ा था उसको छोड़कर कुछ नए टर्म्स को जानना है। तो जब आप किसी भी नई जर्नी को शुरू करते हो तो आपको पता तो होना चाहिए कि भाई कौन कौन से वर्ड्स हैं वहां पर, उनका क्या क्या मतलब है, तभी तो हम उसके आगे चल पाएंगे। तो हमारा आज का जो लेक्चर है वो Basic Accounting टर्म्स के ऊपर है, यानी कि यहां पर हम जो ओवरऑल accounts में यूज किए जाते हैं टर्म्स वो हम पढ़ेंगे। हाँ, सारे accounting टर्म्स पढ़ लेंगे क्या भैया? नहीं, सारे तो नहीं पढ़ पाएंगे।
कुछ हम चैप्टर वाइज पढ़ेंगे क्योंकि बहुत सारे टर्म्स है भाई, इतनी डिक्शनरी भी छोटी पड़ जाती है। मगर जाहिर सी बात है कि कुछ ऐसे टर्म्स जो मेजरली आपको यूज होंगे पूरी Class 11th में, आगे चल के भी यूज होंगे, तो उनको आज हम इस लेक्चर में सारे उस बेसिक टर्म्स, यानी ओवरऑल पूरे 100% नहीं, लेकिन जो 100% आपके काम में आएंगे वो सारे टर्म्स हम यहां पर यूज करने वाले हैं। बाकी कुछ जब हम चैप्टर करते हैं तो उस टाइम पे वो टर्म्स यूज करते हैं। ठीक है जी, ठीक है जी। तो अगर मान लीजिए मैंने टर्म्स पढ़ाए, अब आपके पास कोई बुक है, दुनिया में बहुत सारी बुक्स हैं, तो वो बुक में आपके पास कोई ऐसा टर्म होगा जो इसमें कवर नहीं होगा, तो यकीन मानिए वो कहीं ना कहीं जरूर कवर होगा। ठीक है, अपन सेम पेज पर आ गए, मैंने अपने बारे में बता दिया, क्या पढ़ाने वाला हूं, आज का टॉपिक क्या है, सब बता दिया। थोड़ा आप अपना एक्सपीरियंस कमेंट में बताओगे तो मुझे पता भी चल जाएगा कि कौन-कौन देख रहे हैं, क्या-क्या उनकी फीलिंग्स है, क्या-क्या वो समझते हैं, कैसे हैं वो, कितने नर्वस हैं या कितने कॉन्फिडेंट हैं दुनिया में मचाने के लिए। तो चलो फिर एक हाई फाई के साथ शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो देखिए हमारा जो चैप्टर है वो है इंट्रोडक्शन टू accounting. ठीक है, चैप्टर भैया इंट्रोडक्शन टू accounting, और इसके अंदर हम पढ़ेंगे क्या, Basic Accounting टर्म। अगर आप एनसीईआरटी बुक फॉलो करते होंगे तो उसमें भी हेडिंग होगी इंट्रोडक्शन टू accounting, लेकिन सबसे पहले वहां पर accounting के characteristics, advantage, disadvantage, qualitative characteristics, limitations, ये सब बताए हुए, ऑब्जेक्टिव्स, ये सब बताए हुए हैं। लेकिन यार उसमें बहुत सारे ऐसे वर्ड्स यूज किए जाते हैं तो बच्चा हमेशा उसको जब पहली बार शुरू करता है तो वो रट रहा होता है, उसको एक्चुअली समझ नहीं रहा होता है। तो इसीलिए मैं मानता हूं कि जो सेकेंड पार्ट है, यानी कि चैप्टर का नेम आपके पास यही होगा, चैप्टर का नेम आपके पास यही होगा, लेकिन इसके अंदर दो पार्ट्स होते हैं। एक होता है हमारा accounting का, तो इसको इंट्रोडक्शन टू accounting की जगह मीनिंग ऑफ accounting कह सकते हो। ठीक है, किसी बुक में इंट्रोडक्शन टू accounting में इंट्रोडक्शन टू accounting ही कहा गया है। ठीक है, तो मीनिंग ऑफ accounting ये फर्स्ट पार्ट आ जाता है हमारा, और फिर सेकंड पार्ट इसी के अंदर आ जाता है Basic Accounting टर्म्स। तो हमारा जो आज का लेक्चर है वो Basic Accounting टर्म्स के ऊपर है। ठीक है, किसके ऊपर है? Basic Accounting टर्म्स के ऊपर है। चलो भैया जी, ठीक है, अब मैं क्लियर हूं प्लीज, क्योंकि आधे से ज्यादा बच्चे ना इन्हीं सब चीजों में कंफ्यूजन रहते हैं कि भैया हमारे में फर्स्ट चैप्टर तो ये है, आप तो ये करा रहे हो, वो करा रहे हो, तो इसकी क्लैरिटी होना सबसे पहली जरूरी चीज है। तो हम इसको कवर कर रहे हैं, भैया ये कब करेंगे, आगे लेक्चर्स आएंगे तो उसमें कवर करेंगे। ठीक है जी, डन है सरकार, ओके। आपकी किताब में पहले इसके बारे में बताया गया होगा, लेकिन हम बाद में करेंगे क्योंकि पहले जान तो लें क्या क्या वर्ड्स है, क्योंकि ये वर्ड्स इस्तेमाल इसमें होते हैं तो बच्चा फिर इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, तो इसलिए हमें बार बार कंफ्यूजन होती है, तो मैं पहले इसी को पढ़ाना पसंद करता हूं। ठीक है, डन। तो let's start the game now. सबसे पहली चीज बहुत ही बेसिक से चलते हैं। आपको ऐसा लग रहा होगा कि भैया one shot में क्या हम बहुत शॉर्ट में पढ़ेंगे? नहीं, one shot में हम इतना पढ़ेंगे कि भैया आपको सब कुछ समझ में आएगा। क्या वर्ड्स लिख रहे हैं वो भी मैं यहाँ पर बताऊंगा, पर आपको ध्यान रखने पड़ेंगे, है ना, थोड़ा सा तो पढ़ना पड़ेगा। अगर आप गेम्स की फील्ड में जाते हो तो सबसे पहले बॉलिंग किसको मिलती है? अगर भैया स्विंग पिच है तो स्विंग जो ज़्यादा कराता है उसको मिलेगी। भैया अगर डेड पिच है तो जिसकी ज़्यादा फास्ट बॉल होगी उसको मिलेगी, या जो ज़्यादा अच्छे बॉल को आगे तक रखेगा उसको मिलेगी। अगर डेथ ओवर्स हैं भैया तो जो डेथ बॉलिंग अच्छी करता है, यॉर्कर्स बहुत अच्छे डालता है, वाइड यॉर्कर्स बहुत अच्छे डालता है, उसी को मिलता है, है ना, यही बात है। ऐसे ही पढ़ाई में भी जो सबसे ज्यादा पढ़ेगा, जो अपना दिमाग ज्यादा इस्तेमाल करेगा, जो एनालिटिकल स्किल्स को लगाएगा, है ना, वही आगे बढ़ पाएगा, उसी को लोग पूछेंगे, है ना। कई बार ऐसा जरूर हो सकता है पढ़ाई में कि कई लोग रट के बहुत ज्यादा मार्क्स ले आते हैं, लेकिन अल्टीमेटली जब लाइफ जीने जाते हैं तो जो इस चीज का इस्तेमाल ज्यादा करता है वो ज्यादा अच्छे से कॉमर्स में नॉरिश करता है, वो ज्यादा अच्छे से कमाता है, वो ज्यादा अच्छे से अपना नाम कमाता है। सिर्फ पैसों की बात नहीं हो रही, कॉमर्स में कैश तो आ ही जाता है, ठीक है जी। चलिए तो भैया जी ये हमारा टर्म है। तो सबसे पहले जब भी आप बिजनेस शुरू करोगे तो क्या होगा? सबसे पहले, सबसे पहले भैया मैं जब भी बिजनेस शुरू करूंगा तो कुछ ना कुछ तो होगा। कुछ ना कुछ होना मतलब भैया मैं सामान खरीदूंगा, खरीदने के बाद सामान बेचूंगा, या कहीं से पैसा उधार लूंगा, फिर उस उधार से सामान खरीदूंगा, फिर बेचूंगा, यानी कुछ ना कुछ तो करूंगा। तो जब मैं कुछ ना कुछ करने की बात करता हूं तो उसको बोला जाता है ट्रांजैक्शन। उसको क्या बोला जाता है? ट्रांजैक्शन। उसको क्या बोला जाता है? ट्रांजैक्शन। ठीक है। अगर मैं परचेज कर रहा हूं भैया तो भी ये क्या है? ट्रांजैक्शन है। परचेज ऑफ गुड्स क्या है? ट्रांजैक्शन है। ठीक है। अगर मैं गुड्स को सेल कर रहा हूं भैया, सेल ऑफ गुड्स, ये भी ट्रांजैक्शन है। भैया अगर मैं पैसे दे रहा हूं तो भी ट्रांजैक्शन है, उधार मिल रहा हूं तो भी ट्रांजैक्शन है। हाँ जी, चाहे आप कैश में लो, यानी कि आपने खरीदा सामान पैसा दे दिया, या फिर आपने बेचा सामान पैसा ले लिया, या फिर क्रेडिट में हो, चाहे आप कैश में कर रहे हो चाहे आप क्रेडिट में कर रहे हो, यह है तो ट्रांजैक्शन। भैया अगर मैंने किसी से उधार लिया तो, तो भी ट्रांजैक्शन है। ट्रांजैक्शन का मतलब एक कुछ ना कुछ हो रहा है, लेन देन की प्रक्रिया, यह हमारा ट्रांजैक्शन कहलाता है, है ना। कोई हमें सामान दे रहा है तो हम पैसे दे रहे हैं, पैसे नहीं दे रहे हैं तो उधार ले रहे हैं एक तरीके से, कि भाई सामने वाला आदमी हमारे लिए क्या हो गया एक तरीके से, वो हम लेक्चर के अंदर पढ़ेंगे। मैं अभी नॉर्मली बता देता हूं कि अगर हम किसी सामान उधार पे खरीदते हैं तो वो हमारे लिए क्रेडिटर हो जाता है। ठीक है जी, तो कुछ ना कुछ होगा, तो ये हमारे लिए क्या कहलाता है? ट्रांजैक्शन कहलाता है। लेकिन अब आप जब accounting कर रहे हो तो क्या accounting आप हर चीज की करते हो? तो हाँ भैया, मैं तो हर चीज की करता हूं, और मैं आपसे कहूंगा आप भी हर चीज की जरूर करना। लेकिन नॉर्मली, नॉर्मली जब हम सुनते हैं accounting तो हमें किसकी याद आती है? बिजनेस की याद आती है। ऐसा तो नहीं है कि आपके पापा आपके घर की accounting करते होंगे। नहीं नहीं भैया, करते हैं। हालांकि घर में मम्मी हमारी होम मिनिस्टर करती हैं सब कुछ, है ना, कि कितना पैसा पापा ने दिया हाथ में, कितना खर्चा करना है, खर्चे में दाल चावल पे कितना खर्च करना है, तेल पे कितना खर्च करना है, घर के लिए कुछ सामान खरीदना है तो कितना खर्च करना है, थोड़े से पैसे बचाने ताकि सोने जेवरात खरीद सके। तो ये सब भी तो एक accounting का ही पार्ट है। लेकिन एक्चुअली में क्या होता है कि हम इसकी कोई वैसी accounting नहीं करते हैं, है ना, है ना, कि भैया हमें कोई इनकम तो रिसीव नहीं हो रही, हम ऐसा कोई काम करके पैसा तो कमा नहीं रहे, जो सैलरी है वो तो हमारी जॉब के अंतर्गत आ रही है। तो इसीलिए यहां पर दो बातें आती हैं, बिजनेस और नॉन बिजनेस, बिजनेस और नॉन बिजनेस।
नॉन बिजनेस, नॉन बिजनेस बोल लीजिए या घरेलू, ऐसे लिख दूं, घरेलू, घरेलू काम भी तो होते हैं, ठीक है। तो मम्मी अगर बाजार जाकर कोई सब्जी खरीद लाई, मान लीजिए आटा चावल दाल कुछ भी खरीद लाई, है ना, तो क्या वो ट्रांजैक्शन है? क्या वो ट्रांजैक्शन है? आंसर दीजिए मन में, है। ट्रांजैक्शन तो है भैया, ये ये चीज ट्रांजैक्शन तो है, ठीक है। अब कोई बिजनेसमैन है भैया, कोई बिजनेसमैन है, लेट सपोज मैं एग्जांपल के लिए कह देता हूं, अपने आसपास देखा होगा, किराना स्टोर देखा होगा, वो एक बिजनेस कर रहे हैं, ठीक है। अगर वो बिजनेस कर रहे हैं, मैंने एग्जाम्पल के लिए ले लिया क्योंकि ये चाहे आप बड़े शहर में रह रहे हो चाहे छोटे शहर में, किराना स्टोर से तो आप समझदार होंगे, समझ में आ गया होगा आपको, है ना। नहीं तो मॉल में तो जाते ही होगे, रिलायंस बाजार देखा ही होगा, कुछ ना कुछ टाइप का देखा ही होगा, है ना, डी मार्ट देखा ही होगा, तो वहां पे कुछ ना कुछ अपन परचेस कर रहे होते हैं। तो इन्होंने भी इन्होंने भी क्या किया भैया, हम बिजनेसमैन थे, अब हमें सामान बेचना है तो कहीं ना कहीं से खरीदना पड़ेगा, तो इन्होंने भी सामान खरीदा। क्या ये ट्रांजैक्शन है? जी हाँ, बिल्कुल ये ट्रांजैक्शन है। तो ये दोनों ही ट्रांजैक्शन तो हैं भैया, ठीक है। अगर ये दोनों ट्रांजैक्शन है तो क्या रिकॉर्डिंग भी दोनों की होगी? भैया रिकॉर्डिंग भी दोनों की हो सकती है, ठीक है। अब यहां से कंफ्यूजन चालू होगी। रिकॉर्डिंग मतलब, मतलब कि अगर अगर मैं आपसे कहूं कि आप सब्जी लेने गए, ठीक है, सब्जी लेकर आ गए, घर में रख दिया, इसको कहीं लिखा नहीं, तो क्या आपको एक साल बाद याद रहेगा कि आज आपने कितने की सब्जी खरीदी थी? अगर लिखा नहीं है तो, अगर लिखा होगा तो याद रहेगा, है ना। तो देखिए दो प्रकार के ट्रांजैक्शन हैं, एक है बिजनेस ट्रांजैक्शन, एक है नॉन बिजनेस ट्रांजैक्शन यानी घरेलू। अगर आप चाहो तो ये भी ट्रांजैक्शन है, ये भी ट्रांजैक्शन, ट्रांजैक्शन दोनों हैं। अगर आप चाहो तो इसको लिख भी सकते हो और एक दो साल बाद जाके बाद में अगर पेज कॉपी कहीं भी लिखा होगा तो आप इसे देख भी सकते हो। लेकिन लेकिन जो घरेलू ट्रांजैक्शन है ये जो है, ये क्या हुआ, ये एक प्रकार का पर्सनल रिकॉर्डिंग हो गई। ये जो ट्रांजैक्शन है ये क्या हुए, ये क्या हुए भैया, ये एक प्रकार का पर्सनल नेचर का हो गया कि भैया आप चाहो तो करो, चाहो तो मत करो। जो ये है ये क्या है, पर्सनल नेचर का हो गया। ये क्या है भैया, पर्सनल नेचर का। मैं आपको सच बताऊं, मैं तो करता हूं, मैं जितने भी पैसे मुझे सैलरी में मिलते हैं उसको इनकम मान लेता हूं, फिर जो जो पैसे मैं खर्च करता हूं उसमें कुछ एक्सपेंस मान लेता हूं, कुछ कुछ अलग अलग चीज़ें हैं जो आप धीरे धीरे सीखोगे इस पूरी इलेवेंथ की जर्नी में, और मैं आपसे भी पक्का करवाऊंगा। ये हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि आप लोगों को भी कुछ ना कुछ ऐसे ट्रांजेक्शन्स बनाना सीखने, इसमें बहुत हेल्प होती है, अपने खर्चों का पता चल जाता है, ठीक है जी। तो अभी क्या है, ये पर्सनल नेचर की चीज़ें हैं।
तो आप इसको करें चाहे ना करें, कोई आपको पकड़ के मारने वाला नहीं है, कोई आपको पीटने वाला नहीं है, कोई केस वेस कुछ नहीं करने वाला, क्योंकि आप कोई मुनाफा मुनाफा का काम नहीं कर रहे हैं, आपका मोटिव अर्निंग प्रॉफिट नहीं है, ये तो घरेलू है। आप अपने बारे में जानना चाहते हो कि मैं कौन सी जो मेरी इनकम है उसमें से कहाँ कहाँ मैं पैसे खर्च करता हूँ, इसके बारे में एक लेखा जोखा बनाना चाहते हो ताकि आप डिसिप्लिन से अपना खर्चा कर सको। तो ये एक पर्सनल नेचर का आइटम है। तो क्या इसकी लिए आप कोई अकाउंटेंट बैठाओगे? अगर आपको खुद अकाउंट्स की समझ है तो आप जरूर कर लोगे, या पेन कॉपी पे थोड़ा बहुत कुछ कुछ चीज़ें लिख लोगे कि हाँ भैया इतना पैसा था, इतना यहाँ खर्च किया। लेकिन क्या इसके लिए एक प्रॉपर अकाउंटेंट रखोगे? क्या इसके लिए एक प्रॉपर अकाउंटिंग करोगे हर दिन टुन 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 टुन? नहीं करोगे ना। तो यानी कि भैया एक ट्रांजैक्शन होता है जो घरेलू ट्रांजैक्शन होता है, इसकी अगर आप चाहो तो रिकॉर्डिंग कर सकते हो, मगर नॉर्मली आप इसके लिए किसी एक पर्सन को अपॉइंट करके चीजें नहीं करने वाले। तो क्या मैं इन सब चीजों के लिए अकाउंटिंग सीख रहा हूं? हाँ जी, इनके लिए भी सीख रहा हूं। क्या मैं बिजनेस ट्रांजैक्शन के लिए सीख रहा हूं? हाँ जी, मैं इनके लिए भी सीख रहा हूं। मगर अब जब हम सब्जेक्टिव पढ़ाई पढ़ेंगे तो हम अकाउंट्स कहां देखेंगे? किसी बिजनेस के अंदर देखेंगे। घर के अंदर के अकाउंट्स हम नहीं देखेंगे। घर के अंदर के अकाउंट्स कौन देखेंगे? घर वाले लोग देखेंगे। तो इसीलिए ये है तो ट्रांजैक्शन, ये है रिकॉर्डिंग कर सकते हो आप, लेकिन ये पर्सनल नेचर की चीजें हैं, तो इसके लिए आप किसी अकाउंटेंट को नहीं बैठाओगे। तो हमारा जो टॉपिक है वो है बिजनेस ट्रांजैक्शन के ऊपर। क्यों भैया? अगर हम चाहें तो बिजनेस ट्रांजैक्शन में भी किसी को ना बैठाएं, खुद ही कर लें। क्या हम खुद ही कर सकते हैं? जी हाँ, कर सकते हो। क्या भैया इसकी रिकॉर्डिंग होती है? हाँ जी होती है। जैसे जो छोटे मोटे किराना स्टोर वाले होते हैं वो खुद ही तो करते हैं सब कुछ, रिकॉर्डिंग वॉर्डिंग सब कुछ, है ना। मगर अगर बड़े बड़े बिजनेस हैं तो, तो वो भी करते हैं। यानी कि हमारा जो काम है वो बिजनेस से रिलेटेड ट्रांजैक्शंस के ऊपर हमारा ध्यान रखना है। क्यों? क्योंकि भैया ये कुछ ना कुछ साल के बाद मुनाफा कमाएंगे या घाटा हो जाएगा। इन सब की रिकॉर्डिंग करना हमारा कर्तव्य है। ये सब इनके ऊपर एक तरीके से आप ये समझ लीजिए कि ऑब्लिगेशन है कि इनको सारे अकाउंट्स मेंटेन ही करने पड़ेंगे। घर के अगर आप ना भी करो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे अभी तक आपने पॉकेट मनी मिली होगी, एक तरीके से अगर आप मान लो कि वही आपकी इनकम है तो कहीं ना कहीं तो खर्च करते होंगे, लेकिन क्या आप उसका कोई सिस्टमेटिक रिकॉर्ड मेंटेन करते हो? नहीं करते। लेकिन बिजनेस जब से बनेगा तब से उसके हर ट्रांजेक्शन की रिकॉर्डिंग होगी, हर ट्रांजेक्शन की रिकॉर्डिंग होगी। और क्योंकि बिजनेस है और उसका ट्रांजैक्शन है तो क्या हुआ? ये बिजनेस ट्रांजैक्शन। तो बिजनेस ट्रांजैक्शन का मतलब क्या है? वो ट्रांजैक्शन जो बिजनेस से रिलेटेड है, इसकी रिकॉर्डिंग मस्ट है, एक ऑब्लिगेशन है आपके ऊपर। इसकी रिकॉर्डिंग करके आपको फायदा और नुकसान भी आखिरी में निकालना है। तो सबसे पहला टर्म हमारा यही है। सबसे पहली बात आप ये समझिए कि भैया बिजनेस ट्रांजैक्शन क्या होता है। तो the term business transaction means a financial transaction or economic event entered into by two parties that initiate the accounting process of recording it in the books of account of an enterprise.
आ रही है बात समझ में? अब देखो ये क्या है कि आप इलेवेंथ क्लास में हो, जब मैं आपको समझाऊंगा तो जाहिर सी बात है कि भैया अगर मेरा बिजनेस है, मैंने कुछ खरीदा बेचा, कोई भी कुछ भी किया, कोई भी एक्टिविटी की जिसमें लेन देन हो रहा है, वो बिजनेस ट्रांजैक्शन है, समझ में आ गया। लेकिन जब आप लिखोगे तो आपको पूरे के पूरे नंबर कब मिलेंगे? जब आप ये सारी चीजें लिखोगे। फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, भैया ये फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन क्या है? मतलब पैसों का लेन देन। अगर मैं लेन देन कर रहा हूं पर उसमें कोई मनी इन्वॉल्व नहीं है तो फिर जैसे मान लीजिए मैंने एक हाथ से आपको काजू दिया, दूसरे हाथ से कुछ ले लिया, पर इसकी वैल्यू नहीं पता, कुछ नहीं मालूम हमें इसकी कॉस्टिंग वॉस्टिंग, तो फिर हम इसका ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करेंगे क्या? नहीं करेंगे। तो भैया वो ट्रांजैक्शन फाइनेंशियल नेचर का होना चाहिए। इकोनॉमिक इवेंट, यानी इकोनॉमिक मतलब लेन देन चल रही है हमारे बीच में, ठीक है जी, कोई ना कोई एक इवेंट हो रहा है, तो फिर भैया जी, और इसमें टू पार्टीज इन्वॉल्व हैं, एक मैं और एक आप। अगर मैं खरीद रहा हूं आपसे तो सामान ले रहा हूं, पैसे दे रहा हूं, है ना, दो, तो भैया दो पार्टीज इन्वॉल्व होंगी, तब जाके यहां से accounting प्रोसेस शुरू होगी। भैया accounting प्रोसेस क्या होता है, ये इसका नेक्स्ट चैप्टर है। यानी कि एक प्रोसेस है ना, पहले मैं क्या करूंगा, सामान को खरीदूंगा या बेचूंगा, तो एक ट्रांजैक्शन होगा, ठीक है। ट्रांजैक्शन बिजनेस से रिलेटेड है, तो मैं पता करूंगा भाई कितने पैसे का हुआ, फिर इसको लिख लूंगा। लिखने के बाद क्या करूंगा, वो जब हम सेकंड चैप्टर पढ़ेंगे ना, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि भैया उसके लिखने के बाद क्या होता है, लिखने का तरीका क्या होता है, ये सब हम यहां पर सीखने वाले हैं Class 11th के अंदर। अभी आप ये समझ लीजिए कि सबसे पहले हम ट्रांजैक्शन करते हैं। हम कौन है? अगर बिजनेस का ट्रांजैक्शन करते हैं तो उसको रिकॉर्ड करते हैं और उसी को accounting प्रोसेस कहा जाता है, ठीक है। इसके अंदर और भी स्टेप्स हैं जो कि अपन धीरे-धीरे जानेंगे, ठीक है। तो बिजनेस ट्रांजैक्शन क्या हुआ भैया? वो ट्रांजैक्शन जिसमें टू पार्टीज इन्वॉल्व हैं और यहीं से accounting प्रोसेस की शुरुआत होती है, और ये ट्रांजैक्शन बिजनेस से रिलेटेड होना चाहिए। अगर घरेलू है तो आप अपने घर में इसकी accounting कर सकते हो, पर इसको आप अपनी किताबों के हिसाब से accounting नहीं कहते हो, क्योंकि ये तो पर्सनल नेचर की चीज है, कोई बनाता है कोई नहीं बनाता, यहां कोई ऑब्लिगेशन नहीं है, यहां पर है, है ना। बाकी आप अकाउंट सीख रहे हो तो आपका कर्तव्य है कि धीरे-धीरे जैसे जैसे आप चीजें सीखते जाओ, अपने घर में इसको इंप्लीमेंट करते जाओ, ताकि आप accounts की पावर को और अच्छे से समझ पाओ, ठीक है। चलिए, तो बस यही था। अब भैया ट्रांजैक्शन जो है अगर वो बिजनेस से रिलेटेड है तो सेल ऑफ गुड्स हो गया, परचेज ऑफ गुड्स हो गया, चाहे कैश में चाहे क्रेडिट में। इसीलिए ट्रांजैक्शंस दो प्रकार के हैं, cash transaction, credit transaction. Cash transaction क्या है भैया? When the amount of transaction is paid और रिसीव्ड, यानी कि भैया अगर मैं कोई चीज खरीद रहा हूं तो सामान मैंने खरीदा, पैसा मैंने दिया, ठीक है। या फिर अगर मैं कोई सामान बेच रहा हूं तो सामान मैंने दिया, पैसा मैंने लिया।
कैश ट्रांजैक्शन। भैया क्रेडिट ट्रांजैक्शन क्या है? When the amount of transaction is paid और received after the expiry of agreed period. इसका मतलब क्या हुआ भैया कि भैया देखो, आज मैंने आपको सामान दिया, आपसे पैसा आज नहीं लिया, एक टाइम के बाद लूंगा, लेकिन लूंगा, ठीक है। ऐसे ही मैंने सामान बेचा, आपने पैसा आज नहीं दिया, लेकिन एक टाइम के बाद आप दोगे, तो इसको उधार का ट्रांजैक्शन भी कहते हैं। भैया हम तो बहुत सारी दुकानों में जाते हैं जहां लिखा होता है नगद मांग के शर्मिंदा ना करें, आज ही पेमेंट करें, कल किसने देखा है, ऐसा लिखा होता है भैया, तो हम तो उधार का कोई ट्रांजैक्शन नहीं कर पाते। तो देखो नेचुरली मैंने अभी अभी आपको बताया कि पर्सनल नेचर के ट्रांजैक्शन, ये जो आप छोटी मोटी दुकानों में जाते हो जहां पे ये सब लिखा होता है, ये चल जाता है, लेकिन वो व्यक्ति खुद जब किसी से डील करता है तो बिजनेस टू बिजनेस में एक नॉर्मल क्रेडिट पीरियड होता है, है ना। कैश में भी डीलिंग होती है, लेकिन नॉर्मल क्रेडिट पीरियड होता है। क्रेडिट पीरियड मतलब उधार का पीरियड, कि आज अगर मैंने आपसे कोई सामान खरीदा तो मान लीजिए तीस दिन के अंदर मुझे पैसे चुकाने हैं या साठ दिन, पैंतालीस दिन, ये डिपेंड करता है दोनों बिजनेसमैन की आपस की अंडरस्टैंडिंग के बीच में कि इनके क्या रूल्स हैं, ठीक है जी। पर एक क्रेडिट पीरियड होता है, ओके। तो कई बार कैश में ट्रांजैक्शन हो जाता है, कई बार उधार में ट्रांजैक्शन होता है। तो उधार का मतलब आज मैंने सामान ले लिया, बाद में मैं उसको पैसे चुकाऊंगा, या फिर आज मैंने सामान बेचा, अगला मुझे बाद में पैसे देगा, ठीक है। तो ट्रांजैक्शंस दोनों रूप में हो सकते हैं, कैश या क्रेडिट, बस खत्म, ठीक है जी। इस पे थोड़ा ज्यादा टाइम लिया था, अब उतनी ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी, एक एक करके चलते हैं। अकाउंट क्या होता है भैया, है ना, अकाउंट, तो अब इसको थोड़ा समझिए अकाउंट क्या होता है। तो अकाउंट अभी तो अपन अंदर जाएंगे ना तो एक चैप्टर आएगा, अगर आपको थोड़ा भी पढ़ने वाले बच्चे होंगे तो अभी तक आपने अपना सिलेबस तो देखा होगा, तो आपको एक चैप्टर मिलेगा लेजर। आपको क्या मिलेगा, एक चैप्टर मिलेगा लेजर, ठीक है। तो हम उसको लेजर के अंदर पढ़ेंगे। मैं अभी आपको बस ऐसे नॉर्मली फॉर्मेट के लिए बता दे रहा हूं, ठीक है जी, क्योंकि एक क्यूरियोसिटी तो रहती है, तो उसके लिए मैं आपको बना के दिखा रहा हूं, वरना हम क्या करेंगे, जब हम लेजर चैप्टर में जाएंगे तब अकाउंट बनाना सीखेंगे। अभी सिर्फ मैं आपको समझाने के लिए एक नॉर्मल वे में बना रहा हूं, ओके। ये प्योर एग्जैक्ट नहीं है, अभी सिर्फ समझाने के लिए बना रहा हूं। एग्जैक्टली आपको इलेवेंथ में कैसे बनाना है वो हम लेजर चैप्टर में सीखेंगे, ठीक है। चलो भैया, तो अगर आप देख रहे होंगे तो इसको मैंने एक तरीके से दो भागों में बांट दिया। मैं फिर से आपको बता दे रहा हूं, अभी ये एग्जैक्ट नहीं है, इसके अंदर और भी कॉलम खुलते हैं, ये अपन उस चैप्टर में जाने के बाद सीखेंगे। अभी बस आप इतना समझ लो कि भैया दो साइड्स हैं, एक ये डेबिट साइड है, ये एक क्रेडिट साइड है। अब ये सुनते ही लग रहा होगा डेबिट क्या होता है, क्रेडिट क्या होता है, तो ये भी हम बाद में सीखेंगे, पर अभी के लिए इतना जान लीजिए।
एक आपका क्या है राइट हैंड, एक आपका क्या है लेफ्ट हैंड। ऐसे ही भगवान ने जब accounting रिसर्चर्स भगवान के पास पहुंचे, उन्होंने कहा कि जब आपने इंसानों को दो हाथ दिए हैं, एक राइट हैंड एक लेफ्ट हैंड, तो हमें भी दो हाथ की जरूरत होगी accounting को करने के लिए, तो हमें भी दो हाथ दीजिए। तो उन्होंने कहा ओके, एक ले लीजिए डेबिट, एक ले लीजिए क्रेडिट। तो ये कैसा है, एक प्रकार के दो साइड्स होते हैं, एक लेफ्ट साइड एक राइट साइड, वैसे ही एक साइड डेबिट एक साइड क्रेडिट। तो जब भी आप किसी एक पर्टिकुलर चीज का कुछ अकाउंट बनाते हो, मतलब कि लेट सपोज मेरे को ये जानना है कि मैंने साल में कब कब पैसा पे किया, कब कब पैसा रिसीव किया, ठीक है, तो यानी कि मुझे कैश का अकाउंट बनाना है, है ना, पैसा कैश अकाउंट बोलते हैं, ठीक है जी। तो एक साइड हो गया डेबिट और एक साइड हो गया क्रेडिट, ठीक है। इसमें फॉर्मेट में भी और भी आता है, डेट आता है, ठीक है जी, जेएफ भी आता है, लेकिन वो अपन लेजर में सीखेंगे। अभी बस नॉर्मली आप इतना समझ लो, ये टी शेप है, इस साइड कुछ आएगा, इस साइड कुछ आएगा, जिस भी हेडिंग का कुछ भी इस साइड आ रहा है उसको अपन अकाउंट बोलते हैं। ऐसे क्या होता है कि जैसे मैंने आज कोई सामान खरीदा, पैसा दिया, कल मैंने कोई सामान बेचा, पैसा लिया। अब ये सिर्फ दो बार तो नहीं हुआ होगा, पूरे साल का ट्रांजैक्शन है, तो बहुत बार ये सब चीजें हुई होंगी, तो बहुत बार हुई होंगी, तो मुझे हर बार पैसा लेना, पैसा देना, इसको देना, इसको लेना, इसको देना, इसको लेना, ये सब लिखने की जरूरत नहीं है। मैं यहां पर बनाऊंगा और मुझे, मुझे, मुझे एक एक चीज की ट्रांजैक्शन याद आ जाएंगी, ठीक है। तो इसको समराइज्ड वे में बनाया जाता है। भैया कैसे बनाया जाता है कुछ बता देते तो, तो देखो Rome was not built in a day, Taj Mahal was not built in a day, है ना। तो जाहिर सी बात है कि आप धीरे धीरे जानोगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, वरना आप पूरे टाइम कंफ्यूज होते रहोगे। तो अकाउंट का मतलब अभी आप ये समझ जाओ टू साइड्स हैं, और उन टू साइड्स में जो भी आपको अकाउंट बनाना है उसके बारे में लिखा जाता है, जिससे आपको समराइज्ड वे में समझ आ जाता है कि भैया इसके अंदर कब क्या हुआ था, कब मैंने क्या खरीदा था कैश में, या कब मैंने किसको कैश में पेमेंट की थी, या मुझे कहां कहां से पैसा मिला था, या मैंने कब सामान बेचकर फिर पैसा रिसीव किया था, ठीक है। बस यही है अकाउंट। तो अकॉर्डिंग टू कार्टर, कार्टर जी का कहना है account is a ledger record. अभी मैंने बताया ना एक चैप्टर होगा लेजर जिसमें हम बनाना सीखेंगे। तो अकाउंट क्या एक प्रकार का लेजर रिकॉर्ड है जो कि समराइज्ड फॉर्म में बता देता है क्या हुआ था, कब कब कैश दिया, कब कब कैश लिया, वो सब यहां पर बता दिया जाता है। हम सीखेंगे कहां, लेजर चैप्टर में, ठीक है भैया जी। All the transactions that have taken place with the particular person और थिंग्स स्पेसिफाइड, यानी कि किसी व्यक्ति से पैसे का लेन देन हुआ या किसी को सामान खरीदते या बेचते वक्त पैसे का लेन देन हुआ है, कैश में ट्रांजैक्शन हुआ है, वो सब ये समराइज्ड फॉर्म में आपको बनाया जाता है, इसी को आप अकाउंट बोलते हैं, ठीक है जी। हेडिंग है।
अच्छा भैया, अगर मान लीजिए मैं किसी को पेमेंट करता हूं, कोई मेरे यहाँ एम्प्लॉय है तो मैं उसको पेमेंट करता हूं, ठीक है, तो उसको बोलते हैं अपन सैलरी। तो मैं सैलरी अकाउंट भी बना सकता हूं क्या? जी हाँ, सैलरी अकाउंट भी बन सकता है, ऐसे ही बनेगा, उसकी दो साइड्स होंगी। पर भैया डेबिट में कब जाएगा, भैया क्रेडिट में कब जाएगा, तो इसकी झंझट अभी मत लेना, इसकी झंझट हम सीखेंगे। हम कब सीखेंगे? लेजर अकाउंट बनाते वक्त सीखेंगे, और वो बहुत आगे जाने के बाद आएगा। अभी बस इतना समझ लीजिए, अकाउंट्स एक, एक क्या है, एक समराइज्ड फॉर्म है जहां पर डेबिट और क्रेडिट की मदद से सारे ट्रांजैक्शंस को दिखाया जाता है जो उस हेडिंग से रिलेटेड हो। कैश में सिर्फ कैश का आएगा। भैया यहां क्रेडिट ट्रांजैक्शन आ सकता है क्या? नहीं आ सकता। क्रेडिट मतलब उधार, ठीक है जी, ओके डन है भैया जी। चलिए तो अकाउंट अपना डन हो गया। अब आती है बारी कैपिटल की। तो देखिए भैया मैं बिजनेस चालू करना चाहता हूं, तो बिजनेस क्या बस मैंने सोचा और चालू हो जाएगा? नहीं ना, बिजनेस में मुझे कुछ पैसा लगाना पड़ेगा। तो एक तरीका क्या है भैया, किसी से पैसे ले लो उधार और बिजनेस में लगा दो, है ना। और दूसरा तरीका क्या है, आप अपने घर से अपने भी तो कुछ पैसे लगाओगे, है ना। तो मैं अपने घर से पैसे लेकर आया और बिजनेस में लगा दिया, ठीक है जी। जैसे कि ये मेरा प्यारा सा घर है, होम स्वीट होम, ठीक है जी। बचपन से आपने बनाया होगा, ऐसा याद है आपको, ठीक है। ये एक बीच की बालकनी है, इसको ऐसे ऐसे कर दो, ओके। फिर यहाँ पे ऐसे कुछ बना दो और यहाँ से ऐसे यूँ निकाल दो, ठीक है जी। जब मेरे पास इस घर में एक तिजोरी थी, इसमें खूब सारे पैसे रखे थे, खूब सारे पैसे रखे थे। अब मैंने क्या किया, ये पैसे अपने बिजनेस में लगाए। मैंने क्या किया, अपने बिजनेस में ये पैसे को लगा दिया, ठीक है जी, ठीक है जी। कॉमियंस लिमिटेड, मेरे प्यारे कॉमियंस, आई होप कि आप में से कोई बहुत टैलेंटेड निकले और एक बहुत बड़ा बिजनेस बनाए, ठीक है। तो जब मैं अपने घर से पैसे ले जाकर कॉमियंस लिमिटेड में लगा रहा हूं, ठीक है जी, मैं कौन हूं भैया? ये ओनर है। ये कौन है? ओनर है, ठीक है, ठीक है जी। तो ओनर जब कुछ भी अपने घर से लाए, बिजनेस में लगाए, घर से लाए, घर से लाए, बिजनेस में लगाए, बिजनेस में लगाए, मतलब बिजनेस में दिया उसने अपने, अपने ही बिजनेस में, तो क्या कहलाए? कैपिटल, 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 बस इतनी सी बात है। तो देखिए कैपिटल क्या है, it is the amount invested in the enterprise by the proprietor in case of proprietorship और by partner in case of partnership. यानी कि अगर मैं सिंगल पर्सन हूं, अकेले ही बिजनेस कर रहा हूं, तो मुझे प्रोप्राइटर बोला जाएगा। अगर मैं और मेरा एक दोस्त, हम दोनों मिलकर बिजनेस कर रहे हैं, तो हम पार्टनर्स हो गए, है ना, तो हम दोनों ही ओनर हो गए। तो चाहे हम दो हों चाहे मैं अकेला हूं, जब मैं अपने घर से कुछ लाकर अपने बिजनेस में इन्वेस्ट करता हूं उसको कैपिटल कहते हैं। खत्म बात, ठीक है। अब भैया जाहिर सी बात है, सिर्फ ये तो नहीं होगा, कभी-कभी मुझे घर में जरूरत भी तो पड़ती होगी।
मेरे कुछ चुन्नू मुन्नू होंगे, चुन्नू मुन्नू नहीं होंगे तो पेरेंट्स होंगे, वरना धर्मपत्नी होंगी, नहीं तो आजकल के जमाने में सोना होगी, कोई ना कोई तो होगा ही होगा, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कई बार मुझे अपने बिजनेस से पैसे निकालने भी पड़ते हैं। तो मैं अगर बिजनेस से पैसे निकाल के घर ले जाऊं, क्या करूं, बिजनेस से पैसे निकालूं, बिजनेस से पैसे निकालूं पर्सनल वर्क के लिए, पर्सनल वर्क के लिए, पर्सनल वर्क के लिए। पर्सनल वर्क कुछ भी हो सकता है, खुद के लिए भी कुछ खरीदना वरीदना हो तो अपन ने सोचा कि यार अपनी जेब में तो पैसा है नहीं, चलो बिजनेस की तिजोरी से ही पैसा निकाल लेते हैं। तो जब भी ऐसी कोई बात हो जिसमें आप बिजनेस से पैसा निकाल के पर्सनल काम कर रहे हो तो उसको ड्राइंग्स बोल दो। तो जब ओनर बिजनेस में पैसा लाए तो कैपिटल, जब बिजनेस से पैसा लेकर जाए लेकिन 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 पर्सनल वर्क, ये इंपॉर्टेंट है सर, ये इंपॉर्टेंट है पर्सनल वर्क, तो वो क्या कहलाए, ड्राइंग्स कहलाए। तो लीजिए भैया ड्राइंग्स क्या होता है, तो ड्राइंग्स है it is the cash with और गुड्स, है ना। हो सकता है, हो सकता है भाई मेरे पास पैसा नहीं है, लेकिन मैंने सोचा कि मेरे को, मैं मान लीजिए मैं एक सोफा बनाने वाली कंपनी हूं, ठीक है, तो मैं सोफा बनाता हूं, ठीक है। अब सोफा बनाते बनाते, कंपनी नहीं मतलब मेरा एक बिजनेस है सोफा बनाने का। अब मैंने सोचा कि यार घर के लिए भी सोफे खरीदने हैं, है ना। अब घर के लिए सोफे खरीदने तो मैं किसी और कंपनी का क्यों खरीदूं भाई, अपनी ही कंपनी का खरीदूंगा, अपनी कंपनी का माल कोई खराब थोड़ी है। तो मैंने अपनी ही कंपनी का माल ले आया और अपने घर पे लगा दिया, सोफा लगा दिया, ठीक है। या फिर मैं अपने घर, अपनी कंपनी से पैसे ले जाकर अपने घर पे ले जाऊं, तो अपना पर्सनल वर्क कर रहा हूं मैं, चाहे वो पैसे से या कंपनी का कोई सामान ले जाकर, ठीक है। दोनों ही केस में, दोनों ही केस में ये क्या कहलाएगा, क्या कहलाएगा, क्या कहलाएगा, क्या कहलाएगा, क्या कहलाएगा, ड्राइंग्स कहलाएगा, ड्राइंग्स कहलाएगा, ड्राइंग्स कहलाएगा। बहुत सिंपल है। It is the cash withdrawal और goods taken by the proprietor of partner. अगर हम दो लोग हैं तो हम दोनों में से कोई भी लेकर जा रहा है। पर्सनल यूज इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, फ्रॉम द बिजनेस. तो भैया कई बार क्या होता है कि टीचर ना, हालांकि आजकल एक दो नंबर में आता है ये, तो भैया उसमें क्या होता है, बच्चा लिख देता है for personal use, amount withdrawn for personal use. नहीं नहीं नहीं, अमाउंट विड्रॉन इन कैश और in goods form by the proprietor for personal use, लेकिन फ्रॉम द बिजनेस. ये वर्ड भी इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं कि वो भैया किसी के घर से कोई सामान उठा के ले आया और आप उसे ड्राइंग्स बोल रहे हो, नहीं नहीं नहीं, अपने बिजनेस से उठा के लाया। तो वेरी सिंपल, तो दिस इज ड्राइंग्स। आगे बढ़ते हैं भैया, पांचवा ट्रांजैक्शन, पांचवा ट्रांजैक्शन कह रहा हूं मैं, टर्म्स का नेम लाइबिलिटी। अब देखो कई बार ऐसा होता है कि भाई मैं अपने घर से कुछ लाया, बिजनेस में लगाया। कई बार ऐसा होता है कि भाई मेरे पास पैसा नहीं होता तो मैं बैंकों से लोन ले लेता हूं या मैं किसी व्यक्ति से लोन ले लेता हूं, है ना? तो मैंने किसी से पैसे उधार ले लिए, कोई सामान मैंने उधार ले लिया, अब मुझे उनको पैसे चुकाने हैं, क्या करना है, पैसे चुकाने हैं, तो वो लोग मेरे लिए क्या हो जाएंगे, लायबिलिटी। जब भी मैं किसी से उधार ले लूं, आज नहीं तो कल पैसे चुकाने हैं, मगर अभी उधार है, मैंने उधार लिया है, तो लायबिलिटी। देखिए लायबिलिटी मींस अमाउंट ओड या पेबल बाय द बिजनेस। तो ओड मतलब जिसने उधार ले रखा है, तो अगर बिजनेस के द्वारा उधार लिया गया है तो जिस व्यक्ति से लिया गया है, जिस संस्था से लिया गया है, वो मेरे लिए एक प्रकार की लायबिलिटी है। ठीक है जी। अब liability towards the owner of a business is termed as internal liability. अब अगर मैं बिजनेस हूं तो अगर मैं ओनर से पैसे उधार ले रहा हूं, जो कैपिटल है ओनर की, वो एक तरीके से बिजनेस के लिए उधार ही तो है कि ओनर भैया लेकर आए हैं, मुझे कैपिटल दे दी। अच्छा भैया ओनर और बिजनेस अलग-अलग हैं क्या? हाँ जी, accounting व्यू पॉइंट से ये अलग-अलग होते हैं। अभी जब हम सेकंड चैप्टर पढ़ेंगे थ्योरी बेस्ड accounting, तो उसमें accounting प्रिंसिपल है, बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट है उसके अंदर, वो भी हम पढ़ेंगे, है ना। तो अभी बस आप इतना समझ लो कि अगर ओनर आए बिजनेस में पैसे लगाए तो वो कैपिटल कहलाए, मगर वो भी एक प्रकार का उधार है। अगर किसी बैंक से बिजनेस ने उधार लिया तो वो भी एक प्रकार का उधार है, किसी दोस्त से उधार लिया वो भी एक प्रकार का उधार है। लेकिन ओनर क्योंकि बिजनेस का मालिक भी है तो उसको क्या बोलेंगे अपन, उस उधार को क्या बोलेंगे, इंटरनल लायबिलिटी। उधार को इंग्लिश में लायबिलिटी, लेकिन क्योंकि ओनर बिजनेस के अंदर का आदमी है तो इंटरनल लायबिलिटी। और ऐसे ही अगर कोई बाहर का हो तो if liability towards the outsider, तो क्या कहेंगे अपन, एक्सटर्नल लायबिलिटी। पढ़ा है ना, इंटरनल एक्सटर्नल, तो ये देखिए टर्म्ड एज एक्सटर्नल लायबिलिटी। भैया इसके कुछ एग्जाम्पल दे दीजिए। तो देखिए क्रेडिटर, भैया ये कौन होता है, आगे की क्लास में हम जानेंगे। इतना समझ लीजिए जिससे हम सामान उधार में खरीदते हैं, हमने सामान खरीद लिया, अभी पैसे नहीं चुकाए, तो वो क्रेडिटर है। भैया बैंक ड्राफ्ट ये क्या होता है, बैंक ओवरड्राफ्ट ये क्या होता है भैया, बैंक ओवरड्राफ्ट। तो देखो बैंक में आपका बैलेंस है बीस हजार रुपये, अगर मुझे तीस हजार रुपये निकालने हैं तो निकाल सकता हूं क्या? आप में से कई लोग कहेंगे अच्छा ऐसे कैसे निकाल सकते हैं भैया, वैसे कोई स्कीम है तो बता दो। <laughs> पापा को बता देता हूँ, पापा आपके अकाउंट में अस्सी हजार है तो नब्बे निकाल सकते हो, एक स्कीम है, निक्कू भैया ने बताई है। तो देखिए ऐसी कोई स्कीम नहीं है, पर बिजनेस में क्या होता है कि बैंक्स को तो भैया अपना बैंक चलाना है, तो जाहिर सी बात है बिजनेस वाले जब उनसे उधार में पैसे लेकर जाएंगे और उस उधार में इंटरेस्ट चुकाएंगे तभी तो बैंक चलेगा ना। तो बैंक क्या करता है कि बिजनेसमैन को एक फैसिलिटी दे देता है जिसको बोलते हैं ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। क्योंकि ये बैंक दे रहा है इसके लिए टोटल इसको क्या बोलते हैं, बैंक ओवरड्राफ्ट। इसका मतलब है कि मेरे बैंक में बीस हजार रुपये थे मगर मैंने बैंक से पचास हजार रुपये ले लिए, तीस हजार रुपये ले लिए, ये डिपेंड करता है, है ना, उन दोनों के बीच की बात है, बैंक और बिजनेसमैन की। लेकिन पॉइंट क्या है कि भैया मेरा पैसा था कम, मैंने पैसे निकाल लिए ज्यादा, ठीक है। तो अगर मेरा पैसा बैंक में बीस हजार रुपये का था, मैंने पचास निकाल लिए, तो बैंक मुझसे बोलेगा ना भाई तीस हजार रुपये तो लाओ अब, आज नहीं कल लाओ, परसों नरसों जब भी पर लाओ, तो इसको बोला जाता है बैंक ओवरड्राफ्ट। तो जब तक मैं वो तीस हजार रुपये बैंक को चुका नहीं देता तब तक क्या है वो लाइबिलिटी, और क्योंकि बैंक मेरे बिजनेस के बाहर का आदमी है तो एक्सटर्नल लाइबिलिटी, ठीक है, लेकिन लाइबिलिटी के अंदर तो आएगा। तो देखिए क्रेडिटर, बैंक ड्राफ्ट, ऐसा ही होता है लॉन्ग टर्म लोन, बोरोइंग्स या other liability. Long term borrowings मतलब बोरो मतलब ले लेना है ना, उधार लेना, लंबे समय के लिए उधार ले लिया, किसी से भी ले लिया, अपने बैंक से ले लिया, कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो लोन देते हैं उनसे ले लिया, तो ये सब हमारे लिए क्या है, लाइबिलिटी है, ठीक है। चलिए भैया, इसी लाइबिलिटी को दो और भागों में बांटा जाता है, एक होती है नॉन करंट लाइबिलिटी, एक होती है करंट लाइबिलिटी। अब नॉन करंट क्या है, करंट क्या है? नॉन करंट यानी जिसमें करंट ना लगता हो, करंट यानी जिसमें करंट लगता हो। <laughs> नहीं, ऐसा नहीं है, आप इसे पुअर जोक भी कह सकते हो, <laughs> लेकिन अभी आप टेंथ में हो तो आपको करंट का मतलब तो वही समझ में आता होगा, इलेक्ट्रिसिटी से जो लगता है, पर यहां पर अलग है। नॉन करंट का मतलब क्या है, जो करंट नहीं है। तो करंट का मतलब क्या है, तो देखिए अगर किसी भी चीज को आपको 12 महीने या उससे कम टाइम में पे करना है, यानी मैंने किसी से उधार लिया, अब मुझे उसको वो उधार 12 महीने या उससे कम में चुकाना है, तो वो करंट लाइबिलिटी है। लेकिन अगर मैं 12 महीने से ज्यादा टाइम में चुका सकता हूं, जैसे मैंने आपसे 1 लाख रुपए उधार लिया, मैंने कहा यार सुनो ना कॉमियंस, मेरे पास ना अभी पैसे नहीं है, मैं 2 साल बाद चुकाऊंगा, या 1 साल 1 दिन बाद चुकाऊंगा, या 1 साल 1 महीने बाद चुकाऊंगा, या 5 साल बाद चुकाऊंगा, तो मेरे लिए ये लाइबिलिटी कैसी हो गई, नॉन करंट। करंट नहीं है भैया, ये लंबे टाइम के लिए लाइबिलिटी है। तो बस ये टाइम पीरियड के हिसाब से देखा जाता है। तो देखिए non current liability is that liability which is payable, which is payable after a period of more than a year from the end of the accounting period, यानी कि एक साल से ज्यादा समय तक आपको पे करना है। अच्छा भैया, यहां पे लिखा है at the end of the accounting period. Accounting period मतलब, तो देखिए दो प्रकार की बुक्स हमारे यहाँ चलती हैं। एक आपको पता होगा, एक होता है कैलेंडर ईयर, एक, एक मान लीजिए 2022, यानी जनवरी से साल शुरू होता है, जिसको बोलते हैं हम कैलेंडर ईयर, और हमारा साल कब खत्म होता है याद है ना सबको, 31 को पार्टी करते हैं, 31/12/22, है ना। तो एक accounting पीरियड ऐसा होता है, इसको अपन कैलेंडर ईयर बोलते हैं, ठीक है। फिर एक और ईयर शुरू होता है जो स्कूल वाला ईयर भी है, तो शायद आप इससे रिलेट कर पाएंगे। एक शुरू होता है 1 अप्रैल 22 से पूरे साल, यानी 31 मार्च, लेकिन इसमें ईयर बदल जाएगा, है ना, क्योंकि जनवरी के बाद ईयर बदल जाता है। इसमें सेम ईयर क्यों है, क्योंकि दिसंबर तक तो सेम ईयर है, है ना, फिर जनवरी से ईयर बदलता है। तो देखिए इसको आप एकेडमिक ईयर कह सकते हो, ठीक है, लेकिन क्योंकि अब आप कॉमियंस बनने जा रहे हो तो मैं आपको बताता हूं इसको फाइनेंशियल ईयर बोला जाता है, यानी जिस ईयर में आपको सब कुछ कैलकुलेट करना है, ठीक है जी।
समझ गए? तो दो प्रकार के accounting पीरियड होते हैं। तो अगर मान लीजिए मैंने कोई उधार लिया है, मैंने कोई उधार लिया है और वो मुझे 31 मार्च 2023 से पहले पहले चुकाना है, तो वो मेरे लिए क्या हो गया? Current year. और कोई मुझे इसके बाद चुकाना है, 31 मार्च 2023 के बाद चुकाना है, ठीक है, तो वो मेरे लिए क्या हो जाएगा? नॉन करंट। वो मेरे लिए क्या हो जाएगा? नॉन करंट, ठीक है। और accounting पीरियड कितने टाइप के होते हैं? दो टाइप के होते हैं, ठीक है जी। हालाँकि ऐसा माना जाता है कि चाइना में कैलेंडर ईयर ही फॉलो किया जाता है, प्रॉफिट एंड लॉस निकालने के लिए कैलेंडर ईयर ही फॉलो किया जाता है। समझ गए? समझ गए? इसको आप क्या कहोगे? Accounting period. और भैया हमारे मन में एक डाउट आया, चाइना की बता रहे हो, हमारा कौन बताएगा? तो अपने यहाँ अपन इसको फॉलो करते हैं मोस्टली, है ना। मोस्टली क्या, वैसे तो अब सभी लोग ही फॉलो करते हैं, लेकिन अगर किसी जगह कुछ फॉलो कर रहे हो तो पता नहीं, है ना, क्योंकि बहुत बड़ा देश है। नहीं तो हम ये वाला ईयर फॉलो करते हैं, ठीक है, और ये लोग ये वाला ईयर फॉलो करते हैं। तो इसी के बेस पर डिसाइड किया जाता है कि कोई करंट है या नॉन करंट है, ठीक है जी, ठीक है जी। नाउ तो नॉन करंट क्या है भैया? जो more than, more than a year लिखा हुआ है, ईयर में 12 महीने होते हैं, पता है ना, ठीक है भैया। फिर करंट क्या होता है? तो देखिए, which is payable within 12 months from the end of the accounting period, यानी जो भी आपके accounting पीरियड का एंड है उसके 12 महीने के अंदर अंदर आपको पे करना है, तो इसका मतलब कि वो आपके लिए क्या है? करंट लायबिलिटी है। उधार क्या होता है? जब भी आप किसी से पैसे लेते हो या कोई सामान लेते हो और पैसे नहीं चुका रहे अभी, बाद में चुकाओगे, लेकिन चुकाने की जो विधि है वो 12 महीने के बाद की है accounting पीरियड से, तो फिर भैया क्या होगा? नॉन करंट। अगर 12 महीने के अंदर है या 12 महीने तक भी है तो भी उसे आप करंट बोलोगे। Very simple. अच्छा, ये तो बहुत बेसिक डेफिनेशन है, ये आपके 11th क्लास में नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको इसको बता रहा हूं, तो प्लीज इसको ध्यान से समझिएगा, है ना। 11th क्लास में नहीं है, आपसे पूछा नहीं जाता, पर कई बुक्स में है, तो बच्चों के लिए बता देना सही है। 12th में जाकर आपको इसी तरीके से आपको ध्यान रखना पड़ता है। ये तो बहुत बच्चों वाली डेफिनेशन है जो 11th क्लास में बताई जाती है, ठीक है। ये क्या है भैया? नॉन करंट लायबिलिटी का नहीं, ये करंट लायबिलिटी के लिए है कि करंट लायबिलिटी कोई चीज है कि नहीं है, ये आप चार पैमानों से नोटिस करोगे। कितने पैमानों से? चार पैमानों से। सबसे पहला क्या है? It is expected to be settled in the company's normal operating cycle. ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अभी मैंने आपको क्या बोला था, ये बड़ा कंफ्यूजिंग भी होगा कि भैया अगर आपने 12 महीने या 12 महीने के अंदर, समझ रहे हो, 12 महीने या 12 महीने के अंदर अगर किसी उधार को चुका दिया तो वो करंट लायबिलिटी है। लेकिन इस पॉइंट की वजह से मैं यहां पर रेड मार्क कर रहा हूं, इस पॉइंट की वजह से थोड़ा सा इसमें चेंज है। क्या है? थोड़ा सा इसमें चेंज है, ठीक है। तो इसको अभी मैं थोड़ी देर में समझाता हूं, पहले बाकी तीनों पॉइंट समझा देता हूं, है ना, क्योंकि ये इजी है।
चलिए भैया जी, दूसरा, it is held primarily for the purpose of being trade, यानी कि अगर आपने कोई उधार लिया है लेकिन उस सब्सटेंस को आप बेचने के लिए ही रख रहे हो, ट्रेड करने के लिए ही रख रहे हो, तो फिर आप उसको करंट लायबिलिटी के अंदर ला सकते हो। ठीक है भैया जी। It is due to be settled within 12 months. अगर कोई ऐसा उधार ले रखा है आपने जो कि भैया रिपोर्टिंग डेट, रिपोर्टिंग डेट से कंफ्यूज मत होना, यानी जो भी आपका अकाउंटिंग पीरियड की एंड डेट है उससे लेकर उसके 12 महीने के अंदर अंदर आपको उसको चुकाना है। ठीक है जी, तो आपके लिए ये यहां पर आ जाता है। If a company does not have any unconditional right to defer the settlement of the liability for at least 12 months after the reporting date, ठीक है, यानी कि भैया आपके पास ये हक ही नहीं है कि आप 12 महीने से एक्स्ट्रा टाइम भी ले सकते हो। ऐसी कोई लायबिलिटी है जो आपको हर कंडीशन में 12 महीने के अंदर अंदर ही चुकानी है रिपोर्टिंग डेट से, तो जाहिर सी बात है कि वो करंट लायबिलिटी हो गया। भैया ऐसा हो सकता है कि कोई कंडीशन लगा दे कि हाँ भैया 12 महीने के अंदर अंदर ही चुकानी है। जी हाँ, अगर लगा देता है तो जाहिर सी बात है कि फिर आपको उसको 12 महीने के अंदर ही चुकाना पड़ेगा, तो वो करंट लायबिलिटी है। तो अगर आप नोटिस कर रहे होगे तो ये दोनों पॉइंट सेम ही लग रहे हैं। भैया 12 महीने के अंदर अगर आप किसी लायबिलिटी को सेटल्ड कर दो तो भी वो करंट लायबिलिटी, या फिर आपके पास कोई ऐसा अनकंडीशनल राइट है, मतलब कोई कंडीशन ही नहीं है कि आप 12 महीने से आगे ले जा सकते हो, आपको 12 महीने के अंदर अंदर ही चुकाना पड़ेगा, तो भी वो करंट लायबिलिटी है। ठीक है, सेकंड वाला क्या है, अगर आपने कोई चीज खरीदी है बट इस पर्पज से खरीदी है कि आप उसको बेचोगे ही, ट्रेड ही करोगे, तो फिर वो आपके लिए करंट लायबिलिटी ही होती है। एक रह गई कि भैया अगर कोई लायबिलिटी आप आपकी कंपनीज अकाउंट की नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर एडजस्ट हो रही है तो भी वो करंट लायबिलिटी है। इसमें पेंच है, मैंने लाल कलर से टिक कर रखा है, क्या है इसमें पेंच आइए जानते हैं। तो देखो इसके अंदर पॉइंट है, बहुत बहुत पेचीदा पॉइंट है। पॉइंट ये है, वैसे पेचीदा नहीं है, अभी तक आपने साइकिल सुनी होगी, है ना, बाइसिकल, है ना, अब आप सुनिए ऑपरेटिंग साइकिल, क्योंकि अपन बड़े हो गए हैं, है ना। तो देखिए अगर आपको बिजनेस चालू करना है तो मैं आपसे पूछता हूं, आप एक बिजनेस चालू करना चाहते हो तो आप सबसे पहले क्या खरीदोगे, एक रॉ मटेरियल खरीदोगे। तो यानी कि एक डेट होगी रॉ मटेरियल खरीदने की, ठीक है। अब रॉ मटेरियल खरीदा और बोला चलो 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 इसका फिनिश गुड्स बना दो। लेट सपोज एग्जाम्पल के लिए कहता हूं मैं, एक छोटा सा एग्जाम्पल ले रहे हैं कि मैं भैया लकड़ी खरीद के लाया, अब लकड़ी से मुझे चेयर बनाने हैं, सोफे वोफे बनाने हैं, ठीक है, टेबल वेबल बनानी है, तो मैं रॉ मटेरियल खरीद के लाया और आज ही बन जाएगा क्या? कुछ तो टाइम लेगा। तो कई बार तो होता है कुछ छोटा टाइम लेना, कुछ बड़ा टाइम लेना। तो मैं आपको यहाँ पे ऐसे ही बता रहा हूं कि भैया जी एक तो ये हो गया, तो भैया जाहिर सी बात है अब मैं लकड़ी लाया तो लकड़ी की काट छाट होगी, तो work in progress, W I P मतलब क्या हुआ, वर्क इन प्रोग्रेस, यानी कि आधा काम हो गया है, आधा मतलब एग्जैक्ट 50 नहीं, मान लीजिए 20 80%, लेकिन पूरी तरीके से तैयार नहीं हुआ, तो वर्क इन प्रोग्रेस।
ठीक है, इसमें कुछ ना कुछ टाइम लगेगा, ठीक है। ऐसे ही फिर भैया कुछ टाइम लगेगा फिनिश गुड्स बनने में। फिनिश गुड्स मतलब भैया अब बिल्कुल तैयार हो गया है, बिकने के लिए तैयार है, ठीक है। अब फिनिश गुड्स बन गया तो क्या आज के आज ही बिक जाएगा? नहीं ना, कुछ टाइम लेगा। कुछ टाइम लेने के बाद मान लीजिए ये सेल हुआ। अब भैया ये सेल कैश में भी हो सकता है, क्रेडिट में भी हो सकता है। लेट सपोज, क्योंकि ऑपरेटिंग साइकिल में तभी आएगा जब ये क्रेडिट सेल होगा। तो क्रेडिट सेल होने के बाद क्या होगा भैया, कुछ टाइम तक आपको सामने वाला पैसा नहीं देगा, फिर कुछ टाइम के बाद वो पेमेंट करेगा। तो ये पेमेंट रिसीव कर लूं मैं इसको, पेमेंट मतलब मुझे सामने वाले ने रिसीव किया, पेमेंट नॉर्मली मतलब होता है मैंने पे किया, तो अमाउंट रिसीव्ड लिख दे रहा हूं मैं, है ना, अगर सेल की कंडीशन है, और अगर परचेज कंडीशन है तो अमाउंट पेड आता है, ठीक है। तो अमाउंट पेड स्लैश सेल लिख देता हूं मैं, ठीक है, रिसीव्ड, ठीक है, ओके। फिर ये चीज वापस यहां चलेगी। तो मैंने ये एक साइकिल छोटी सी बनाई है, है ना। वैसे आप आगे चल के इसको और डीपली पढ़ोगे, है ना, अगर आप प्रोडक्शन डिपार्टमेंट जाओगे तो और भी चीजें इसके अंदर होती हैं। तो नॉर्मली एक टाइम है। अब देखो कोई ऐसा बिजनेस होगा, कोई ऐसा बिजनेस होगा जिसमें रॉ मटेरियल से वर्क इन प्रोग्रेस में एक महीना लगता होगा, फिर वो यहां से यहां आने में एक महीना और लगता होगा, फिर यहां से यहां आने में एक महीना और लगता होगा, फिर यहां से यहां आने में एक महीना और लगता होगा। तो एक दो तीन चार मान लीजिए टोटल मिला के फाइव मंथ लग गए। एग्जाम्पल के लिए कह रहा हूं मैं, फाइव मंथ लग गए। तो मुझे ये बताइए बारह महीने से छोटा है या कम है? तो देखिए ऑपरेटिंग साइकिल, ऑपरेटिंग साइकिल और ट्वेल्व मंथ्स, ये दो क्राइटेरियाज हैं, ठीक है, ओके। अब ऑपरेटिंग साइकिल कितना है? फाइव है, ठीक है, कितना है? फाइव मंथ्स है। ऑपरेटिंग साइकिल कितना है? फाइव मंथ्स है। लेकिन कोई चीज करंट लायबिलिटी होगी कि नहीं, उसके लिए हमें ट्वेल्व मंथ्स का पीरियड क्वेश्चन मिला हुआ है। तो भैया जी ये ट्वेल्व मंथ की कैटेगरी के अंदर आ रहा है, है ना, अंदर आ रहा है, टिक, ठीक है जी, ट्वेल्व मंथ की कैटेगरी के अंदर आ रहा है, टिक कर दो भैया। समझ रहे हो ना, समझ रहे हो? ट्वेल्व मंथ की कैटेगरी के अंदर आ रहा है, हाँ जी भैया टिक कर दो। तो यानी कि भैया आपके लिए क्या हो गया, करंट लायबिलिटी हो गया, ठीक है। तो अगर आपका ऑपरेटिंग साइकिल, अगर आपका ऑपरेटिंग साइकिल फाइव मंथ के अंदर आ रहा है तो क्या हुआ भैया, ये ट्वेल्व मंथ के अंदर अंदर वाली बात आ रही है, जी हाँ, तो ये करंट लायबिलिटी है। अगर भैया मान लीजिए टेन मंथ आ रहा है तो भी भैया ये बारह महीने के अंदर आ रही है, करंट लायबिलिटी है। भैया अगर ये ट्वेल्व मंथ के अंदर अंदर हो रहा है तो हाँ भैया ये ट्वेल्व मंथ के अंदर या ट्वेल्व मंथ, तो भैया ये भी करंट लायबिलिटी है। अब लेकिन एक गेम आएगा, अब लेकिन एक गेम आएगा, ध्यान से देखिएगा। अब अगर मैं आपसे ये कह दूं कि भैया ये जो ऑपरेटिंग साइकिल है, ये जो ऑपरेटिंग साइकिल है ये फोर्टीन मंथ की है, ये ट्वेल्व मंथ के अंदर नहीं आ रही, बारह महीने से ज्यादा हो गया ना। ये जो ऑपरेटिंग साइकिल है ना, पूरा ये सर्कल जो घूम रहा है, ये मान लीजिए चौदह महीने आ रहा है, तो फिर, तो फिर क्योंकि कई ऐसे बिजनेस होते हैं जो अपना प्रोडक्ट बना बना के पूरा इनको एक साल से ज्यादा का भी टाइम लग सकता है। चौदह महीने में ये अपना प्रोडक्ट बनाएंगे, बेचेंगे और फिर उसके बाद पैसा वापस आएगा, फिर वापस रॉ मटेरियल खरीदेंगे। अब क्या करें भैया? तो जाहिर सी बात है भैया बारह महीने के अंदर नहीं है तो ये करंट लायबिलिटी नहीं होगा। आपके मन में आ रहा है क्या ये? क्या आपके मन में आ रहा है कि करंट लायबिलिटी है या नॉन करंट लायबिलिटी है? क्या होना चाहिए भैया, क्या होना चाहिए? जरा सोच के देखिए, मन में सोचिए और बता दीजिए, मन में सोचिए और बता दीजिए, बता दीजिए क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए। भैया ऐसे केस में तो आपका कह रहे होगे आप कि भैया ये नहीं होना चाहिए, ये होना चाहिए। क्या आपके मन में ऐसा आ रहा है? अगर ऐसा आ रहा है तो मैं आपको बता देता हूं कि आप गलत कर रहे हैं। अभी अपन इसको ठीक करवाते हैं। ठीक है जी, भैया हम गलत कैसे कर सकते हैं यार, आपने ये क्या बोल दिया। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, ये रॉन्ग है। ऐसे केस में भी ये, ऐसे केस में भी ये यही आएगा और ये नहीं आएगा। बस यही वो यहां पर कहना चाहते हैं। It is expected to be settled in the company's normal operating cycle, यानी कि अगर कोई चीज नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर आ रही है और मेरा ये जो है, ये जो है इसका ऑपरेटिंग साइकिल कितना है, चौदह महीने है, तो भी आप इसको करंट लायबिलिटी मान सकते हो, करंट लायबिलिटी मान सकते हो। भैया भैया फिर इस रूल का क्या हुआ, इस रूल का क्या हुआ? तो यही बात याद रखनी है, इसीलिए तो मैंने रेड मारा कि अगर सवाल ऑपरेटिंग साइकिल के ऊपर आता है, जो कि अभी तक इलेवेंथ में नहीं आया है, मैं मानता हूं कि आना चाहिए क्योंकि बुक्स में अगर ये हेडिंग आ गई है तो आना चाहिए कि भैया अगर मान लीजिए ये बारह महीने से ज्यादा हो जाए, तो अभी आपने यहां पे भी यही पढ़ाया कि बारह महीने से ज्यादा हो जाए तो नॉन करंट, ये देखो यहां लिख के दिखाया था आपने more than a year, more than a year, और अब आप कह रहे हो कि चौदह महीने भी हो जाए तो भी करंट लायबिलिटी है। ये क्या बात हुई? तो ये कैसे है, देखिए यहां पे लिखा हुआ है liability under schedule three of the companies act दो हज़ार तेरह। भैया ये शेड्यूल क्या होता है, एक्ट क्या है? तो कंपनीज के ऊपर एक रूल चलता है, तो कंपनीज के अंदर ये माना जाता है कि कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह के हिसाब से कहा गया है कि इन चार criterias, a liability is a current liability if satisfied any one of the following criterias, यानी इन चारों में से कोई एक क्राइटेरिया भी फॉलो हो गया तो आप उसको करंट लायबिलिटी कहोगे। और उसके अंदर एक पॉइंट डाल दिया है, it is expected to be settled in company's normal operating cycle. तो किसी की नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल अगर बारह महीने से ज्यादा है तो ऐसे केस में भी आपका फोकस ऑपरेटिंग साइकिल होगा, ऑपरेटिंग साइकिल होगा, ऑपरेटिंग साइकिल होगा। तो इसीलिए अगर ही इस ऑपरेटिंग साइकिल के चौदह महीने हो रहे हैं तो भी करंट लायबिलिटी। अच्छा भैया अगर ऑपरेटिंग साइकिल का अट्ठारह महीने लिखा हुआ है तो, तो भी, तो भी ये भले ही बारह महीने के अंदर नहीं आ रहा, लेकिन है ये करंट लायबिलिटी ही, करंट लायबिलिटी ही, ये, ये नहीं है, ये नहीं है।
आ रही है बात समझ में? ठीक है। अच्छा भैया, अगर मान लीजिए ये पांच महीने का होता और मुझे लायबिलिटी पे करने में बारह महीने से ज्यादा लग जाते तो, तो फिर वो नॉन करंट लायबिलिटी होता है। यानी कि मेरी जो ऑपरेटिंग साइकिल है वो तो फाइव मंथ है, ठीक है, लेकिन मेरे को जो पेमेंट करनी है वो बारह महीने से बाद में करनी है। मेरे को जो पेमेंट करनी है वो बारह महीने से बाद में करनी है, यानी कि लेट सपोज मुझे तेरह महीने में करनी है जो मेरी पेमेंट है, कब है भैया? तेरहवें महीने में है। तो क्या वो करंट लायबिलिटी होगी? नहीं, वो करंट लायबिलिटी नहीं होगी, फिर वो नॉन करंट होगी। अगर भैया ये बारह महीने है, मेरी ऑपरेटिंग साइकिल कितनी है? बारह महीने है, लेकिन भैया मेरे पास ये मुझे पंद्रह महीने में चुकानी है, या इस केस में तेरह महीने भी ले लो तो भी, तो भी आपके लिए करंट लायबिलिटी नहीं है, नॉन करंट लायबिलिटी है। यानी फोकस क्या करना है कि क्या आपकी ऑपरेटिंग साइकिल बारह महीने से कम है? ओके, अगर कम है तो बारह महीने वाले नियम के हिसाब से करंट और नॉन करंट डिसाइड होगा। लेकिन अगर आपकी ऑपरेटिंग साइकिल बारह महीने से ज्यादा है, लेकिन अगर आपकी ऑपरेटिंग साइकिल बारह महीने से ज्यादा है तो कोई चीज करंट लायबिलिटी है कि नहीं है, ये कैसे डिसाइड होगा? ऑपरेटिंग साइकिल को ध्यान में रखकर डिसाइड होगा। बस इतनी सी बात है। थोड़ा सा इनिशियली इलेवेंथ क्लास वाले बच्चों के लिए कंफ्यूजिंग होता है, तो प्लीज एक बार दोबारा देखिएगा, ठीक है। अब अपन आगे बढ़ रहे हैं। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं एसेट्स। तो अब लायबिलिटी की बात हो गई, अब एसेट्स। लायबिलिटी मतलब उधार की चीज थी, एसेट मतलब एक तरीके से आपके अधिकार की चीज है। यानी कोई भी ऐसी चीज जो आपके अधिकार के अंदर आती है, कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसने आज आपसे सामान उधार पे खरीदा था बाद में वो पैसे देगा, वो सब आपके लिए कहीं ना कहीं एक एसेट है, आपकी कहीं ना कहीं एक स्ट्रेंथ है। तो एसेट मतलब स्ट्रेंथ समझ लीजिए, ठीक है जी। आइए इसको थोड़ा सा पढ़ते हैं, क्योंकि इसमें थोड़ी ज्यादा चीजें हैं तो ध्यान इसको अपने को ज्यादा देना पड़ेगा। तो देखिए, assets are the properties, tangible assets and intangible assets. भैया टेंजिबल क्या है, इंटेंजिबल क्या है, अभी पढ़ते हैं। तो एसेट्स क्या है? एक ऐसी चीज है जो कि ओन्ड बाय एन एंटिटी होनी चाहिए या एंटरप्राइज, यानी सबसे पहले तो वो हमारी होनी चाहिए, उस पर हमारा हक होना चाहिए, तभी तो हमारी स्ट्रेंथ है वो, ठीक है जी। They are economic resources of the business, ये बिजनेस के लिए इकोनॉमिक रिसोर्स है, यही बिजनेस के लिए प्रॉफिट जनरेट करते हैं, रेवेन्यू को जनरेट करने में मदद करते हैं। In other words, assets helps the firm to get economic benefit in the future. यानी कि कोई भी ऐसी आइटम जिससे कंपनी का, बिजनेस का इकोनॉमिक बेनिफिट होने वाला है फ्यूचर में, उसको आप एसेट बोलोगे। इकोनॉमिक बेनिफिट मतलब कि लेन देन करते वक्त कुछ फायदा, ठीक है जी। Example of assets are land, building, machinery, stock, debtor, cash and bank, trademark, copyright, goodwill etcetera. भैया ये सब क्या होते हैं? लैंड मतलब जमीन, बिल्डिंग मतलब घर, ठीक है जी, मशीनरी मतलब मशीन जिससे काम किया जाता है, स्टॉक मतलब कि जो सामान मैं बेचना चाहता हूं अगर वो नहीं बिका हो तो उसको स्टॉक बोलते हैं। हालांकि अभी अपन थोड़ी देर में देखेंगे अभी। डेटर भी हम थोड़ी देर में देखेंगे। कैश एंड बैंक यानी रोकड़ा, या तो आपकी जेब में तो कैश, और अगर आपके अकाउंट में तो बैंक, बैंक अकाउंट, ठीक है जी। नाउ ट्रेडमार्क, कॉपीराइट, गुडविल, ये इंटेंजिबल एसेट्स होते हैं। ट्रेडमार्क मतलब आपने देखा होगा ना, ऐसे टिक लगा होता है नाइकी का, एडिडास के वो तीन ऐसे बने होते हैं, या किसी भी चीज़ का कुछ भी वो जो बना होता है वो ट्रेडमार्क कहलाता है। ये उसके लिए भैया एसेट कैसे है? क्योंकि आपको ये एडिडास के जूते हैं कि एबीबास के जूते हैं कि एरिदास के जूते हैं, ये कैसे पता चलता है? उस लोगों से पता चलता है। तो उस मार्क की वैल्यू होती है। जिन जूतों पे वो एग्जैक्ट मार्क होता है उसको अपन ओरिजिनल जूते कहते हैं। भैया <laughs> कैसी बात कर रहे हैं, आजकल तो ओरिजिनल मार्क भी किसी भी जूते पे लगा होता है। जी हाँ, लगा तो होता है, लोग चोरी चुपके बेच रहे हैं, लेकिन अगर कंपनी को पता चल जाए और कंपनी केस कर दे ना, तो भैया उनको पैसे चुकाने पड़ सकते हैं। इलीगल है एक तरीके से, हाँ नहीं तो ठीक है ना। कॉपीराइट क्या होता है? जैसे मैंने मान लीजिए आपने अगर बुक्स ली हो या बुक्स को आप देखिए, अगर आज तक नहीं देखा आपने, तो वहां नीचे लिखा रहता है copyright all rights are reserved, यानी कि अगर किसी ने उसको बनाया है, किसी ने उसको लिखा है, तो सेम टू सेम आप उसको नहीं बना सकते, वरना आपके ऊपर वो केस कर सकता है और जो भी रेवेन्यू आपने अर्न किया उसमें हिस्सा मांग सकता है। तो ये उसका एक तरीके से अधिकार है, स्ट्रेंथ हुआ ना उसकी कॉपीराइट जो उसने लिखा। गुडविल यानी कि आपकी शाख, जैसे कई लोग होते हैं धोनी जी को देखने के लिए आते हैं, तो धोनी जी की क्या है, एक शाख है, भाई मारते तो छक्के सब हैं, लेकिन धोनी जी जब छक्का मारते तो आय हाय लगता है। जैसे मेरे लिए फेवरेट रोहित शर्मा है, तो रोहित शर्मा जब पुल शॉट पे ऐसा फुई से छक्का मारते आय हाय, तो गुडविल कहलाती है ये, ठीक है जी। तो ये हमारे लिए कहीं ना कहीं एसेट्स। विराट कोहली जी मारते हैं चौके, वो स्ट्रेट कवर ड्राइव जो मारते हैं वो स्ट्रेट में, तो कितना अच्छा लगता है, तो एक गुडविल है उनकी, और इसी वजह से कंपनीज उनसे ऐड करवाती हैं, उनको पैसे देती हैं। तो ये जो शाख है उनकी, ये उनके लिए फायदे की चीज़ है ना, उनका फ्यूचर ब्राइट है ना, इकोनॉमिक बेनिफिट्स, समझ रहे हो, ठीक है ना। अब जो एसेट है वो सबसे पहले तो ओन्ड होनी चाहिए, यानी आपकी होनी चाहिए, ये नहीं कि दूसरे के सामान को आप अपना एसेट बता रहे हो, जी नहीं। Now it may be tangible form और इंटेंजिबल फॉर्म, यानी कि ये आपको दिख भी सकती है, आप छू भी सकते हो। जैसे ये पैनल है, देखिए मैं इसको ऐसे छू लिया, टिचिक, ठीक है, पैनल है, दिख सकती है, छू सकती है। इंटेंजिबल मतलब जिसको आप देख नहीं सकते, छू नहीं सकते। जैसे ये जो गुडविल, ट्रेडमार्क, कॉपीराइट्स हैं, तो इसमें आप कहोगे भैया कॉपीराइट लिखा हुआ दिख तो रहा है, नहीं नहीं कॉपीराइट लिखा हुआ नहीं, लेकिन जो उसकी पूरी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, उसको आप एक एक पेज में आप उसने जो लिखा है वो दिख रहा है, लेकिन उसका हक नहीं दिख रहा ना आपको, समझ रहे हो, इसलिए ये आता है। तो गुडविल इंटेंजिबल के अंदर आता है, कॉपीराइट इंटेंजिबल के अंदर आता है, ट्रेडमार्क इंटेंजिबल के अंदर आता है। Now it should have some valuable resource attach to it, यानी इसकी कोई वैल्यू होनी चाहिए, ऐसे नहीं कि इसकी कोई वैल्यू ही नहीं है। जैसे मान लीजिए ऐसे बहुत सारी ब्रांड्स हैं जिनकी कोई वैल्यू ही नहीं है, तो फिर आप उसको ऐसे थोड़ी मानोगे, है ना, ठीक है। It should be acquired in money terms, जाहिर सी बात है आपने इसको खरीदने के लिए कुछ ना कुछ पैसे दिए हुए होने चाहिए। आपको पता है ना ट्रेडमार्क लेने के लिए, कॉपीराइट्स के लिए पैसे लगते हैं, रजिस्ट्रेशन होता है इसका प्रॉपर, ऐसे नहीं कि किसी ने विदाउट रजिस्ट्रेशन ही चल रहा है। और कई बार आपने देखा होगा कि कोई विदाउट रजिस्ट्रेशन कर रहा था और उसको लगा कि यार ये कल परसों नहीं ना, कभी ना कभी तो ये भैया बहुत लोगों तक पहुंचने वाला है, उसने चुपके से खुद ही बना लिया उसका और उसको पता ही नहीं था। फिर अगर उसको वो मार्क चाहिए अपने नाम पर तो इसको पैसे देने पड़ते हैं। ऐसा भी होता है दुनिया में, बहुत मतलब ये दुनिया। तो ये चार चीजें होंगी तब आप उसको एसेट कहोगे। और एक और चीज है, आपको हमेशा ध्यान रखना है वैल्यू के ऊपर भी।
की वैल्यू पर भी डिपेंड करता है। एसेट मोस्टली एक दो रुपए की चीज नहीं होती है ना, उसकी थोड़ी सी ज्यादा वैल्यू होती है, ठीक है। नाउ एसेट्स को भी तीन भागों में है, नॉन करंट, करंट एसेट्स और फिक्सिस एसेट्स। अब इसमें दो तो बहुत ही सिंपल है, तो इसको फटाफट कर लेते हैं। नॉन करंट एसेट्स क्या होगा भैया, जैसे लाइबिलिटी का केस था वैसा ही है ये, ठीक है। यहां पर हम जब एसेट्स खरीदते हैं तो उसको बेचने के लिए नहीं खरीदते। जैसे मैंने जमीन ली, जमीन मेरी है, मैं उसको चार साल बाद पांच साल बाद बेच दूं एक अलग बात है, पर मेरा बिजनेस नहीं है कि आज जमीन ली बेच दिया, आज जमीन ली बेच दिया, ये मेरा बिजनेस नहीं है। मैंने जमीन लिया, मुझे लग रहा है कि यार प्रॉपर्टी के प्राइस बढ़ गए, मैंने बेच दिया, एक अलग पॉइंट है मेरा, लेकिन मेन काम अलग है, तो फिर वो मेरे लिए एसेट है। जैसे मैं हूं, मैं अगर सोफा बनाता हूं और सोफा बनाकर बेचता हूं तो सोफा मेरा मेन वर्क है, ठीक है जी। लेकिन अगर मान लीजिए मैंने सोफा बनाया, ओके, अपने घर के लिए और फिर मैंने घर में लगाया, तो वो क्या कहलाएगा? ड्राइंग्स कहलाएगा, ध्यान रखिएगा, है ना, ठीक है जी। लेकिन अब यहां पर एक और पेज बदल जाता है कि अगर मान लीजिए मैंने सोफा बनाया तो क्या वो एसेट्स कहलाएगा? अगर मैं घर ले जा रहा हूं तो नहीं कहलाएगा, वो आपका एसेट नहीं कहलाएगा। लेकिन अगर मैंने सोफा बनाया और सोफा अपने ऑफिस में लगाया, बेचा नहीं, बेचा नहीं, बेचा नहीं, तो फिर क्या कहलाएगा वो? तो फिर वो एसेट कहलाएगा, क्योंकि वो सोफा आपके लिए एसेट का काम कर रहा है। कोई भी व्यक्ति आपके पास जब आता है, आपके ऑफिस में घूमता है, तो वहां बैठता है ना, उसकी एक वैल्यू क्रिएट हो रही है, समझ रहे हो? तो सोफा अगर मैंने बनाया और बेचा तो वो गुड्स है। सोफा मैंने बनाया अपने घर में ले गया तो ड्राइंग्स है, बिजनेस के लिए। सोफा मैंने बनाया और अपने बिजनेस में ही लगाया, बेचा नहीं, तो फिर वो एसेट है, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। और क्योंकि आप लंबे समय तक यूज करोगे, मोर देन ट्वेल्व मंथ, तो वो नॉन करंट एसेट्स है। तो non current assets are those assets which are held by an entity और enterprise not with the purpose to resale. सबसे पहला पॉइंट तो यही है कि भैया इसको रीसेल के लिए आप यूज नहीं कर रहे हो, but are held either as investment और to facilitate business operations. In other words those assets are held by the business for long term point of view, ठीक है, मतलब बारह महीने से ज्यादा के लिए। फिर भैया इसके एग्जाम्पल क्या हो गए, जैसे कि फिक्स्ड एसेट्स हैं, नॉन करंट इन्वेस्टमेंट है, लॉन्ग टर्म लोन्स है, एडवांसेस हैं, अदर नॉन करंट एसेट्स हैं, ये सारे इसके एग्जाम्पल हो गए, ठीक है भैया। फिक्स्ड एसेट्स क्या होते हैं भैया? तो फिक्स्ड एसेट्स जो कि फिक्स्ड है, जो दिख रहे हैं, छू रहे हैं, हम पहचान रहे हैं, टेंजिबल एसेट्स, ठीक है। और इसी के अंदर इंटेंजिबल भी आ जाते हैं। तो फिक्स्ड एसेट्स के अंदर टेंजिबल एसेट और इंटेंजिबल एसेट दोनों आते हैं। तो देखिए फिक्स्ड एसेट्स क्या है? Non current assets of an enterprise which are held not to resale. ये रीसेल के लिए नहीं है कि अपन इसको बेच रहे हैं, अपने इस्तेमाल के लिए है। ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है टेंजिबल एसेट, एक होता है इंटेंजिबल एसेट। टेंजिबल एसेट्स क्या होता है? जिसकी फिजिकल एक्सटेंस है, जिसको हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, मैंने बता दिया। इंटेंजिबल क्या होता है? जिसको हम देख नहीं सकते, छू नहीं सकते, बट इसकी वैल्यू होती है। इंटेंजिबल के अंदर देखिए patent, goodwill, trademark, computer, software etcetera. Patent, जैसे मान लीजिए किसी ने कोई फॉर्मूला बनाया, अब वो फॉर्मूला अगर मुझे भी मिल जाए तो मैं भी उस फॉर्मूले से चीज़ें बना लूंगा। लेकिन अगर किसी ने रिसर्च करके उस फॉर्मूले को बनाया है और मैं उससे चोरी करके बना लूँ, तो फिर बताओ मैं गलत कर रहा हूँ कि नहीं? मन में आ रहा है ना कि गलत कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि उसका हक है ना उस पर, उस फॉर्मूले के ऊपर। तो जब वो उस हक को कैसे बताएगा कि इस पर मेरा हक है? पेटेंट करवा कर, ठीक है जी। तो ये भी इंटेंजिबल एसेट के अंदर आता है। टेंजिबल एसेट्स के अंदर आपको पता ही है, बिल्डिंग, मशीनरी, लैंड, है ना, कंप्यूटर, पंखा आपका, एसी आपका, ये सब इसके अंदर आता है, ठीक है। चलिए अब एक आता है करंट एसेट्स। ध्यान दीजिएगा, हमने नॉन करंट एसेट्स पढ़ा, नॉन करंट एसेट्स के अंदर हमने फिक्स्ड एसेट पढ़ा, फिक्स्ड एसेट्स के अंदर ही टेंजिबल और इंटेंजिबल आता है। अब आती है बारी नॉन करंट एसेट्स की। करंट एसेट्स क्या है भैया? Those assets which are held for by an entity और enterprise with the purpose to converting them into cash within a short period of time. Short period यानी 12 मंथ से कम या 12 मंथ, ठीक है। तो यानी कि कोई, जैसे मैंने मान लीजिए किसी को सामान उधार पर बेचा, ठीक है, सामान उधार पर बेचा, अगला मुझे पैसे चुकाएगा ना, तो मुझे पैसे मिलेंगे ना। जब तक वो मुझे पैसे नहीं दे रहा तब तक उस पर मेरा हक है, यानी उसकी जिंदगी पर नहीं, पर जो सामान मैंने बेचा उतना पैसा लेने का हक है ना मेरे पास कि भैया पचास हजार का सामान ले गए वो लौट आओ। अब वो बारह महीने के अंदर अंदर चुकाएगा तो करंट एसेट्स, बारह महीने के बाद चुकाएगा तो नॉन करंट एसेट्स, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, ठीक है, वन ईयर। अब भैया यहाँ पर कंपनीज एक्ट 2013 के हिसाब से वही क्राइटेरिया है जो कि आपके करंट लाइबिलिटीज के केस में था, तो ये सेम है, तो ये अपन समझने की जरूरत नहीं है। बस यहाँ पे ये है कि करंट लाइबिलिटी के केस में हमें पेमेंट करनी थी, हमारे ऊपर उधार था, यहाँ पर किसी के ऊपर हमारा उधार है और वो हमें चुकाएगा। तो इसीलिए देखो यहाँ पे क्या लिखा होगा, for the purpose of being trade cash to be realised within twelve months, it is cash and cash equivalent unless it is restricted from being exchanged or used to settle a liability at least 12 months after. यानी कि अगर मान लीजिए भैया कोई किसी के पास हमने हक ही नहीं दिया कि तुम 12 महीने बाद चुकाना, तो करंट हो गया ना, ठीक है। ऑपरेटिंग साइकिल वाला पॉइंट भी इसके अंदर सेम है, है ना। कहा गया it is expected to be realised in intended और सेल और consumption in the company's normal operating cycle, ठीक है। ये माना जा रहा है कि जो भी हमें रिसीव होने वाला है वो नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर रिसीव होने वाला है, तो फिर हम इसको मानेंगे। तो सेम है जो अपन ने यहाँ पढ़ा था, ठीक है जी, सेम ही है, बस करंट एसेट्स के केस में पैसा हमको रिसीव होगा, लाइबिलिटी केस में हमें पे करना था, ठीक है, बाकी सेम है, तो इतना ज्यादा उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। नाउ आगे बढ़ते हैं, फिक्टिशियस एसेट या नॉमिनल एसेट, ये बड़ी दिक्कत करता है भैया, ये कौन सा एसेट है। हालाँकि मैं अब आपको बता देता हूँ भैया, रूल्स के हिसाब से तो अब इसे किताबों में नहीं होना चाहिए, इसे कहीं नहीं लिखा होना चाहिए, लेकिन अभी भी है तो इसलिए अपन इसको पढ़ रहे हैं, और इलेवेंथ में है तो हमें इस पर थोड़ा ध्यान देना पड़ता है। तो फिक्टिशियस एसेट नाम से समझ में आ रहा है, फिक्टिशियस है, ख्याली पुलाव, ठीक है। Are those which are neither tangible asset nor intangible asset. तो जो ना तो टेंजिबल एसेट है ना तो इंटेंजिबल एसेट है, इसको हम फिक्टिशियस एसेट कहते हैं। एक्चुअली में ये होते हैं loss not written off. Loss not written off मतलब अभी आपको बहुत अजीब सा लग रहा होगा, क्योंकि एक चैप्टर है हमारे पास फाइनेंशियल स्टेटमेंट विद एडजस्टमेंट और विदाउट एडजस्टमेंट, विद एडजस्टमेंट और विदाउट एडजस्टमेंट, तो वहाँ पर हम जाके इसको सीखते हैं। अभी के लिए मैं आपको इतनी एक छोटी सी बात बताता हूँ भाई, मुझे ना कॉमर्स लिमिटेड खोलना है, ठीक है, मुझे क्या करना है, कॉमर्स लिमिटेड खोलना है। अब इसके अंदर बहुत सारे प्रोसीजर्स होते हैं, ठीक है, जो कि आप इलेवेंथ क्लास में बिजनेस में पढ़ोगे, काफी सारी चीजें पढ़ोगे, ठीक है। मुझे इसको ओपन करना है, मैं ओनर हूं, अभी तो नहीं बना, लेकिन जैसे ही ये लिमिटेड ओपन होगा मैं इसका ओनर बन जाऊंगा, है ना। अभी तो मैं एक आदमी हूं जो ये सब सोच रहा है। तो भैया मैं यहां पर खड़ा हूं, टिंग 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 टिंग, मैं सोचा हूं कि यार इसको ओपन करना है, तो मैंने लॉयर को कंस्ट्रक्ट किया। ये कौन है? लॉयर है। कि भैया जी बता दो यार क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन चाहिए, थोड़ा अपने को कॉमियंस लिमिटेड ओपन करने का है। फिर मैंने सीए को भी कंसल्ट किया। मैंने क्या किया, सीए चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, एंड जो जो बनना चाहते हैं चीयर अप कर सकते हैं, थम्स अप कर सकते हैं, है ना, कमेंट में लिख सकते हैं yes I also want to be a chartered accountant, है ना। तो मान लीजिए एक एग्जाम्पल के लिए मैंने कहा, अब भैया जब ये आदमी इनसे बात करेगा तो क्या ये फ्री में ज्ञान बांटेंगे, फीस लेंगे कि नहीं? जब ये आदमी इनसे बात करेगा तो फीस लगेगी कि नहीं लगेगी, फीस लगेगी कि नहीं लगेगी, है ना। फिर जाहिर सी बात है जाएगा तो ऐसे दौड़ दौड़ के तो नहीं जाएगा। मान लीजिए स्कूटर पे भी चल रहा है, क्योंकि अभी तो पैसे नहीं कमाए तो अभी अपना कार वार का सिस्टम नहीं आया, लेकिन स्कूटर पे चल रहा है, पेट्रोल वेट्रोल लगेगा, किसी और भी लोगों से मिलेगा, प्रिंटिंग व्रिंटिंग कुछ ना कुछ तो कराएगा। फिर जाके जब ये सब कुछ सही हो जाएगा तब जाके आपको कॉमियंस लिमिटेड ओपन, ओपन होगा। इसमें और भी चीज़ें होती हैं, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिलेगा, फिर कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस का भी सर्टिफिकेट मिलेगा, फिर जाके आप बिजनेस शुरू करोगे। लेकिन तब तक आपने कुछ ना कुछ खर्चा तो किया ना। अब इस खर्चे को क्या नाम दिया जाए, क्योंकि बिजनेस तो बहुत बाद में चालू हो रहा है, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन तो आपको बाद में मिल रहा है, इसको मिलने से पहले आपको ये सब खर्चे करने पड़ गए ना, तो क्या नाम दिया जाए इनको, क्या बोला जाए? और क्या फिर ये मेरा पर्सनल खर्चा माना जाना चाहिए? नहीं ना, क्योंकि these all खर्चाज has been done for Commians limited to make a business. तो इस बिजनेस को करने के लिए मैंने ये सारे खर्चे किए ना। तो क्या इस बिजनेस में जब मैं मुनाफा कमाऊंगा तो ये खर्चे इसमें से माइनस होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए? होने चाहिए। लेकिन अगर मेरा पहला साल है और पहले ही साल मैं ये सारे खर्चे इसमें दिखा दूं तो मेरी प्रॉफिट की तो बैंड बच जाएगी। खर्चा ज्यादा होने का चांस है, प्रॉफिट कम होने का चांस है। पहले ही साल एकदम से थोड़ी धमाका हो जाता है कि सब बहुत पैसा कमाने लग गए, है ना, धीरे धीरे बिजनेस ग्रो होता है। तो पहले साल मुझे बहुत घाटा हो सकता है। तो हम क्या करते हैं, इस टाइप के खर्चे को सीधा सीधा खर्चे में नहीं दिखाते, हम इसको धीरे धीरे दिखाते हैं। हम इस खर्चे को थोड़ी देर के लिए, इस खर्चे को क्या बोल देते हैं, एसेट बोल देते हैं, और धीरे धीरे स्लोली स्लोली इसको खर्चे में कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, अभी आपको थोड़ा समझ में नहीं आ रहा होगा तो मेरी प्लीज विनती है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट तक वेट कीजिए, वहां समझ में आएगा। अभी बस इतना समझ लीजिए कि इस टाइप के खर्चे को हम थोड़ा एसेट मानते हैं, थोड़ा खर्चा मानते हैं। थोड़ा एसेट मैं यहां लिख देता हूं ताकि आपको याद रहे इंग्लिश में, थोड़ा एसेट थोड़ा खर्चा। क्यों? क्योंकि एक साथ अगर मैं इसको खर्चा मान लूंगा तो मुझे अपने पहले साल जो मैंने प्रॉफिट कमाया होगा उसमें से पूरा खर्चा माइनस करना पड़ेगा, तो मेरा इनकम कम दिखेगा, मतलब प्रॉफिट कम दिखेगा। ठीक है, अभी प्रॉफिट इनकम और गेन में भी डिफरेंस समझेंगे। ओके, तो इसीलिए मुझे क्या करना पड़ता है, ऐसी चीजों को थोड़ा एसेट दिखाना पड़ता है। है तो ये मेरे लिए खर्चा, है तो ये एक्चुअली मेरे लिए खर्चा, क्योंकि मैं एक्सपेंस कर चुका हूं, मैं पेमेंट कर चुका हूं, या पेमेंट नहीं भी की तो भी मेरे लिए है तो खर्चा ही ना, पेमेंट बाद में करूंगा लेकिन है तो खर्चा ही, और वो भी कंपनी बनने से पहले है। तो अब मैं क्या करूं इस टोटल एसेट को, इसको थोड़ा एसेट दिखाकर मैं इसको एसेट मान लेता हूं। क्या कर लेता हूं, मान लेता हूं। अब मान लिया मतलब इमेजिनरी, तो इसीलिए क्या नाम दिया, फिक्टिशियस एसेट। तो इस टाइप के एसेट को क्या दिया जाता है नाम, फिक्टिशियस एसेट नाम दिया जाता है। ठीक है, टी आई टी आई दो बार आएगा, फिक्टिशियस एसेट्स। ठीक है, इसका accounting ट्रीटमेंट ये सब हम बाद में सीखेंगे, अभी सिर्फ नाम सुन रहे हैं। तो फिक्टिशियस एसेट क्या हुआ भैया, एक ऐसा एसेट जो एक्चुअली में एसेट नहीं है, थोड़े टाइम के लिए हमने इसको एसेट बना रखा है। नॉर्मली क्या होता है, ये एक प्रकार के लॉस होता है जिसको राइट ऑफ नहीं किया गया। राइट ऑफ करना का मतलब होता है खर्चा नहीं माना गया, तो एक साथ मैंने इसको खर्चा ना मानकर अभी थोड़ी एसेट में रखा है। धीरे धीरे थोड़ा खर्चा दिखाता हूँ, थोड़ा एसेट, फिर थोड़ा खर्चा, फिर थोड़ा एसेट बचता है, फिर थोड़ा और खर्चा तो और एसेट बचता है, फिर थोड़ा और खर्चा, फिर पूरा एसेट खत्म हो जाता है, धीरे धीरे धीरे। ठीक है जी। तो in the year which they are incurred, but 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 in more than one accounting period. Example of fictitious asset are deferred revenue expenditure such as advertisement expenditure, discount और loss on issue of debenture. अब ये थोड़े से हैवी वर्ड है, तो ये words loss on issue of debenture तो आप Class 12th में पढ़ोगे, बस अभी इनका नाम याद रखना, ठीक है। धीरे धीरे चीजें अपन कंफर्म करेंगे। फिक्टिशियस एसेट का बेसिक मतलब क्या है, है तो वो खर्चा, मगर मैं उसको अभी यहां पर ना दिखाकर थोड़ा एसेट समझकर चल रहा हूं। या तो ये है तो एक प्रकार का लॉस, लेकिन मैंने इसको पूरा का पूरा राइट ऑफ नहीं किया। राइट ऑफ करने का मतलब कि पूरा का पूरा खर्चा नहीं माना, पूरा का पूरा खर्चा नहीं माना, थोड़ा खर्चा माना है, थोड़ा एसेट में रखा है, और धीरे धीरे मैं इसको खत्म करूंगा। ठीक है, बस इतना ही काफी है। नाउ अब चलते हैं आगे रिसिप्ट्स। अब यहां से आपको दिक्कत नहीं आएगी, मेजर पोर्शन हमने कर लिया है। ठीक है, नाउ रिसिप्ट क्या होता है भैया? तो रिसिप्ट यानी अमाउंट रिसीव्ड और receivable for selling of assets, goods और सर्विसेज। यानी कि नाम से समझ में आ रहा होगा, रिसिप्ट मिलेगा। एक होती है रसीद, वो वाला रिसिप्ट नहीं। अगर आपने किसी को सामान बेचा पैसा मिल गया, अगर आपने किसी को सामान बेचा पैसा मिलेगा, तो भी ये रिसिप्ट है। सामान नहीं, आपने एसेट ही बेच दिया। मान लीजिए पैनल खराब हो गया, पांच साल मैंने यूज कर लिया, अब मैं इसको बेच के पैसे ले रहा हूं, तो वो भी क्या है, रिसिप्ट है। ठीक है, मैं मान लीजिए कोई सर्विस दे रहा हूं, मैं लॉयर हूं, मैं फीस लेता हूं, मैं उसके बदले में कोई कागजात तो पकड़ाता नहीं, कोई ऐसा गुलदस्ता तो पकड़ाता नहीं, है ना। मैं क्या करता हूं भाई, आप आए हो, आइए मेरी एडवाइस लीजिए और मुझे फीस दीजिए, तो इसको बोलते हैं सर्विस। डॉक्टर, सीए, लॉयर, ये सब क्या दे रहे होते हैं, सर्विस। ठीक है, तो किसी भी तरीके से आपको पैसा मिल रहा है, चाहे आपने गुड्स बेचा, चाहे आपने सर्विस दी, चाहे आपने कोई एसेट बेचा, तो क्या है, रिसिप्ट। अब रिसिप्ट दो भागों में कन्वर्ट होता है, एक होता है रेवेन्यू रिसिप्ट, एक होता है कैपिटल रिसिप्ट। अब ध्यान से मेरी बात समझना। मान लीजिए आपने किसी के लिए काम किया, उसने आपको पैसा दिया, ठीक है, अब मान लीजिए आपने किसी से उधार लिया तो पैसा रिसीव हो रहा है ना, आपने किसी से उधार लिया तो पैसा रिसीव हो रहा है, लेकिन उधार आपको चुकाना भी पड़ेगा। मगर आपने किसी के लिए काम किया, उसने आपको पैसा दिया, बात खत्म हो गई। क्या आपको पैसा वापस करना पड़ेगा कि ले भाई चल, जब काम किया था तूने पैसा दे दिया था, अब ले वापस ले ले? ऐसा तो नहीं है ना भाई, मैंने तेरे लिए काम किया, तूने मुझे पैसा दिया, एक रिसिप्ट। आज मैंने किसी से पैसा लिया उधार में, उधार में, तो दोनों में अंतर है, बस वही यहां पर है। एक है रेवेन्यू रिसिप्ट, पैसा आया या आने वाला है और मेरा है, मुझे लौटाना नहीं है, तो रेवेन्यू रिसिप्ट। पैसा मुझे आज तो मिला मगर कल मुझे उसको लौटाना है, भले ही एक साल बाद लौटाना है, तो वो कैपिटल रिसिप्ट। ठीक है, देखिए it is amount received और रिसीवेबल, मिला या मिलने वाला है, in the normal course of business say against sale of goods या रेंडरिंग ऑफ सर्विस, चाहे सर्विस देने की वजह से चाहे गुड्स देने की वजह से, of a business resources say fixed deposit, they are shown in profit and loss account. ठीक है, या फिर मान लीजिए मैंने कहीं पैसे लगाए थे, वहां से मुझे पैसे रिसीव हो गए, है ना, मैंने किसी के शेयर खरीदे थे, कहीं इन्वेस्टमेंट किया था, इंटरेस्ट रिसीव हो गया, फिक्स्ड डिपॉजिट इंटरेस्ट रिसीव हो गया, तो वो मेरे लिए क्या है, रेवेन्यू रिसिप्ट। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए अमाउंट रिसीव्ड और receivable against sale of goods और रेंडरिंग ऑफ सर्विसेज, या कोई फिक्स्ड डिपॉजिट इन्वेस्टमेंट के ऊपर आपको कोई भी इंटरेस्ट रिसीव हो रहा है, या शेयर्स खरीदे थे तो उसके ऊपर डिविडेंड रिसीव हो रहा है। नाउ कैपिटल रिसिप्ट क्या है? It is the amount received और रिसीवेबल अगेंस्ट ट्रांजैक्शंस, ध्यान से देखिएगा, which are not revenue in nature. जो रेवेन्यू इन नेचर नहीं है वो कैपिटल रिसिप्ट है। एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको बता दिया, किसी से आपने लोन लिया, या फिर मान लीजिए ये पैनल खरीदा था मैंने, ठीक है, अभी मैंने बताया था ना रिसिप्ट में, चाहे मैं जमीन ही बेच दूं, चाहे मैं अपना पैनल ही बेच दूं, उससे जो भी पैसा मिला सब मेरा रिसिप्ट है। लेकिन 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 अभी थोड़ी देर बाद आपको पता चलेगा, ये जो पैनल पे मैंने खर्चा किया था, क्या ये मैंने एक साल के लिए खर्चा किया था या मैंने सोचा था मैं बहुत लंबे टाइम तक यूज करूंगा? मैंने सोचा था मैं बहुत लंबे टाइम तक यूज करूंगा, समझ रहे हो? इसीलिए इस टाइप के, इस टाइप के खर्चे को कैपिटल एक्सपेंडिचर कहते हैं, जो कि अभी अपन पढ़ेंगे। ठीक है, ओके। तो जब मैं जमीन खरीदता हूं ना, मैं बिजनेसमैन हूं, मैंने एक जमीन खरीदा, पर मेरा काम जमीन बेचना खरीदना नहीं है, अदरवाइज तो मेरे लिए जमीन गुड्स हो जाएगी। तो फिर ऐसे खर्चे को हम कैपिटल एक्सपेंडिचर कहते हैं। अब मुझे लगा यार पाँच छः साल हो गए हैं, कहीं और अच्छी जमीन मिल रही है, इसको बेच के निकाल लेते हैं पैसा, या इसके पैसे बहुत बढ़ गए, अब इसके आगे ये प्राइस बढ़ेगी नहीं घटेगी ही, तो मैंने जमीन बेची और पैसा ले लिया। तो ये क्या हुआ, मुझे पैसा रिसीव हुआ तो रिसिप्ट, लेकिन, लेकिन वो जो खर्चा था, वो जो जमीन थी, वो किस नेचर की थी, कैपिटल नेचर की थी। तो वहां से जो पैसा मिला वो मेरा किस नेचर का हो जाएगा, कैपिटल रिसिप्ट नेचर का हो जाएगा। अभी जब आप एक्सपेंडिचर देखोगे तो आपको समझ में आएगा। एक बार और एक सौ बस अब याद रख लीजिए कि जो रेवेन्यू नेचर का नहीं है वहां से अगर मुझे पैसे मिल रहे हैं तो वो मेरे लिए कैपिटल रिसिप्ट है। एग्जाम्पल के लिए अमाउंट रिसीव्ड और receivable from sale of machinery, बिल्डिंग, फर्नीचर, इन्वेस्टमेंट या लोन टेकन। अगर आप किसी से उधार पे लोन ले रहे हो, वापस करना है, तो भी वो कैपिटल रिसिप्ट का हिस्सा है, ठीक है जी। अच्छा भैया, अगर मैं देखूं तो मशीनरी दिखा रहे हो आप, बिल्डिंग दिखा रहे हो, फर्नीचर दिखा रहे हो, ऐसा लग रहा है कि ये वो टेंजिबल एसेट वालों का नाम आ रहा है, ये टेंजिबल एसेट थे। जी हाँ, टेंजिबल एसेट को अगर आप बेचते हो, यानी अपने एसेट्स को, फिक्स एसेट्स को आप बेचकर जो पैसे कमा रहे हो वो कैपिटल रिसिप्ट में ही आता है। पर इसे कैपिटल रिसिप्ट क्यों मानते हैं? क्योंकि जब आपने उसको खर्चा किया था तो उसको कैपिटल एक्सपेंडिचर मानते हैं। तो आइए चलो अब एक्सपेंडिचर साइड देखते हैं, ठीक है। तो देखिए रिसिप्ट थी, रिसिप्ट दो प्रकार की थी, इस पर डिफरेंसेस आते हैं, इसलिए प्लीज याद रखना है ना। रिवेन्यू रिसिप्ट में मैं एक और बता बताता हूँ, इसका यूज आप ट्वेल्व मंथ या उसके अंदर ही कर लेते हो, ये आपका ट्वेल्व मंथ से ज़्यादा समय तक आपके पास रहता है और फिर आप उसको पे करते हो। हालांकि इसमें ट्वेल्व मंथ लिखते नहीं है, इसलिए मैं हटा दे रहा हूँ, क्योंकि, क्योंकि ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है। नॉर्मली आपको बस याद रखना है, ठीक है जी, वरना बच्चे कई बार कंफ्यूज आते हैं, तो अभी हम नहीं सिखाते हैं। जब हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जाएंगे ना तो वहां पे इस टॉपिक को दोबारा पढ़ेंगे, तो अभी याद रखोगे तो वहां दिक्कत नहीं आएगी। चलो भैया, अब एक्सपेंडिचर की साइड यानी खर्चा करना। तो एक्सपेंडिचर क्या है? Is the amount spent. हमने क्या किया भैया? अमाउंट स्पेंड किया, ठीक है भैया जी, स्पेंड मतलब खर्चा किया, या फिर कोई लाइबिलिटी इनकर्ड की। लाइबिलिटी इनकर्ड की मतलब यानी कि मैंने किसी से सामान खरीद लिया, अभी पैसा नहीं चुकाया, तो उधार हो गया ना, तो ये भी मेरे लिए क्या है, खर्चा तो है ही ना। मैंने सामान ले लिया है तो मुझे आज नहीं तो कल तो पैसा चुकाना पड़ेगा, अभी नहीं चुकाया, ठीक है। तो भैया जी चाहे अमाउंट स्पेंड यानी चुका दिया, चाहे नहीं चुकाया, लाइबिलिटी इनकर्ड कर ली, फॉर एक्वायरिंग एसेट्स, गुड्स और सर्विसेज। चाहे आपने किसी से एसेट खरीदा, चाहे किसी से गुड्स खरीदा, या आपने किसी से काम करवा लिया, अभी आपने पैसे नहीं दिए या दे दिए, ये दोनों ही क्या हैं, खर्चे हैं, क्योंकि आज नहीं तो कल दोगे, पर जरूर दोगे, ठीक है जी। अब एक्सपेंडिचर दो प्रकार के हैं, एक है कैपिटल एक्सपेंडिचर और एक है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या है, इस पे आपको ध्यान देना है। हालांकि अगर अभी आपको याद ना भी रहे तो भी थोड़ा सा याद रखिएगा, क्योंकि फाइनेंशियल स्टेटमेंट चैप्टर करते वक्त ये क्लियर हो जाता है। इनिशियली स्टेज पे थोड़ा हम एक्स्ट्रा एफर्ट आपको डालने पड़ेंगे समझने के लिए, तो ध्यान से समझिएगा कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या है। बेसिकली ये है फिक्स्ड एसेट्स, ठीक है जी। तो अगर मैंने जमीन खरीद ली तो कैपिटल एक्सपेंडिचर, अगर मैंने पंखा खरीद लिया तो कैपिटल एक्सपेंडिचर, अगर मैंने पैनल खरीद लिया तो कैपिटल एक्सपेंडिचर। जिस कैमरे से आप देख रहे हो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है। क्यों? क्योंकि क्या मैंने इसे खरीदा और मैं इसे तुरंत बेचने वाला हूं? नहीं, मैं इसका इस्तेमाल करने वाला हूं। जैसे ये पैनल है, मैं PW का सबसे पहला अकाउंट्स का टीचर था, ठीक है, जहां तक मुझे मालूम है मैं सेकंड फैकल्टी था जब मैं सेलेक्ट हुआ था, तो यानी मुझे PW में लगभग लगभग दो साल हो गए हैं। मैं दो साल से इन्हीं पैनल पे पढ़ा रहा हूँ, इधर वाले या उधर वाले, और तीन चार पैनल हैं जहां पर मैंने अब तक क्लास ली है, पर सब दो साल से चल रही हैं, ठीक है। तो ये जो खर्चा है, क्या ये किया और खत्म हो गया? नहीं ना। लेकिन जब मैं किसी को कोई काम करता हूं और उसको सैलरी देता हूं, ठीक है, ओके, किसी ने मेरे लिए काम किया, मैंने उसको सैलरी दे दी, ओके, फिर मुझे बताओ कि अगली बार वो काम करेगा तब मैं उसे सैलरी दूंगा, या फिर अगले महीने खुद ही पहुंच जाऊंगा, ले भाई तेरे को पिछले महीने पैसे दिए थे ये ले इस महीने भी रख ले, अच्छा सुन इस महीने भी रख ले। ऐसा तो नहीं करने वाला मैं। जब मेरे लिए कोई काम करता है तो मैं उसे पैसे चुका रहा हूं, कोई काम कर रहा है तो मैं उसे पैसे चुका रहा हूं, ठीक है। तो ये एक अलग प्रकार का खर्चा है। मैंने कोई चीज खरीदी, पैसे चुका दिया, अब ये जो चीज खरीदी इसको मैं पांच साल तक चला रहा हूं, तो थोड़ा सा अंतर है ना कि कुछ खर्चे ऐसे होते हैं भैया कि जब कोई आदमी काम करता है आप पैसे देते हो, काम करता है पैसे देते हो, तो वो रेगुलर है। कुछ खर्चा ऐसा है जिसमें आपने पैसे दिया, उस चीज को खरीदा, अब उस चीज का इस्तेमाल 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 करते जा रहे हो, तो कुछ अंतर है, कुछ अंतर है। तो बस यही है कि जब आपने कोई खर्चा किया और जो चीज आई उसका इस्तेमाल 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 करते जा रहे हो सालों साल, ये इंटेंशन नहीं है आपका कि खरीदा बेच दिया खरीदा बेच दिया, ये इंटेंशन नहीं है, आप उसका इस्तेमाल करते जा रहे हो, तो ऐसे टाइप के खर्चे आपके कैपिटल एक्सपेंडिचर है। लेकिन किसी ने कोई काम किया आपने पैसे चुका दिए, किसी ने कोई काम किया आपने पैसे चुका दिए, तो वो क्या हो गया, रेवेन्यू नेचर का खर्चा हो गया, तो उसे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहेंगे। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या है भैया? तो an expenditure incurred to acquire asset, किसी भी एसेट को खरीदने के लिए। अब एक पॉइंट है जो आपको ध्यान रखना है। जब मैंने मान लीजिए कार ली, ठीक है, मैंने एक कार ली, मैंने क्या किया, मैंने एक कार ले ली, तो कार मेरे लिए एसेट है कि नहीं, पहले तो ये बताओ। कार मैंने खरीदी तो ये तो नहीं है ना खरीदना बेचना खरीदना बेचना, नहीं, कार मैंने खरीदी, अब मैं उसमें चलूंगा चलूंगा चलूंगा, ऑफिस में इधर उधर जाऊंगा, है ना, ऑफिस के काम से, तो जाहिर सी बात है कार मेरे लिए एक ऐसा खर्चा है जो मैंने किया, अब मैं यूज करूंगा यूज करूंगा यूज करूंगा यूज करूंगा, यानी एक साल से ज्यादा यूज करूंगा, तो मेरे लिए ये एसेट है। बहुत सिंपल सी बात है। अब मुझे ये बताइए, कार में आप रिपेयरिंग कराते हो तो रिपेयरिंग क्या है? कार में रिपेयर कराया, पैसा दिया, आ गए, फिर एक महीने बाद वापस कार में रिपेयरिंग कराया, पैसा दिया, आ गए। तो कार की जो रिपेयरिंग है वो कैसा खर्चा है? रेगुलर खर्चा है। जब कार की रिपेयर की जरूरत होगी तभी पैसा मैं चुकाऊंगा, है ना। ऐसा तो नहीं ना मैंने कार की रिपेयर कराई अब यूज करूंगा यूज करूंगा यूज करूंगा, एक साल से दो साल से ज्यादा यूज करूंगा, है ना। नॉर्मली अगर आपको पता हो तो कार की सर्विसिंग होती है। कह भैया हम कार खड़ी रखेंगे, नहीं नहीं, अगर आप कार यूज करोगे तो ऐसा नहीं होता कि दो साल तक चली रही है बिना रिपेयरिंग के, कुछ ना कुछ रिपेयरिंग, कुछ ना कुछ टूट फूट, कुछ ना इंजन ऑयल तो एटलीस्ट बदलता ही आदमी, है ना। तो भैया जी यहां पर लेकिन अगर मान लीजिए मैं ये कहूं कि कार का इंजन ही बदलना पड़ गया मुझे, कार का इंजन ही बदलना पड़ गया मुझे, पूरा का पूरा इंजन। अगर आपको कार की थोड़ी भी समझ होगी तो आपको पता होगा कि इंजन बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इंजन नहीं तो कार नहीं, समझ रहे हो। तो अगर मैं कार का इंजन बदल रहा हूं तो यानी कि मैं क्या कर रहा हूं, इंप्रूव कर रहा हूं एग्जिस्टिंग एसेट को, क्योंकि विदाउट इंजन वो कार नहीं, डब्बा है भैया, डब्बा है, डब्बा है, डब्बा है भैया। लेकिन अब मुझे वो कार का इस्तेमाल करना है तो मुझे उसके इंजन को ठीक कराना पड़ा, और इंजन का खर्चा थोड़ा कॉस्टली था, पर मैंने उसको ठीक कराया क्योंकि मुझे एग्जिस्टिंग एसेट को इंप्रूव करना था। तो अब मुझे बताइए रिपेयर का खर्चा और इस इंजन का खर्चा सेम हो सकता है क्या?
नहीं हो सकता ना। रिपेयर मैं रेगुलरली करता हूं, पर ये इंजन मैंने इसलिए किया ताकि कार अब मेरी ठीक हो जाए और मैं उसे एक दो तीन चार साल से ज्यादा तक इस्तेमाल कर सकूं, एटलीस्ट एक साल से तो ज्यादा तक इस्तेमाल कर सकूं। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर में एक खर्चा तो वो जो कि आप उसको खरीदने के लिए कर रहे हो, दूसरा खर्चा अगर आपने उसके एसेट्स, उसकी वैल्यू को बढ़ाने के लिए कोई खर्चा किया तो वो भी आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर में ही आएगा। ठीक है, बस इतनी सी बात थी, अब कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है जी, पिंक कलर यूज किया तो पिंक ही करते हैं। Which will increase the earning capacity, जिससे इसकी अर्निंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी। Will give benefit for enduring the nature of a business. It may be incurred to acquire tangible asset or intangible assets. They can be shown on the asset side of the balance sheet. अब एसेट साइड क्या होता है, बैलेंस शीट क्या होता है, ये हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट में समझेंगे। अभी बस नॉर्मली आप ये समझ लो कि एक साइड होती है जहां पर इसको दिखाया जाता है। जैसे मैंने आपको अकाउंट दिखाया था ना, अकाउंट बना के दिखाया था, है ना, तो ऐसे ही एक बैलेंस शीट होती है, उसमें कई एक साइड दिखाया जाता है। ठीक है, तो कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या है? ऐसा खर्चा जिसमें आप एसेट्स को एक्वायर कर रहे हो और लंबे समय तक उसका इस्तेमाल करोगे। खत्म बात। तो भैया इसका उल्टा, वैसे कैपिटल एक्सपेंडिचर एग्जांपल क्या है? Machinery, purchase of furniture, purchase of computer, ये सारी चीजें है ना। नाउ रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है? तो revenue expenditure is a expenditure. Revenue expenditure क्या है? एक एक्सपेंडिचर है जो आपने किया और खत्म। भले ही आज नहीं किया, बाद में पैसे दोगे, लेकिन बारह महीने के अंदर आप उसको पेमेंट करोगे और बात खत्म। तो revenue expenditure is the expenditure incurred the benefit of which is consumed and exhausted within the one accounting period, within the one accounting period, यानी कि एक साल, है ना, लगभग लगभग। और इसको दिखाने के लिए आपको कहां दिखाना पड़ता है? Debit side of trading account and profit and loss account. भैया ये कौन सा अकाउंट होता है? ये सब हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट में सीखेंगे, बस आप इतना समझ लीजिए कि भैया जी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कौन सा एक्सपेंडिचर है? एक ऐसा खर्चा है जो साल के अंदर ही आप उसका बेनिफिट भी कंज्यूम कर लेते हो, साल भर से ज्यादा नहीं चलता। अब आपके मन में एक डाउट आएगा, भैया अगर मैंने कार खरीद ली, सोचा था इसका चार पांच साल यूज करूंगा, लेकिन हो गया इसका एक्सीडेंट और मुझे इसको नौ महीने में बेचना पड़ गया, तो क्या ये मेरे लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होगा? तो भैया कार को आपका इंटेंशन क्या था? चार पांच साल यूज करना, तो आप उसको कहां दिखाओगे? एसेट में दिखाओगे। अब वो टूट फूट गई, खराब हो गई, बेचना पड़ गया, फिर वो एक अलग बात है कि वो रेवेन्यू नेचर का होगा, लेकिन जब आपने कार खरीदी तब वो कैपिटल नेचर का ही माना जाएगा। तो इंटेंशन इज वेरी इंपॉर्टेंट कि कोई आप चीज खरीद रहे हो, पैसे चुका रहे हो या चुकाने वाले हो, मगर उसका यूज बहुत सालों तक करने वाले हो, तो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है। अगर आप उसका यूज एक साल के अंदर अंदर खत्म कर दोगे तो वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। ठीक है, नाउ इसके एग्जाम्पल क्या है? जैसे इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, यानी किसी गुड्स को बनाने में जो भी खर्चा लगा, सैलरी, रेंट आप पे अगर कर रहे हो तो ये सारे इसके अंदर आते हैं। फिर आता है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अगर आपको याद हो तो मैंने फिक्टिशियस एसेट जब पढ़ाया था तो यहाँ पे आपको दिख रहा था डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। ये क्या होता है भैया? तो ये यही है कि ऐसा खर्चा जो कि एक्चुअली में तो खर्चा है, जो कि एक्चुअली में तो खर्चा है, आपको इसको एक्सपेंस मान लेना चाहिए, मगर आपने इसको थोड़ा एसेट थोड़ा खर्चा दिखा रखा है क्योंकि इससे आपका प्रॉफिट बहुत कम हो सकता था।
रियल वर्ल्ड में तो अब कह दिया गया है प्रॉफिट कितना ही कम क्यों ना हो आपको टोटल खर्चा ही दिखाना पड़ेगा, लेकिन अभी भी लोग इलेवेंथ क्लास में इसको लेकर चल रहे हैं, इसलिए अपन पढ़ रहे हैं। तो देखिए डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या हुआ। Deferred revenue expenditure is a revenue expenditure, ये एक तरीके का खर्चा है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ही है जिसको आप एक साल में कंज्यूम कर लोगे, मगर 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 but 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 it is written off charge in more than one accounting period. क्योंकि आप इसको more than one accounting period तक इस्तेमाल करने वाले हो तो थोड़ा आपको एसेट दिखाओगे, थोड़ा खर्चा दिखाओगे, फिर इस एसेट्स में से इधर ट्रांसफर, फिर इस एसेट में से इधर ट्रांसफर, तो ऐसे कर करके आपको इसको खत्म करना है, ठीक है। It's estimated that benefit of such expenditure will accrue more than one financial year, क्योंकि हम मानते हैं कि इस टाइप के खर्चे का जो बेनिफिट है वो ज्यादा समय तक चलेगा। जैसे कि अगर मैंने मान लीजिए ये खर्चा नहीं किया होता, अगर मैंने ये खर्चा ही नहीं किया होता तो ये कंपनी बनी ही नहीं होती। अगर ये कंपनी बनी ही नहीं होती तो मैं बिजनेसमैन ही नहीं होता। तो जाहिर सी बात है कि ये सारा खर्चा मेरे एक साल का मुनाफा थोड़ी है, इसने भाई पूरा बिजनेस बनाया है, तो बिजनेस जब तक चलेगा तब तक कहीं ना कहीं इस खर्चे की एक वैल्यू क्रिएट हो रही है, इस खर्चे की वजह से ही ये चल रहा है, है ना। तो ऐसे टाइप के खर्चों को आप डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहते हो, और जिस पोर्शन को आप एसेट साइड में दिखाते हो वो आपका फिक्टिशियस एसेट भी कहलाता है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, मैंने फिक्टिशियस एसेट में आपको ये समझाया था, है ना, यहाँ एग्जाम्पल लिखा हुआ था, ठीक है। तो बस यही डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, जिसमें कुछ पार्ट आपने रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है तो ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, पर थोड़ा सा पार्ट आपने अभी रेवेन्यू में दिखाया है, बाकी पार्ट आपने एसेट में रखा है, ठीक है। थोड़ा एसेट थोड़ा खर्चा। इसका एग्जाम्पल क्या है, लार्ज एडवर्टाइजिंग एक्सपेंडिचर, ये सबसे अच्छा एग्जाम्पल है इसका। जैसे कि मान लीजिए मैंने भैया सोचा अपनी कंपनी को आगे बढ़ाना है, तो <laughs> क्योंकि मैं बहुत ही खराब एक्टिंग करता हूं, आप बाहें खोलने से समझ गए होंगे, शाहरुख जी आए, मैंने सोचा कि यार शाहरुख जी से एडवर्टाइजमेंट करवाते हैं भाई, है ना। अब शाहरुख जी कह रहे हैं भाई देखो पाँच करोड़ लगेंगे। मैंने कहा पाँच करोड़, गरीब पे दया कर, तो कह रहे चलो तीन करोड़ लगेंगे, मेरे तो तीन करोड़ भी ज़्यादा है। तो मैंने सोचा कि यार तीन करोड़ का है तो एक काम करता हूँ, शाहरुख जी से एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करवा लेता हूँ कि देखो शाहरुख जी, शाहरुख जी सुनो सुनो सुनो, ये तीन करोड़ की डील है, लेकिन तीन साल तक अब आप इस टाइप की किसी भी कंपनी में जो हमारा प्रोडक्ट है उसकी एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते, ठीक है। और ये पैसे मैं आपको एक बार में नहीं, टुकड़ों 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 में दूंगा, या कोई और भी डील हो गई जिसमें बेसिक पॉइंट ये है कि मुझे तीन साल तक इस एडवर्टाइजमेंट का बेनिफिट मिलने वाला है, ठीक है। तो अब मैं इसको क्या रेवेन्यू एक्सपेंडिचर बताऊं? नहीं, एक साल रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, दो साल एसेट, फिर इस साइड वाला आएगा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, फिर एक साल का, और फिर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, फिर तीन साल में पूरा खत्म होगा। तो इस टाइप के खर्चे को अपन क्या बोलते हैं, डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर बोलते हैं, क्योंकि लार्ज एडवर्टाइजमेंट में खर्चा हो गया। भैया अगर छुट्टू मुट्टू सा खर्चा हुआ तो, अगर मान लो सौ दो सौ रुपये खर्च होते, पाँच सौ हज़ार दो हज़ार खर्च होते, तो मैं इसी साल उसको रेवेन्यू एक्सपेंडिचर मान लेता, ठीक है जी। ओके, आई होप क्या आप क्लियर होंगे। नाउ परचेज क्या होता है भैया?
तो परचेज क्या होता है भैया? तो जब भी किस कोई सामान आप उधार में खरीद रहे हो तो उसको बोलेंगे परचेज। अच्छा भैया, अगर मान लीजिए मैंने ये कैमरा खरीदा तो क्या ये परचेज में आएगा? नहीं, ये परचेज ऑफ एन एसेट कहलाएगा, क्योंकि कैमरे का इस्तेमाल मैं लंबे समय तक करने वाला हूं, जब तक पढ़ा रहा हूं तब तक कैमरा मेरे साथ आएगा, या फिर कभी-कभी खींच मेरी फोटो में मेरे काम आएगा। ठीक है, समझ गए? तो परचेज आप किसे कहते हो? जब आप कच्चे माल को परचेज करते हो या ऐसे माल को परचेज करते हो जिसको आप खरीदने के बाद बेचोगे, जिसको आप खरीदने के बाद बेचोगे, तो वो क्या कहलाता है? परचेज कहलाता है। तो purchase is used for an account to record purchase of goods और रॉ मटेरियल। ठीक है, तो मैंने अगर मान लीजिए मेरा सोफा बनाने का बिजनेस है, तो मैं लकड़ी खरीद के लाया तो मैं उसे परचेज ऑफ गुड्स कहूंगा, यानी ये परचेज है। फिर उस लकड़ी से मैंने सोफा बनाया, सोफे को बेचा, तो सोफा मेरे लिए गुड्स है क्योंकि ये मेरा बिजनेस है। ठीक है, समझ गए मेरी बात? ओके। लेकिन अगर मान लीजिए मैं सोफा का बिजनेस करता हूं, मैंने एसेट पर, अ, मैंने एसी परचेज किया, एसी में अपने कमरे में लगाऊंगा, ठंडी ठंडी हवा खाऊंगा, तो क्या एसेट है वो मेरे लिए या परचेज है? तो वो मेरे लिए एसेट है एसी। ठीक है जी, तो परचेज ऑफ रॉ मटेरियल। या फिर आप किराना स्टोर पे देखते होंगे तो वो बना बनाया चावल खरीदते हैं, पैक, पैकेट वाला सामान खरीदते हैं। अगर आप ग्रोसरी स्टोर जाते होंगे, है ना, तो पैक्ड है, तो मैंने किसी से बना बनाया सामान खरीदा दस रुपए का और बारह का बेच के दो का मुनाफा कमाया। तो मैं बना बनाया सामान खरीद रहा हूं लेकिन बेचने के लिए ही खरीद रहा हूं भाई, तो मेरे लिए वो क्या है? परचेज है। तो ये बोला था गुड्स। देखिए, या तो परचेज ऑफ गुड्स और रॉ मटेरियल, गुड्स यानी बना बनाया या फिर कच्चा माल बनाया और फिर उससे गुड्स बनाने के बाद उसको रीसेल किया। For producing product which are also to be sold, the term purchase includes both cash and credit purchase. Purchase आपका कैश में भी हो सकता है, क्रेडिट में भी हो सकता है, बस सिंपल, अब तो कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है। जो आप कैश में परचेज करोगे उसे कैश परचेज कहेंगे, जो गुड्स आप क्रेडिट में परचेज करोगे उसे क्रेडिट परचेज कहेंगे। ठीक है, अब आप सामान परचेज कर रहे हो तो जाहिर सी बात है भैया कई बार सामान खराब निकलता है। अपन बहुत सारी वेबसाइट से खरीदते हैं सामान, जब खराब निकलता है तो अपन क्या करते हैं? वापस करते हैं। तो इसको क्या नाम दें? Purchase return. तो देखिए परचेज रिटर्न क्या है भैया? Goods purchased may be returned to the seller for any reason, say that they are defective goods, so returned are known as purchase return or return outward. ठीक है, अच्छा भैया परचेज रिटर्न का दूसरा नाम क्या है? दूसरा नाम क्या है? दूसरा नाम क्या है? रिटर्न आउटवर्ड। ये याद रख सकते हो आप, है ना, लोग इसको भूल जाते हैं। परचेज रिटर्न का दूसरा नाम क्या है? रिटर्न आउटवर्ड। भैया रिटर्न आउटवर्ड नाम क्यों है? देखिए मैंने सामान परचेज किया तो बिजनेस के अंदर आया, डिफेक्टिव मिला, मैंने वापस कर दिया, तो रिटर्न आउटवर्ड, बिजनेस से बाहर। Very simple. अब बारी आती है सेल्स की। तो जब आप सामान खरीदते हो फिर बेचते हो, तो जिस सामान को आप बेच रहे हो उसको आप क्या बोलोगे?
सेल बोलोगे, ठीक है। या तो आपने लकड़ी खरीदी, इसका गुड्स बनाया और बेचा, तो जो सोफा बनाया और बेचा तो सोफे को सेल, ठीक है। या फिर मैंने बना बनाया मैगी का पैकेट खरीदा और अब मैं बेच रहा हूं, तो मैगी को जब मैं बेच रहा हूं तो सेल, मैगी का पैकेट जब मैं खरीद रहा हूं तो परचेज, तो 10 का खरीदा 12 का बेचा। भैया ऐसा भी तो हो सकता है 10 का खरीदा 9 का बेचा, भाई नुकसान हो जाएगा, जिसको नुकसान उठाना उठा भी सकते हैं, ठीक है जी। पर नॉर्मली बिजनेस में ऐसा नहीं होता, हम कोशिश करते हैं कि हम कम का खरीदें और ज़्यादा का बेचें, तभी तो बीच का मुनाफा अपनी जेब में आएगा, ठीक है। तो देखिए sales, the term sales is associated with the use for sale of goods, this goods may be purchased for resale और मैन्युफैक्चर्ड बाय एंटरप्राइज, है ना। तो या तो वो गुड्स बनाकर फिर बेचेगा या बना बनाया खरीदेगा और फिर सीधा बेच देगा, बात खत्म, ठीक है। It includes both cash and credit sale. अगर कैश होगा तो कैश सेल होगा, क्रेडिट होगा तो क्रेडिट सेल होगा। बैली सिंपल, बैली सिंपल, ठीक है जी। ओके भैया आगे बढ़ते हैं। तो जाहिर सी बात है जब परचेज में परचेज रिटर्न हो सकता है तो सेल में सेल रिटर्न हो सकता है। अगर मैंने सेल किया तो किसी को सामान पसंद नहीं आया तो वापस भी कर सकता है, तो उसे सेल रिटर्न कह देंगे। ये तो ज्यादा कुछ नहीं है। Good sold when return by the purchaser, ध्यान दीजिएगा, अब परचेजर कोई और है, उसने अगर मुझे वापस कर दिया तो उसे सेल्स रिटर्न या रिटर्न इनवर्ड कहेंगे। अब आप समझ भी गए होंगे रिटर्न आउटवर्ड में क्या था भैया, सामान मैंने खरीदा, पसंद नहीं आया, वापस किया, अपने बिजनेस से बाहर किया। सेल्स रिटर्न में क्या है, सामान मैंने बेचा, उसको पसंद नहीं आया तो उसने वापस कर दिया, तो मैंने वापस ले लिया ना, तो रिटर्न इनवर्ड मेरे पास वापस आ गया। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हो सेल्स रिटर्न का दूसरा नाम रिटर्न इनवर्ड है। कई बार वो लोग पूछ लेते हैं what do you mean by return inward, और लोग पता नहीं कहते अरे ये तो कभी पढ़ा ही नहीं था, क्योंकि परचेज रिटर्न सेल्स रिटर्न याद रखना आसान होता है, रिटर्न आउटवर्ड और रिटर्न इनवर्ड याद रखना मुश्किल होता है, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नाउ स्टॉक और स्टॉक इन ट्रेड, इसका मतलब क्या होता है? स्टॉक का मतलब है जैसे मैंने सामान परचेज किया, ठीक है, मान लीजिए मैंने सामान परचेज किया 1000 क्वांटिटी, मान लीजिए मैंने सामान परचेज किया 1000 quantity at the rate of rupees ten, ठीक है, मैंने सेल कर दिया। अभी मैं इसमें प्रॉफिट लॉस नहीं निकाल रहा हूँ, नॉर्मली बता रहा हूँ आपको। मान लीजिए मैंने 8000 सेल कर दिया, ठीक है, एट द रेट ऑफ 12 रुपये। अभी मैं प्रॉफिट लॉस नहीं निकाल रहा, बस ये इतना ही है। अब मेरे पास कितना सामान बच गया, तो 200 बच गया, ठीक है, ओके। हालाँकि यहाँ पे एक रूल है कि आपको हमेशा जब तक आप सामान बेचोगे नहीं, सेल प्राइस आपकी 12 रुपए है, खरीदी तो 10 रुपए है, तो जब आप किसी चीज़ को अपने पास रखोगे तो उसको बोलोगे स्टॉक, ठीक है। अनसोल्ड, जो भी चीज़ अनसोल्ड रह गई, जो भी चीज़ अनसोल्ड रह गई उसे आप क्या बोल दोगे लास्ट में, स्टॉक। कब? ईयर एंड पे, ऐसे नहीं हर दिन, ईयर एंड पे। अकाउंटिंग पीरियड पढ़ा था ना अपन ने, तो जिस पीरियड में वो एंड हो रहा है उस पीरियड में जो भी चीज़ आपकी नहीं बिकी, अनसोल्ड रहेगी, वो आपका स्टॉक है, ठीक है। हालाँकि अपन इसमें एक रूल पढ़ेंगे कि हमेशा कॉस्ट या MRV whichever NRV whichever is lower से होगा। अभी मैं मान के चल रहा हूँ 10 रुपये, ठीक है। अभी आपकी कैलकुलेशन नहीं करवा रहा मैं, बस आपको ये समझा रहा हूँ कि जो माल नहीं बिका वो स्टॉक है, ठीक है। अब ये कौन सी तारीख है, मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए 31 मार्च 23 थी, ठीक है। तो 31 मार्च 23 को मेरे पास 200 क्वांटिटी दिख रही है। अब जैसे ही मैं अगला साल शुरू करूंगा, एक चार तेईस। तो मेरे पास पहले से ही 200 की क्वांटिटी है, है ना, तो मेरे यहाँ पे क्या दिख रहा है, 200 क्वांटिटी दिख रही है। अब ये जो है ये साल के आखिरी में निकला था, साल के आखिरी में पता चला कितना सामान नहीं बिका है, और ये साल के शुरू में पता है कि पिछले साल कितना सामान नहीं बिका था। ये साल के एंड में है तो इसी स्टॉक को क्या कह देंगे अपन, क्लोजिंग स्टॉक। ये साल के शुरू में है नेक्स्ट ईयर, तो इसी स्टॉक को अपन क्या कह देंगे, ओपनिंग स्टॉक। बस खत्म। तो स्टॉक का मतलब क्या है भैया, वो माल जो आपका नहीं बिका पूरे साल काम करने के बाद भी। इसके अंदर दो बातें आती है, अगर साल के आखिरी की बात करोगे तो क्लोजिंग स्टॉक निकलता है, साल के शुरू की बात करोगे तो ओपनिंग स्टॉक निकलता है। ठीक है जी, देखिए stock includes the value of those goods which are purchased for reselling and which are lying unsold at the end of accounting period. Lying unsold, आपकी बिजनेस के अंदर अभी भी अनसोल्ड है। ठीक है जी। Now stock may be of two type, first opening stock, second closing stock. Opening stock means lying unsold at the beginning and closing stock means lying unsold at the end. ठीक है, सिंपल, कोई दिक्कत नहीं। नाउ अब बारी आती है इन्वेंट्री की। यूँ तो जब आप बुक्स में पढ़ोगे तो आपको स्टॉक और इन्वेंट्री सेम ही मिलेगा, कहीं इन्वेंट्री लिखा होगा कहीं स्टॉक लिखा होगा, बट इसमें एक छोटू सा डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है भैया? स्टॉक जो होता है ना, ये हम मोस्टली बने बनाए माल के लिए वर्ड यूज करते हैं, बने बनाए, बने बनाए प्रोडक्ट के लिए यूज करते हैं ये वर्ड। बने बनाए प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है? जैसे कि मैंने मैगी का पैकेट खरीदा, बना बनाया है, दस रुपए का, बारह में बेचा, ठीक है। या फिर मैंने सोफा खरीदा, बना बनाया, और फिर उसमें अपना प्रॉफिट मार्जिन जोड़ा और बना बनाया बेच दिया। समझ रहे हो आप मेरी बात? ठीक है। लेकिन कई लोग क्या होते हैं, खुद बनाते हैं, खुद ही बनाते हैं। जैसे जो आपका रिटेलर होता है ना, वो मोस्टली खुद नहीं बनाता, वो बना बनाया माल खरीदता है सस्ते में और दो चार रुपए का प्रॉफिट जोड़कर वो आपको बेचता है। लेकिन कोई ना कोई तो बना रहा होता है, नमकीन किसी ना किसी की फैक्ट्री में तो बन रही होती है। तो जब किसी की फैक्ट्री में कोई चीज़ बन रहा होता है, जैसे ऊन का ले लीजिए, तो ऊन खरीद के कोई आदमी लाया, अब उसका कपड़ा बनाएगा, तो पहली बात तो जब साल के आखिरी में होगा तो कुछ तो उसके पास ऊन ही बचा होगा, कुछ उस ऊन में से आधा काम हो चुका होगा, कुछ पूरा हो चुका होगा। तो इन्वेंट्री वर्ड यूज होता है मैन्युफैक्चरर के लिए। किसके लिए यूज होता है? मैन्युफैक्चरर के लिए, जो सामान को बनाता है, क्योंकि उसके घर में, उसके घर मतलब बिजनेस में तीन प्रकार से स्टॉक बच सकते हैं। एक तो कुछ हिस्सा ऊन का ही बचा हुआ होगा, सारा का सारा ऊन उसने इस्तेमाल थोड़ी कर लिया होगा, है ना, तो कुछ हिस्सा ऊन का बचा होगा, कुछ आधी शर्ट बन गई होगी, आधी बन नहीं रह गई होगी, कुछ पूरी शर्ट बन गई होगी पर बिकी नहीं होगी। तो यहां पर तीन प्रकार का आ जाता है। क्या? Inventory of raw material, inventory of work in progress and inventory of finish goods. ठीक है, तो इन्वेंट्री वर्ड यूज हम मैन्युफैक्चरर के केस में कहते हैं, स्टॉक वर्ड यूज हम बने बनाए माल के केस में करते हैं। ठीक है जी, बस इतनी सी बात है। It includes inventory of raw material of purchase for using them to make a product but still lying अनयूज्ड, ठीक है। भैया मैंने ये खरीदा है, मैं इसका प्रोडक्ट बनाऊंगा, पर अभी साल खत्म हो गया और अभी भी ऊन ऐसे का ऐसे ही रखा हुआ है। फिनिश वर्क इन प्रोग्रेस का में क्या हो जाएगा कि भैया सेमी फिनिश गुड्स है, यानी मैंने आधा बना दिया लेकिन ईयर एंड हो गया, अब अगली साल इसको पूरा बना के दिखाऊंगा। और फिनिश गुड्स में क्या है भैया, पूरा बन चुका है, ईयर एंड हो गया, पर मैं इसको अभी तक बेच नहीं पाया हूं, ठीक है जी। तो नॉर्मली भाषा में आप इसको सेम ही देखोगे, स्टॉक इन्वेंट्री, स्टॉक और इन्वेंट्री लिखा हुआ, लेकिन छोटा सा डिफरेंस है जो आपको याद रखना है। इन्वेंट्री हम मैन्युफैक्चरर के केस में कहते हैं और स्टॉक हम बने बनाए माल के केस में कहते हैं। Now inventory of stock in trade, it includes value of those goods which are purchase for reselling. तो जब मैं मैन्युफैक्चरर होता है तो कई मैन्युफैक्चरर ऐसे भी होते हैं कि कुछ चीज़ें तो वो कच्चा खरीदते हैं, फिर उसको फिनिश में वर्क इन प्रोग्रेस और फिर फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करके बेचते हैं, पर मैन्युफैक्चरर कुछ बना बनाए भी खरीद सकते हैं, तो उस केस में inventory of stock in trade भी आ सकता है। तो मैन्युफैक्चरर के केस में चार चीज़ें हो सकती हैं, inventory of raw material, inventory of W I P, inventory of finish goods और inventory of stock in trade. और क्योंकि अगर ये साल के शुरू के हैं तो ओपनिंग, साल के एंड के हैं तो क्लोजिंग, ठीक है। नोट हमेशा ध्यान रखिएगा, it should be always kept in mind, inventory is always valued at cost price, at cost price और realisable value whichever is less. जैसे मैंने यहाँ पे आपको लिख के दिखाया था एट द रेट दस, मैंने बारह क्यों नहीं लिया, क्योंकि बारह तब मैं लेता हूं जब मैं सेल करता हूं, तो अभी मैंने सेल नहीं किया। मगर मान लीजिए इकतीस मार्च के बाद एक तारीख को कुछ अजीब सा हुआ, ठीक है, या मान लीजिए इकतीस मार्च से पहले उनतीस मार्च को मुझे पता चला कुछ अजीब सी घटना घट गई और मार्केट में जो दो दो सौ रुपये की क्वांटिटी अब वो दस में नहीं, अब मेरा कॉम्पिटिटर उसको आठ रुपये में बेचने लग गया, तो मैं क्या उसे आठ से ज़्यादा में बेच सकता हूँ? अरे भैया बेच सकता हूँ ना, <laughs> जब तक लोगों को ना पता हो तब तक तो बेच सकता हूँ, लेकिन अगर लोगों को पता चल गया कि भाई वो प्रोडक्ट आठ रुपये में दे रहा है और मैं दस रुपये में दे रहा हूँ, सेम है, तो लेंगे क्या? नहीं लेंगे ना। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे भी ये दस की जगह आठ करना पड़ेगा। तो यही एक रूल है। हालांकि ये आप अपन अकाउंटिंग प्रिंसिपल के वक्त भी ध्यान देंगे, पर अभी भी ध्यान दीजिए आप, क्या है कि इन्वेंट्री को हमेशा या तो कॉस्ट प्राइस या तो जो मार्केट में वैल्यू चल रही है उसमें से जो सबसे कम है उस पर लेना चाहिए, क्योंकि कोई भी आपसे महंगे में नहीं खरीदेगा, और अगर आपने उल्लू बना भी दिया तो एक दिन आके फिर आप पे गुस्सा करेगा, समझ रहे हो? ठीक है, चलिए, तो ये बातें याद रखनी है। नाउ अब आती बारी एक्सपेंस की। अच्छा भैया, एक्सपेंडिचर और एक्सपेंस अलग अलग होता है क्या? एक्सपेंस बेसिकली हमारा जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है ना उसी का हिस्सा होता है, पर ये थोड़े थोड़े वर्ड अलग अलग होते हैं, नॉर्मल भाषा में हम यूं ही बोलते हैं। तो एक्सपेंस का मतलब कोई भी ऐसा खर्चा जिससे आपको रेवेन्यू जनरेट करना है। अगर आपको रेवेन्यू जनरेट करना है उसके लिए अगर आपने कोई खर्चा किया तो आप उसको नॉर्मली एक्सपेंस बोलोगे। एक्सपेंडिचर बड़ा वर्ड है, उसी के अंदर एक्सपेंस आ जाता है, ठीक है, ऐसा समझ सकते हो आप। ओके, तो भैया जी एक्सपेंस अगर आपने कैश में किसी को पेमेंट की तो भी वो खर्चा है। अगर आपने फिक्स्ड एसेट्स को राइट ऑफ किया यानी डेप्रिसिएशन, भैया ये क्या होता है? तो जैसे मान लीजिए मैं कोई पैनल खरीद के लाया, मान लीजिए इस पैनल को खरीदने में मेरे को दो तीन लाख रुपए लगे, मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए दो लाख लगे, ठीक है। अब मैंने कहा यार एक दिन यूज़ करने के बाद अरे यार अब इसको वापस करते हैं, ये सही नहीं लग रहा। अब मैं एक दिन यूज़ करने के बाद उसको वापस करूंगा तो क्या वो सेम प्राइस देगा मुझे? नहीं देगा ना भैया, अंडर वारंटी हो तो चेंज करके देगा, नहीं नहीं, इसमें कोई डिफेक्ट नहीं है, है ना, मैं सोच रहा हूँ कि इसको ऐसे ही बेच दूँ यार, अब वापस कर दूँ, समझ रहे हो? तो क्या वो सेम प्राइस पे लेगा? नहीं लेगा, ठीक है, नहीं लेगा। क्यों नहीं लेगा भैया? वो रीजन क्या है? तो उसी को accounting टर्म में कहा जाता है डेप्रिसिएशन, कि अगर किसी एसेट की वैल्यू डाउन हो गई है, एसेट की वैल्यू डाउन हो गई है due to wear and tear, due to passage of time, due to use, तो आप उसको डेप्रिसिएशन कह दोगे। फिर amount written off out of current assets, यानी कि कोई करंट एसेट्स था आपका, उसमें से कुछ अमाउंट अब आपको नहीं मिलने वाला। जैसे आपने किसी को उधार पे सामान बेचा, ठीक है, पंद्रह हज़ार का बेचा, अब वो कह रहा है भाई बारह हज़ार है, तीन हज़ार नहीं दे पाऊंगा, सॉरी यार मेरे पास कोई पैसा नहीं है, दे ही नहीं रहा, अब क्या करें भैया, दो चार रख के दे देते हैं, भैया इलीगल है, जेल चले जाओगे, है ना। तो अब भाई तीन हज़ार रुपये का क्या करें, तो हो गया मेरा नुकसान, तो वो भी मेरा एक प्रकार का खर्चा ही है और उसको बोला जाता है बैड डेप्ट, ठीक है। फिर आती है बारी कि भैया मैंने इन्वेस्टमेंट किया था, आजकल मार्केट में चलता है ना, शेयर्स खरीदो शेयर्स खरीदो, और जैसे ही मार्केट गिरता है मेरे शेयर की वैल्यू कम हो जाती है, तो यानी मेरा नुकसान हो गया, खर्चा ही एक प्रकार का, तो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू डिक्रीज है। तो या मैंने किसी प्रोडक्ट को बनाने में कोई भी खर्चा किया है ना, जैसे मुझे अगर मान लीजिए मेरे को अपना सोफा ही बनाना है, तो मैंने लकड़ी खरीदी, उस पर लेबर लगाई, और भी बहुत सारे काम किए, गम वम सब होता है ना, शाइनिंग वाइनिंग करी, बहुत सारी चीज़ें करी, तो और फिर अब मेरा गुड्स तैयार है बिकने के लिए, तो उससे पहले जो भी खर्चा किया वो सब मेरे लिए क्या है, एक्सपेंस ही तो है, ठीक है। लेकिन अगर मैंने कोई खर्चा किया पैनल खरीदने के लिए, तो वो क्या है, एक्सपेंडिचर है। कैसा एक्सपेंडिचर? कैपिटल एक्सपेंडिचर। ये छोटी छोटी बारीकियां याद रखनी है, है ना। Now loss क्या होता है भैया? तो जाहिर सी बात है लॉस यानी कि जब भी आपका रेवेन्यू कम हो, एक्सपेंस ज्यादा हो, ठीक है जी। तो loss is an excess of expense of a period over its revenue, यानी आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया, तो नुकसान कितने का हो गया, अठन्नी का। कह रहे हैं भैया अठन्नी क्या होती है, पॉइंट फाइव, पचास पैसे को अठन्नी बोला जाता था, ठीक है, और पच्चीस पैसे को चवन्नी बोला जाता था, तो ये अठन्नी होती है और ये चवन्नी होती है, ठीक है। तो आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया, तो रिवेन्यू पचास पैसा आया, खर्चा एक रुपया कर दिया, यानी पचास पैसे का लॉस हो गया। तो बस यही लॉस है, और लॉस हमेशा कैपिटल से माइनस होता है, ठीक है जी। लॉस कहां से माइनस होगा, कैपिटल से माइनस होगा। हालांकि धीरे धीरे आप सीख भी जाओगे। Now example है कैश और गुड्स लॉस्ट इन थेफ्ट या loss arising due to an event of non recurring nature, loss on sale of fixed assets, यानी इन सब चीजों की वजह से कोई भी लॉस हो सकता है, बहुत सारे रीजन हो सकते हैं लॉस के, धीरे धीरे आप जानोगे। बेसिक पॉइंट यह है कि रेवेन्यू जो था उससे ज्यादा आपका खर्चा हो गया। चलो भैया आगे बढ़ते हैं। अब रेवेन्यू क्या होता है भैया? तो रेवेन्यू यानी कि जब भी कोई पैसा आया और आपका हो गया, आपको लौटाना नहीं है। कैपिटल रिसिप्ट याद है, एक तो था पैसा आया और आपका हो गया, एक पैसा आया लेकिन कुछ टाइम के बाद लौटाना है, तो वो उधार होता था ना, लोन, तो वो नहीं, रेवेन्यू मतलब पैसा आया और आपका हो गया। तो देखिए revenue is a gross inflow of cash receivable, या तो पैसा कैश में आया या आज नहीं तो कल मिलेगा, या किसी भी प्रकार से other consideration arising in the course of ordinary activity of an enterprise from the sale of goods, from rendering of services and from use of other by others of enterprise resources yielding interest या डिविडेंड। यानी कि भैया मैंने सामान बेचा मुझे पैसा मिला, या मैंने सामान बेचा बाद में पैसा मिलेगा, मैंने सर्विस दी मुझे पैसा मिला, या मैं सर्विस दे दी है पैसा बाद में मिलेगा, या फिर मैंने कहीं इन्वेस्टमेंट किया था वहां से पैसा मुझे आ रहा है, या मैंने किसी के शेयर्स खरीदे थे वहां से मुझे डिविडेंड आ रहा है, ये सब मेरे लिए क्या है, रेवेन्यू है। ठीक, नाउ एग्जाम्पल ऑफ रेवेन्यू क्या हो गया, sale of goods, rent, commission etcetera. फिर इनकम क्या होता है भैया, तो इनकम में थोड़ी छोटी छोटी सी चीजें हैं, ध्यान दीजिएगा। अगर मेरा खर्चा रुपया है, आमदनी रेवेन्यू अठन्नी है तो लॉस हो गया। ऐसे ही अगर मेरा आमदनी रुपया खर्चा अठन्नी तो इनकम हो गया। तो इनकम क्या है भैया, Income means profit earned during an accounting period. Profit आपने जो अर्न किया वो इनकम है। इसका क्या है, difference between revenue and expenses. तो एक्सपेंसेस में से रेवेन्यू माइनस किया लॉस हो गया, लेकिन रेवेन्यू ज्यादा है एक्सपेंस कम है तो प्रॉफिट हो गया, बात खत्म। एक एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कोई गुड्स था जिसकी कॉस्टिंग पंद्रह हजार रुपए की थी, आपने उसको बेचा अठारह हजार रुपए में, तो ये जो अठारह हजार है ये क्या है, रेवेन्यू। जो पूरा पैसा मिला वो रेवेन्यू, जितना भी पैसा मिला सब रेवेन्यू है। लेकिन जब मैं अठारह हजार में से पंद्रह हजार माइनस करूंगा तो जो डिफरेंस आएगा तीन हजार, वो क्या है, इनकम है। ठीक है जी। तो रेवेन्यू जो भी पैसा मिला अपना है तो अपना हो गया। लेकिन अगर मैं इनकम की बात करूं तो जो भी उस पैसे को कमाने के लिए मैंने जो खर्चा किया था उसको माइनस करने के बाद जो अमाउंट आएगा वो मेरे लिए इनकम कहलाएगा। अब बारी आती है प्रॉफिट की। भैया प्रॉफिट क्या होता है, तो प्रॉफिट और इनकम में ना बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, तो ध्यान दीजिएगा। Profit means income earned by the business from its operating activity. यानी कि मैं बिजनेस की ऑपरेटिंग एक्टिविटी करता हूं, जो बेसिक काम होते हैं मेरे बिजनेस के लिए, जो बेसिक बेसिक काम होते हैं उसके थ्रू जो भी मुझे पैसा मिलता है वो मेरा प्रॉफिट होता है। Activities carried out by the enterprise to earn profit, जो भी एक्टिविटी आप कर रहे हो किसी प्रॉफिट को कमाने के लिए वो सब आपका प्रॉफिट के अंदर काउंट होता है। ठीक है, गेन क्या होता है भैया? अच्छा, इनकम प्रॉफिट से बड़ा है, रेवेन्यू उससे बड़ा है, आप ऐसे भी समझ सकते हो, वरना कई बच्चे रेवेन्यू इनकम प्रॉफिट में कंफ्यूज होते हैं। तो रेवेन्यू सबसे बड़ा, फिर इनकम, फिर प्रॉफिट। अब आती है बारी गेन की। ठीक है, ये नॉर्मल समझाने के लिए मैं कर रहा हूं। अब गेन में क्या हुआ कि मान लीजिए मेरे पास कोई एसेट था, मैंने जमीन खरीदी थी एक लाख रुपए की, ठीक है, मैंने जमीन खरीदी एक लाख रुपए की, इसको बेच दिया मान लीजिए एक लाख बीस हजार में, तो ये बीस हजार का मेरा क्या हो गया, प्रॉफिट। नॉर्मल भाषा में इसे प्रॉफिट, आप किताबों में भी इसे प्रॉफिट देख सकते हो, लेकिन क्योंकि ये जो था ये मेरा एसेट था, ये क्या था, मेरा एसेट था। अगर मैं एसेट को ही बेच रहा हूं और उस पर कोई फायदा कमा रहा हूं तो इसको मैं गेन बोलता हूं। ठीक है, अगर मैं टेक्निकली बोलूं तो इसको मैं क्या बोलता हूं, गेन बोलता हूं। किताबों में आप कई बार मेरे मुंह से रेवेन्यू, इनकम, प्रॉफिट, गेन ये सब सुन लोगे तो मोटा मोटी सब रेवेन्यू बोलकर चलते हैं, क्योंकि रेवेन्यू के अंदर ये सारी चीजें आ जाती हैं, है ना। अगर कोई एग्जैक्ट आपसे पूछे, स्पेसिफिक आपसे पूछे, तो आपको ध्यान रखना है कि एसेट को बेचकर अगर कुछ मुनाफा हुआ तो आप उसको गेन बोलोगे, प्रॉफिट या इनकम नहीं बोलोगे, ठीक है। मोटा मोटी भाषा में आप सुनते रहते हो, लोग रेवेन्यू भी बोलते रहते हैं, मैं भी कई बार ऐसे बोलते बोलते बोलता हूँ, क्योंकि हर बार स्पेसिफिक होकर नहीं बताते अपन, है ना, बोलते बोलते फ्लो में। तो याद रखिएगा अगर स्पेसिफिक होगा तो छोटी छोटी चीजों का अंतर है, वरना ओवरऑल आप इसको रेवेन्यू के अंदर काउंट कर सकते हो, ठीक है। तो गेन क्या है? Gain is the increase in capital of owner resulting from something other than day to day earnings from irregular or non recurring natures. Stating that differently, it is a profit that arises from a transaction which are not the operating activity. जो not operating activity है उसके थ्रू जो आपको प्रॉफिट मिला, but are incidental to such gain on sale of land, machinery या इन्वेस्टमेंट। तो ये सारी चीजें गेन के अंदर आती हैं, ठीक है। यानी फिक्स्ड एसेट्स, टेंजिबल इंटेंजिबल को बेचकर आपने कोई मुनाफा कमा लिया तो आप उसको प्रॉफिट ना बोलकर पर्टिकुलर वर्ड उसके लिए गेन है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब आता है ट्रेड रिसीवेबल, डेटर और बिल रिसीवेबल। ये तीनों ही आपस में कनेक्टेड है, तो मैं पहले आपको डेटर बताता हूं डेटर क्या होता है। डेटर की मतलब मैं अगर किसी चीज का बिजनेस करता हूं और मैं उस चीज को बेच रहा हूं उधार में, तो जिस व्यक्ति को बेच रहा हूं वो मेरे लिए डेटर है। देखिएगा, debtor is a person और an entity who owes amount to the enterprise, यानी वो व्यक्ति जिसके ऊपर उधार है एंटरप्राइज का, against credit sale of goods और सर्विसेज, ठीक है। तो या तो मैंने सामान बेचा या मैंने अपनी सर्विस दी, लेकिन अभी उसने मुझे पैसा नहीं दिया, तो वो क्या हो गया, डेटर हो गया, ठीक है। क्लियर है जी डेटर, ओके। जिसने हमसे उधार पे या तो सर्विस ली है या तो हमारा सामान खरीदा है, पैसा भी नहीं चुकाया, ओके भैया जी। अब ये जो डेटर होता है, मान लीजिए अगर ये डेटर ये कह दे, मैं ये कह दूं कि भाई मुझे तुझ पर भरोसा नहीं है, तू एक काम कर, मेरे इस बिल पे साइन कर कि तू भाई मुझे पैसे चुकाएगा दो या तीन महीने बाद, तो उसने कहा ठीक है। तो वो डेटर अगर उस बिल पे साइन कर देता है तो अब वो बिल जिस पर उसने साइन किया, वो बिल मेरे लिए क्या है, मेरे लिए कंपनी के लिए क्या है, रिसीवेबल, कि वो बिल मैं डेटर को दिखाऊंगा और उससे पैसे लूंगा। ये बिल मैं डेटर को दिखाऊंगा, उससे पैसे लूंगा, तो वो आ जाता है बिल रिसीवेबल में, ठीक है। तो ऐसे डेटर जिनसे मैंने बिल बिल साइन नहीं करवाया, बिल ऑफ एक्सचेंज करके एक चैप्टर भी है जो अपन सबसे आखिरी में पढ़ते हैं, ठीक है जी। अब अब क्योंकि एनसीईआरटी में नहीं है और सीबीएसई के सिलेबस में भी हट गया है, तो पहले हुआ करता था, ठीक है जी। तो बिल ऑफ एक्सचेंज में जब मैं इसको करूंगा तो वो डेटर जिसने बिल पे साइन कर दिया, तो वो डेटर ना होकर अब बिल रिसीवेबल हो जाता है मेरे लिए, क्योंकि ये बिल दिखाकर मैं उनसे पैसे लूंगा। बिल मेरे लिए क्या है, रिसीवेबल है, बिल से पैसे मिलेंगे, ठीक है। तो वो बी आर हो गया। बाकी वो लोग जिन्होंने सामान उधार पे खरीदा है, अभी बिल बिल साइन नहीं किया, वो मेरे लिए डेटर है। और जब मैं इन दोनों को जोड़ दूं, इन दोनों को जोड़ दूं तो ट्रेड रिसीवेबल है, ठीक है। इसलिए मैंने इनको साथ में पढ़ाया था। It is the amount received for a sale of goods and services rendered in ordinary course of business. Stating differently, it is the amount due from the customer of the enterprises. ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, इसको आप क्या बोल सकते हो, trade receivable is a sum of total debtor and bill receivable. तो इन दोनों को अगर मैं जोड़ दूं तो मेरे लिए ट्रेड रिसीवेबल बन जाता है। इंडिविजुअली डेटर कौन है? वो व्यक्ति जिसने आपसे सामान उधार पर लिया है या आपकी सर्विस उधार पर ली है, पैसे वो बाद में देगा। लेकिन अगर आपने उसे बिल पे साइन करवा लिया तो अब वो डेटर नहीं रहा, वो बिल रिसीवेबल हो गया, क्योंकि उस बिल से आपको पैसे मिलेंगे, उस बिल पर आपको पैसा रिसीव होगा, तो वो बिल रिसीवेबल है। अब भैया अगर इनमें से कोई व्यक्ति हमें पैसा नहीं दे रहा, मेरा डेटर मुझे पैसा नहीं दे रहा, जिसको मैंने साइन वन करवाया था वो मुझे पैसा ही नहीं दे रहा, मैंने पूरी मेहनत कर ली, तो अब मैं उसे क्या बोलूं? तो जैसे होते हैं ना दोस्त और एक होते हैं बुरे दोस्त, वैसे ही डेटर का होता है बैड डेप्ट। तो यही बोलते हैं। तो बैड डेप्ट is the amount owed to the business that is written off because it has become irrecoverable, it is a loss for the business and thus, thus it is debited to profit and loss account. क्योंकि अब मेरे लिए क्या हो गया, लॉस हो गया, अब वो पैसा मुझे मिल ही नहीं रहा। अब मुझे मिलने चाहिए थे दस हजार रुपये, उसने नौ हजार दिया, उसने कहा भाई एक हजार मैं नहीं दे पाऊंगा, मैं बहुत कोशिश कर रहा हूँ दे दे। मैंने उसको ये नहीं बोला कि चल जाने दे, नहीं, मैं कह रहा हूँ कि भाई दे दे, वो नहीं दे रहा, तो मैं क्या करूँ, मुझे उसको बैड डेप्ट बोलना पड़ेगा, बुरा डेटर। और ऐसे डेटरों से दूर रहना है और आपको अपनी ज़िंदगी में बुरे दोस्तों से दूर रहना है, ठीक है जी, जो बात बात पे कसम खिला खिला के आपको बुरी आदतें सिखाते हैं या आपको बुरा इंसान बनाते हैं, ठीक है। नाउ इसी का उल्टा ट्रेड पेबल। जैसे ट्रेड रिसीवेबल है, डेटर है, क्रेडिटर है। अब की बार मैं सामान बेच रहा था, अब मैं क्या कर रहा हूं, खरीद रहा हूं। मैंने सामान खरीदा या सामने वाले से सर्विस ली, पैसा नहीं चुकाया, तो अब सामने वाला मेरे लिए क्या हो गया, क्रेडिटर हो गया, ठीक है। जब मैं सामान उधार पे खरीद रहा हूं, पैसे नहीं चुका रहा, तो सामने वाला मेरे लिए क्या हो गया, क्रेडिटर हो गया। अब उसने भी कहा कि भैया साइन करवा दो, तो अब जो बिल है उस पर मुझे पे करना पड़ेगा ना, अब जो बिल बना उस पर मुझे पे करना पड़ेगा, तो मैं क्या हो गया, बिल्स पेबल। तो जिस बिल पर मुझे पैसा रिसीव होगा बी आर, जिस बिल की वजह से मुझे पैसा पे करना पड़ेगा बिल्स पेबल, और क्रेडिटर और बिल्स पेबल दोनों को जोड़ दिए तो ट्रेड पेबल। सिंपल है, उसका अपोजिट है बस। Creditors is a person or an enterprise to whom an enterprise owes amount against credit purchase of a goods or services taken. ठीक है, बिल पेबल क्या है? Bills payable means a bill of exchange accepted by the person or an enterprise the amount which to be payable on the specified date. फिर मैं एक डेट पे पेमेंट करूंगा, ठीक है। तो बिल्स पेबल पे मुझे एक डेट पे पेमेंट करनी है, बिल रिसीवेबल में मैं रिसीव करता है ना, तो बस यही अपोजिट है। और ट्रेड पेबल क्या होता है? तो trade payable is the sum total creditor and bills payable. तो जब इन सबको टोटल कर देंगे तो ट्रेड पेबल बन जाएगा, ठीक है। भैया इसके अंदर वो, वो, वो बैड डेप्ट जैसा कुछ नहीं होता, नहीं, क्योंकि ये तो हमारे लिए फायदा हो गया, क्योंकि हम उसके लिए बैड डेप्ट होंगे, पर हमें अगर पैसा ना चुकाना पड़ा तो ठीक है जी। हालांकि ऐसा नहीं होता कि आपके पास पैसे हैं और आप ना चुकाओ, अ, पैसे जब नहीं होते हैं तभी ऐसा होता है कि आप बैड डेप्ट बन पाते हो, या आप भग गए, तो हम तो चोर लोग नहीं हैं <laughs> इसीलिए यहाँ बैड क्रेडिटर टाइप का कुछ भी नहीं है, ठीक है। Now cost, और क्योंकि मैं अगर बैड क्रेडिटर लिखूंगा तो क्रेडिटर बैड हुआ, है ना, जबकि क्रेडिटर बैड नहीं, बैड तो मैं हूँ क्योंकि मैं उसको पैसे नहीं चुका रहा, ठीक है। नाउ कॉस्ट क्या होता है भैया? तो इसमें बहुत छोटे छोटे वर्ड है, जैसे इनकम था, प्रॉफिट था, गेन था, ऐसे ही कॉस्ट है। कॉस्ट हम एक्चुअली ना एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट की बात करते हैं, एक एक्टिविटी की बात करते हैं। तो it is the amount of expenditure incurred और attributed to a specified article, product और एक्टिविटी। जैसे कि मान लीजिए मैं ये पेन खरीद रहा हूं, तो पेन की कॉस्ट जो हुई वो मेरे लिए कॉस्ट हो गई, ठीक है। पैनल खरीद रहा हूं तो पैनल की कॉस्ट जो है मेरे लिए कॉस्ट है, लेकिन वो मेरे लिए एक्सपेंडिचर में आता है, कैपिटल एक्सपेंडिचर कहलाता है। तो नॉर्मली एक छोटे प्रोडक्ट की कोई एक्टिविटी करने पर जो खर्चा हुआ उसे हम कॉस्ट बोलते हैं, लेकिन उस कॉस्ट से ज़्यादा चीज़ें होती हैं। Cost of goods sold, cost of goods sold क्या होता है भैया? तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड का मतलब है कि जब मैंने किसी चीज़ को खरीदा, ठीक है, फिर उसमें और भी कॉस्ट लगाए, तो जब तक उस चीज़ को मैं बेचने लायक ना बना दूं तब तक का जितना भी खर्चा है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं कहता हूं, एग्जाम्पल के लिए मैं कहता हूं कि मैंने भैया किसी चीज़ की प्लास्टिक परचेज की, लकड़ी परचेज की, लकड़ी परचेज की दस हज़ार रुपए की, ठीक है, सोफा बनाने के लिए। जाहिर सी बात है मैंने कोई चद्दर वद्दर परचेज की है। अब ये चद्दर मैं ऐसे ही लिख दे रहा हूँ, यानी सोफे पे अपन लगाते हैं ना जो बेडशीट शीट टाइप की जो होती है, चद्दर परचेज की है मान लीजिए दो हज़ार रुपये की। फिर जाहिर सी बात है मैं इसमें लेबर चार्जेस भी प्लस करूंगा, ठीक है, लेबर चार्जेस मान लीजिए तीन हज़ार रुपये लग गए, ठीक है, और भी एक्स वाई जेड बहुत सारे खर्चे होते हैं एक सोफे बनाने को, मैं एग्जाम्पल ले ले रहा हूँ। तो ये जो पंद्रह हज़ार की कॉस्ट है ये मेरे लिए सिर्फ कॉस्ट थोड़ी है, अब मैं इसको बेचने लायक बनाऊंगा तो ये मेरे लिए क्या हो जाएगी, cost of good sold, C O G S. मेरे लिए लकड़ी जो है एक सिंगल कॉस्ट है, किसी प्रोडक्ट किसी आर्टिकल से लगने वाली कॉस्ट, लेकिन इन सब में टोटल कॉस्ट जो कि अब मैं प्रोडक्ट को बेचने लायक बना रहा हूं तो वो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है, ठीक है, एक छोटा सा बेसिक डिफरेंस है बस। तो cost of goods sold is the direct cost attributed to the production of goods sold और सर्विसेज रेंडर्ड। तो जब तक मैंने उस बेच नहीं दिया तब तक का जितना भी खर्च है उसके अंदर आ जाता है। अब बारी आती है गुड्स की। गुड्स क्या है? तो गुड्स यानी वो फिजिकल आइटम जिसका आप ट्रेड करोगे, जिसको आप परचेज करोगे, जिसको आप सेल करोगे। Goods are the physical item of trade that are purchase to be sold. The terms apply to all the items making of sale और purchase of a business. Basically point क्या है कि अगर मान लीजिए मैं मैं की भाई हूं, मशीन बनाता बेचता हूं, मशीन बनाता बेचता हूं, तो मशीन मेरे लिए क्या है, गुड्स है। अगर मान लीजिए मैं एक डीलर हूं जो जमीन में डील करता है, जमीन खरीदता हूं बेचता हूं, जमीन खरीदता हूं बेचता हूं, जमीन खरीदता हूं बेचता हूं, तो जमीन मेरे लिए क्या है, गुड्स है। भैया अगर मैं फनी भाई हूं, फर्नीचर के लिए लकड़ी खरीदता हूं, फिर फर्नीचर बनाकर बेचता हूं, फिर खरीदता हूं, फिर बेचता हूं, फिर खरीदता हूं, फिर बेचता हूं, या मैं फर्नीचर बना बनाया खरीदता हूं, उसमें प्रॉफिट मार्जिन जोड़कर बेचता हूं, तो मेरे लिए फर्नीचर क्या है, गुड्स है। अगर भैया मैं कार की कंपनी हूं, कार बनाता हूं बेचता हूं, कार बनाता हूं, कार बेचता हूं, तो कार मेरे लिए क्या है, गुड्स है। पर भैया अगर मैं कार की कंपनी हूं, मैंने कार बनाई लेकिन अपने खुद के इस्तेमाल के लिए रख लिया, बिजनेस के पर्पस के लिए रख लिया, तो वो कार मेरे लिए क्या है, एसेट है। भैया मैं कार कंपनी का ओनर हूं, मैंने कार बनाई लेकिन कार मुझे इतनी पसंद आई कि मैंने अपने घर पे ही रख लिया, अपने चुन्नू मुन्नू को उसी से छोड़ने जाता हूं, मेरे लिए वो पर्सनल हो गया, तो वो क्या हो गया, ड्राइंग्स हो गया, ठीक है। तो छोटे छोटे अंतर आपको ध्यान रखने हैं।
ठीक है जी, तो ये गुड्स है। फिर आता है वाउचर। वाउचर क्या होता है भैया? तो याद है आपको बिजनेस ट्रांजेक्शन मैंने बताया था आपको। तो जब आप कोई ट्रांजेक्शन करते हो तो एक बिल बनाते हो ना, वो बिल ही एक प्रकार का वाउचर है। हालांकि एक चैप्टर है सोर्स डॉक्यूमेंट एंड वाउचर, तो उसमें वाउचर कंपनी के केस में अलग होता है। मैं अभी आपको एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ कि जो भी बिल आपका बन रहा है वही आपके लिए एक तरीके से बाद में जाकर, पहले वो सोर्स डॉक्यूमेंट है, फिर उसी से एक कागज हम बना लेते हैं, क्योंकि मेन कागज तो हमको संभाल के रखना है, तो उसको अपन वाउचर बोलते हैं। जो इस बात का एविडेंस होता है कि आपने क्या ट्रांजेक्शन किया वो पता चल जाए। तो voucher is an evidence of a business transaction. तो बिजनेस ट्रांजेक्शन में आपने जो भी किया उसका जो एविडेंस बन गया ना, तो उस एविडेंस को अपन क्या बोलते हैं, वाउचर बोलते हैं, है ना। एक चैप्टर है जिसमें सोर्स डॉक्यूमेंट और वाउचर में थोड़ा सा डिफरेंस है, वो भी अपन पढ़ेंगे। डिस्काउंट क्या होता है भैया? तो जाहिर सी बात है जब मैं सामान खरीदने जाता हूं तो कुछ ना कुछ डिस्काउंट पाता हूं, है ना। मैं कोशिश करता हूं मिल जाए, ना मिले तो कई लोग कहते हैं कि भैया कैश पे ही बात करें, प्राइस कम नहीं होता, नो क्या कहते हैं अपन उसको, आ, मोल भाव, मोल भाव नहीं करते हम, है ना। ऐसी बहुत सारी कैश की दुकान सब झूठी होती हैं। जब वो खुद तो माल खरीदने जाते होंगे तो मोल भाव करते ही होंगे, ये तो उनको पता है कि भाई हमारी दुकान चल रही है, ये नहीं आएगा तो दस और आएंगे, हमारे पास क्वालिटी है, हमारे एरिया में कुछ और है ही नहीं। तो ऐसे लोग अकड़ के लिख देते हैं फिक्स्ड प्राइस, मोल भाव करके शर्मिंदा ना करें, ऐसे लिख देते हैं कई लोग। हाँ, जबकि खुद तो मोल भाव करके ही तो सामान लाते हैं। हालांकि बिजनेस का हिस्सा है ये, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे कस्टमर को ऐसे लिख देना अच्छा थोड़ी लगता है, बेइज्जती है ये तो हमारी, है नहीं। अब भाई आए हैं तो कुछ तो डिस्काउंट भी मिलेगा ना, <laughs> डिस्काउंट के लिए तो जी। फिर कई लोग और अकलमंद होते हैं, आपने देखा होगा कि भैया जी कह रहे हैं इसकी शक्ल पे लिखा है ये डिस्काउंट लिखा है, रुक जा इसका अभी लेवल बदलता हूँ, पाँच सौ कर देंगे लेवल, आप डिस्काउंट में कितना मांग लोगे, भैया ढाई सौ का कर दो, भैया दो सौ कर दो, कोई कहता ठीक है दो सौ कर दिया चलो जाओ। और जब किसकी एक्चुअल प्राइस क्या थी, सौ थी। तो कई लोग ऐसी चालाकियां भी करते हैं। इसीलिए स्मार्ट कॉमियंस बनना है। क्या बनना है? स्मार्ट कॉमियंस। ऐसी चालाकियों से संभलना है, वरना मैंने कई जगहों पर देखा, ये कई बार होता है कि कोई ज़्यादा ही उधार डिस्काउंट वाला होता है तो आदमी पहले ही समझ जाता है ये बहुत डिस्काउंट वाला आदमी है, <laughs> तो वो सौ की चीज़ को पाँच सौ का बना देता है और ढाई सौ या दो सौ में बेच के छुट्टी। <laughs> तो यूज़ करना है माइंड का, इंटरनल कॉमियंस बनना है, अभी अपन कॉमियंस हैं, है ना। चलिए, तो डिस्काउंट में भी कई प्रकार होते हैं। डिस्काउंट का बेसिक मतलब यह है कि जो भी आप सामान जितने में भी खरीदने वाले हो उससे कम में मिल जाए, है ना। तो डिस्काउंट के भी रूप होते हैं, आइए जानते हैं। तो it is a reduction in the price of goods, है ना। प्राइस ऑफ गुड्स में रिड्यूस रिडक्शन हो जाएगा तो कस्टमर को पैसे कम पे करने पड़ेंगे, ठीक है। तो discount allowed may be trade discount और कैश डिस्काउंट। तो डिस्काउंट आपके दो प्रकार के होते हैं। एक होता है जैसे आपने देखा होगा, मैं भी करता हूं ये तो, देख भाई इसका सब्जी वब्जी खरीदने जब जाओ या कुछ बल्क में आप खरीदने जाते हो, कोई बहुत बड़ा त्योहार है या बहुत बड़ा वो लगा रहे हो आप, भंडारा वंडारा लगा रहे हो, तो उसमें आप करते हो कि भाई देख मैं इतना सारा लेकर जाऊंगा, भाई मुझे बता कितने पैसे लगेंगे। तो वो बताएगा एक प्रोडक्ट का मान लीजिए दस दस रुपये, मैंने कहा भाई देख मैं हज़ार लूँगा, नौ रुपये लगाएगा क्या? तो जब उसने प्राइस कम कर दी ड्यू टू बल्क क्वांटिटी, क्योंकि मैं ज़्यादा में ले रहा हूँ, तो ऐसे डिस्काउंट को ट्रेड डिस्काउंट बोलते हैं। ट्रेड डिस्काउंट किसको बोलते हैं? तो trade discount is a reduction in price by the seller to purchaser और goods when they buy goods for certain quantity और वैल्यू।
ठीक है जी। तो क्योंकि बल्क में वो खरीद रहा है मुझसे, इसलिए मैंने डिस्काउंट दे दिया, ठीक है जी। नाउ कैश डिस्काउंट क्या होता है भैया? कैश डिस्काउंट मैं उससे कह रहा हूं, देख मैंने आपको बताया था ना कि नॉर्मली क्रेडिट पीरियड अलाउ होता है ना, थोड़ा क्रेडिट पीरियड चलता है बिजनेस के अंदर कि भैया आज तूने पैसे, आज तूने सामान खरीद लिया उधार में, तीस दिन बाद पैंतालीस दिन बाद दे देना। तो या तो वो तीस दिन से पहले दे दे, या फिर वो कहे कि भाई देख मैं तेरे को पैंतालीस दिन में चुका दूंगा लेकिन मुझे थोड़ा सा डिस्काउंट चाहिए, तो मैं उसे कैश डिस्काउंट देता हूं। यानी कि अगर मैंने डिस्काउंट दिया ड्यू टू एक टाइम पर पेमेंट करने के लिए या उस टाइम से पहले पेमेंट करने के लिए, तो मैं उसे कैश डिस्काउंट बोलता हूं। अगर बल्क की वजह से डिस्काउंट दिया तो ट्रेड डिस्काउंट, ठीक है। तो देखिए cash discount is the discount allowed for timely payment of due amount, it is an expense for a party allowing the discount. जाहिर सी बात है जो डिस्काउंट अलाउ कर रहा है उसके लिए तो ये खर्चा ही हुआ है ना, क्योंकि भाई उसको मिलने चाहिए थे दस हज़ार रुपये, पर क्योंकि वो हमें समय से पहले दे रहा है या एक स्पेसिफाइड टाइम पर दे रहा है, तो मैंने उसे कह दिया चल यार पाँच सौ रुपये छोड़ दे, ठीक है। पर वो जो पाँच सौ रुपये छोड़ दे वो एक्चुअली आपके लिए लॉस ही है, ठीक है जी। नाउ और जिस पार्टी को ये डिस्काउंट मिल रहा है उसके लिए रिसीविंग है ना, तो अगर मैं डिस्काउंट ले रहा हूं तो मेरे लिए डिस्काउंट रिसीव्ड है, उसके लिए डिस्काउंट अलाउड है। और अगर मैं डिस्काउंट दे रहा हूं तो मेरे लिए अलाउड है, उसके लिए रिसीविंग है। तो जो डिस्काउंट दे रहा है, है ना, उसके लिए घाटा है, जिसको मिल रहा है उसके लिए फायदा है। अब इसी चीज में एक और भी आता है जिसको अपन बोलते हैं रिबेट। रिबेट क्या होता है भैया? तो देखिए वैसे तो ये इसी का हिस्सा है, बिल ऑफ एक्सचेंज में रिबेट का एक अलग मीनिंग भी है। यहाँ पर अपन को नॉर्मली जो रिबेट वर्ड यूज किया जाता है वो यूज किया जाता है क्योंकि देखो जैसे कई बार क्या होता है कि अपन भैया जी जाते हैं सब्जी खरीदने, है ना, तो सब्जी खरीदने कुछ लोग तो एकदम धूप में जाते हैं, कुछ लोग एकदम सुबह जाते हैं ताज़ी ताज़ी सब्जियां, कुछ लोग शाम को जाते हैं कि भाई रात की सब्जी भी बना लेंगे और क्या है, सुबह खरीदने भी जाओ तो ज़रूरी थोड़ी कि सुबह खाना बना ही रहे हो, सुबह अपन खा के जाते हैं। तो कई बार ऐसा होता है। तो जब कोई रात में जा रहा होता है तो उसको पता है कि भाई रात में सब्जियाँ थोड़ी बची खुची हुई होती हैं, तो उसको उम्मीद होती है कि भाई मैं रात के अंधेरे में अच्छी अच्छी सब्जी भी खरीद लूँगा, ऐसा नहीं कि एक दिन में सारी सब्जियाँ खराब हो जाती हैं। तो वो जाता है रात के अंधेरे में, लेकिन वो सोचता है कि यार कुछ तो फ़ायदा उठाया। तो कहते हैं देखो यार अब, अब घर जा रहे हो यार, क्वालिटी सही नहीं लग रही यार, ये टमाटर में ना देखो वो सड़े गले टमाटर थोड़ा दिखा के यार ये टमाटर सही नहीं लग रहे, अगर सस्ता लगा दो तो मैं ले लूँ। या जैसे मैं जीन्स की बात करूँ, अगर आप कपड़ों में देख रहे होगे, ये देखना पड़ता है, पता है आजकल बहुत सारी सेल चल रही होती है, पर इसमें ध्यान देना पड़ता है कई बार सेल ना डुप्लीकेट प्रोडक्ट की वजह से चल रही होती है, तो सेवेंटी एट्टी परसेंट ऑफ चल रहा होता है। जैसे हम पहले मैं इंदौर में रहा करता था तो वहाँ पर क्या होता था ना कि जीन्स होती थी, ठीक है, तो जीन्स में अगर मान लीजिए जैसे फित्ती ऐसे सीधी होती है, कई फित्तियाँ ऐसी टेढ़ी थी, आजकल तो इस स्टाइल का नाम दे देते हैं, लेकिन मान लो अगर सारी ही टेढ़ी है तो, तो वो स्टाइल है, लेकिन तीन सही है एक टेढ़ी है, या चार सही है एक टेढ़ी है, तो इसका मतलब वो डिफेक्ट है। तो बड़ी कंपनियां ना अपने ब्रांड की क्या बोलते हैं इमेज को मेंटेन रखती हैं, तो ऐसे केस में वो क्या करती हैं, इसको हैवी डिस्काउंट में दे देती हैं। तो अब आपको डिस्काउंट क्यों मिला? Due to defect, defect in the item.
तो ऐसी टाइम पे जब आपको कोई डिस्काउंट मिले तो आप उसको रिबेट बोलते हो। तो यानी कि reduction in the value of goods तो हो रहा है, ठीक है जी, अलाउ भी किया जा रहा है by the seller after the goods have been sold, it is allowed by the seller for the reason other than of trade discount and cash discount. यानी इन दोनों के रीजन के अलावा अगर कोई रीजन है तो रिबेट में आ जाता है। मोस्टली क्या होता है, because of poor quality of goods sold, ठीक है। तो क्वालिटी या तो पुअर है या तो जैसी हम चाहते थे वैसी नहीं है, उसकी वजह से उसने प्राइस कम कर दी तो वो रिबेट कहलाएगा, ठीक है जी। अगर समय की वजह से कम कर दी तो भैया डिस्काउंट कहलाएगा, अगर क्वांटिटी की वजह से कम कर दी तो ट्रेड डिस्काउंट कहलाएगा, ठीक है जी। समय की वजह से कैश डिस्काउंट, क्योंकि आप अर्ली पेमेंट करोगे या एक टाइम पर पेमेंट करोगे, उसकी एक्सपेक्टेशन से पहले पेमेंट करोगे तो कैश डिस्काउंट, और क्वालिटी की वजह से कम हो गई तो रिबेट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आता है बुक्स ऑफ अकाउंट। अब आपने इतने सारे वर्ड्स देखे है ना, तो हम जब एक बिजनेस कर रहे होते हैं तो बहुत प्रकार के खर्चे होते हैं, तो बहुत प्रकार के ACCOUNTS बनाए जाते हैं। तो वो पूरे ACCOUNTS, अभी तो अपन ने पढ़ा नहीं है, धीरे धीरे एक एक करके चैप्टर स्टार्ट करेंगे तो जर्नल एंट्री करेंगे। अब तक आपने ये वर्ड सुना होगा, जर्नल एंट्री, डेबिट क्रेडिट, मैंने बता दिया, two sides two hands type की चीज़ है ना। तो भैया ये सारी चीज़ें अपन सीखते हैं। तो जर्नल होता है, लेजर होता है, ट्रायल बैलेंस होता है। मैंने फाइनेंशियल स्टेटमेंट वर्ड बताया कि अपन आगे चल के इसको सीखेंगे। तो ये सारी चीज़ें बनाई जाती हैं, तो इन सबको पूरे इकट्ठे जो ये सारी चीज़ें बनाई जाती हैं उसको बोला जाता है books of account. The record और books in which financial transactions of an entity are recorded and maintained, they include cash book, bank book, journal, ledger. जितने भी बुक्स ऑफ अकाउंट बनाई जाती है, जितनी भी रिकॉर्डिंग की जाती है, वो सब कुछ हमारे लिए बुक्स ऑफ अकाउंट के अंदर आती है। अगर मैं उस पूरे ओवरऑल को बोलूं एक वर्ड में, तो एक वर्ड यानी कि ये तीन वर्ड में, ठीक है। नाउ सॉल्वेंट कौन होता है? सॉल्वेंट यानी वो व्यक्ति जो आपको पैसे चुकाने के लायक है, ठीक है। सॉल्वेंट मतलब वो व्यक्ति जिसने आपसे सामान उधार पे खरीदा और वो इस लायक है कि वो आपके पैसे चुका सकता है, ठीक है। Solvent is a person और enterprise which is in a position to pay its debt, यानी वो अपने उधार चुकाने लायक है तो वो सॉल्वेंट है। फिर इंसॉल्वेंट कौन हुआ भैया? जो चुकाने लायक नहीं है। तो देखिए, insolvent is a person और enterprise which is not in a position, which is not in a position to pay its debt. और बैड डेप्ट कब बनता है? जब व्यक्ति इंसॉल्वेंट हो जाता है। मैं बता रहा था ना कि ऐसा नहीं है कि कोई आदमी जब चाहे तब मना कर दे, नहीं, हम कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अगर वो दिवालिया हो चुका है, इंसॉल्वेंट मतलब एक तरीके से दिवालिया हो चुका है, भाई उसके पास पैसे बचे ही नहीं, तो अब क्या करोगे आप, ठीक है। तो इंसॉल्वेंट कौन है? वो व्यक्ति जो आपको उधार चुकाने लायक नहीं रहा, उसके पास है ही नहीं पैसे, ठीक है, उसका बिजनेस पूरा डूब गया, ठप्पू हो गया पूरा बिजनेस, ओहो। फिर आती है बारी इन्वेस्टमेंट, यानी कि जब आप अपने पैसे को कहीं और भी लगाते हो, एक तो आप अपने पैसे को अपने ही बिजनेस में लगा रहे हो तो वो कैपिटल कहला रहा है, अब आपने कहीं और भी लगा दिया तो उसे आप इन्वेस्टमेंट बोलते हो। एफडी बना देना इन्वेस्टमेंट होता है, ठीक है। Investment refers to deployment of funds in the shares और debentures of companies with the intention of earning return. और ये पैसे क्यों लगाए जाते हैं? ताकि वहां से हमें पैसे कुछ मिल जाए, कुछ इनकम कमाई हो जाए, ठीक है।
फिर आता है डेप्रिसिएशन। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया कि अगर आप किसी एसेट का इस्तेमाल करते हो या उसको आप सिर्फ रखे रहने देते हो पर उसकी वैल्यू में रिडक्शन आ जाता है, तो जिस भी वजह से रिडक्शन आएगा उसको आप डेप्रिसिएशन बोलोगे। Depreciation is fall in the value of asset because of uses और affection of time, obsolescence, accident. भले ही एक्सीडेंट हो गया, ऑब्सोलेंस मतलब क्या होता है भैया, तो जैसे मान लीजिए कोई टेक्नोलॉजी आ गई और उसकी वजह से अब ये प्रोडक्ट किसी काम का नहीं रहा या इसकी वैल्यू बहुत कम हो गई, तो आप वो जो रीज़न है जिसकी वजह से वैल्यू कम हो गई वो रीज़न डेप्रिसिएशन है। उसके अलग अलग नाम है, ऑब्सोलेंस है, पासेज ऑफ टाइम है, एक्सीडेंट है। एक्सीडेंट की वजह से अब उसकी वैल्यू वही नहीं रही, अब कम हो गई, तो आप उसको डेप्रिसिएशन के अंदर कहोगे और डेप्रिसिएशन के अंदर ये सारे वर्ड्स होते हैं। ठीक है जी। तो बेसिक पॉइंट क्या है कि अगर आपके एसेट्स की वैल्यू कम हुई तो उसको डेप्रिसिएशन कहेंगे। फिर एक आता है और आखिरी टर्म है वो इस चैप्टर का, और वो है लाइफ स्टॉक। लाइफ स्टॉक क्या होता है, यानी कि डोमेस्टिक एनिमल्स, है ना। आपने देखे होंगे घुड़सवार होते तो घोड़े पालते हैं, तो जो घोड़ा है वो उनके लिए क्या है, लाइफ स्टॉक है, है ना। कई लोग गाय पालते हैं, गाय उनके लिए लाइफ स्टॉक है। पुराने ज़माने में आप भैंस पाला करते थे, बैल पाला करते थे, जिससे खेत जूता करते थे, तो वो सब उनके लिए क्या होते हैं, लाइफ स्टॉक होते हैं। ठीक है जी, ओके, बस यही है। तो livestock means domestic animal such as cattle, horse are known as livestock, these are shown as assets of the balance sheet. जाहिर सी बात है ये सब एक साल में तो भगवान को प्यारे नहीं होने वाले, भगवान करे और ज़्यादा जी, है ना। तो हम इनका इस्तेमाल करेंगे, इनके इस्तेमाल से ही हमारे पैसे बनते हैं, तो ये हमारे लिए क्या हो गया, एक प्रकार के एसेट्स हो गए, है ना। फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट हमारा इन्हीं से तो आ रहा है। ओके, ठीक है। तो ये सारे टर्म्स थे, बहुत सारे टर्म्स हमने कराए हैं और बहुत सारे टर्म्स आप चैप्टर करते करते करोगे। आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको one shot कैसा लगा। हो सकता है कुछ जगह कंफ्यूजन होगी, खासकर revenue expenditure, capital expenditure, revenue receipt, capital receipt, इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है। फिक्टिशियस एसेट में थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है। बट मेरे हम्बल रिक्वेस्ट रहेगा कि जब तक हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट तक का चैप्टर ना कर लें तब तक इलेवेंथ में थोड़ा थोड़ा हमेशा कंफ्यूजन रहता है, क्योंकि पहले ही चैप्टर से हर वर्ड इस्तेमाल होने लगता है, लेकिन हर वर्ड के लिए एक चैप्टर बनाया गया है। जैसे डेबिट एंड क्रेडिट के लिए जर्नल एंट्री चैप्टर है, अकाउंट के लिए लेजर चैप्टर है, ठीक है, प्रॉफिट एंड लॉस के लिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट का चैप्टर है। तो ये सब चैप्टर हम जब कंप्लीट करेंगे तभी हमको धीरे-धीरे चीज़ें समझ में आएंगी। बस मैं आपसे ये कहूँगा, इलेवेंथ क्लास में आए हो, Rome was not built in a day, कोई भी महान कार्य एक दिन में नहीं होता। थोड़ा सा पेशेंस बनाइएगा और धीरे-धीरे चीज़ों को समझिएगा, थोड़ा सा एफर्ट जरूर डालिएगा। पहले दो महीने हो सकता है, चालीस दिन हो सकता है, तीस दिन हो सकता है, बहुत इरिटेटिंग निकलेंगे, लेकिन जब आप एक बार कॉमर्स की दुनिया में अच्छे से कदम रखोगे, धीरे-धीरे चीज़ों को सीखोगे, तो बहुत पैसे भी बनेंगे। ठीक है, कॉमर्स की दुनिया में कैश की कोई कमी नहीं है। हालांकि कैश मतलब वैसे बोल रहे हैं, अब तो ऑनलाइन का ज़माना आ गया है, मतलब बेसिक पॉइंट है, पैसे की कोई कमी नहीं है, बस उसको अच्छे से सीखो, एनालिटिकल स्किल्स लगाओ। आप अगर अब कहीं शॉप पर जा रहे हो तो कैश डिस्काउंट लो ना यार, ट्रेड डिस्काउंट लो ना यार, रिबेट लो ना यार, समझ रहे हो? तो इन सब जो वर्ड्स मैंने पढ़ाए, इसको पढ़ के कॉपी में लिखने के लिए नहीं पढ़ाए हैं, इसका रियल लाइफ में इस्तेमाल करो। अगर आपके पास पैसे हैं तो इन्वेस्टमेंट करो, बैंक अकाउंट ओपन करो, उसमें पैसे लगाओ, ताकि जब आप ट्वेल्थ पास करो तो आपने जो भी पैसे कोचिंग में या हमें या किसी को भी दिए होंगे, उतना पैसा आप कमा लो, उतना पैसा आप बचा लो। ये सिर्फ थियोरेटिकल वर्ड्स नहीं है, प्रैक्टिकल लाइफ है। Accounts एक सब्जेक्टिव सब्जेक्ट है, प्रैक्टिकली यूज करोगे तब मजा आएगा। ठीक है, तो इस उम्मीद के साथ चलते हैं। और कुछ होमवर्क है, क्योंकि भाई बिना होमवर्क के तो नहीं जाएंगे, तो भैया ये होमवर्क है, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताने से ये भी पता चल जाता है भाई आपने ध्यान से देखा कि नहीं, कितनी आपकी तैयारी चल रही है, पढ़ने के लिए कितना आप इंटरेस्टेड हो, है ना। उसी के बेसिस पर फिर ये डिसाइड होता है कि आगे के लेक्चर्स कैसे आएंगे, है ना। तो I hope कि यूट्यूब फैमिली, अगर ये यूट्यूब पे आप देख रहे हो और ऐप वाली तो हैं ही, अगर ऐप पे देख रहे हैं और जो भी देख रहा है इसे, ये होमवर्क है, आप इसको जरूर सॉल्व करो और जो जो लोग भी इसके आंसर्स देंगे मैं नेक्स्ट क्लास में उनका कमेंट में नाम जरूर लूंगा। ठीक है, तो ये होमवर्क है जो आज हमने पढ़ा उसी के ऊपर है, कहीं कोई टफ चीज़ नहीं है, तो देखते हैं। पर हाँ, एक रिक्वेस्ट है, आंसर देखने के बाद मत लिखना यार, फिर कोई सेंस नहीं है। इस लेक्चर को देखो, अगर ये क्वेश्चन करने में प्रॉब्लम आ रही है तो लेक्चर को दोबारा देख लो, लेकिन, लेकिन खुद से, खुद से आंसर दो, गलत दो सही दो सब चलेगा, लेकिन खुद से दो। ये नहीं कि आंसर चेक किया चैट जीपीटी पे, गूगल पे और फिर आप कमेंट लिख रहे हो, क्योंकि मुझे पता नहीं चलेगा, है ना। आप मुझे धोखा दे दोगे लेकिन ऊपर धोखा नहीं जाएगा, यहाँ पर धोखा नहीं समझ में आता। जब रियल टाइम आएगा ना तो यही धोखे आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। ठीक है जी, क्योंकि धोखा देते देते लोग धोखेबाज हो जाते हैं और धोखेबाज कभी ना कभी तो मुक्की जरूर खाते हैं। ठीक है, ओके, तो I am believing in you. पांच है तो आपका जो भी आंसर हो कमेंट में लिखिएगा, फिर देखते हैं कितने सही कितने गलत होते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में मैं बता दूंगा जब भी आएगा तब। और लास्ट में आप सबका बहुत प्यार मिलता है यार, उसके लिए thank you, thank you, thank you, thank you my dear Commians for being with us, for loving us, for supporting us, for being our stars, for being our champs, for being our gems. Thank you, thank you, thank you. I hope कि आपको लेक्चर पसंद आया हो और ये क्वेश्चंस भी आपको बने हो। एंड एक प्यारा सा मोटो है मेरा, have smiles, spread smiles, because smile is the biggest gift या which you can give to anybody. आप देखिए कोई कितनी ही मुसीबत में क्यों ना हो, उसको थोड़ा सा हंसा के देखिए, थोड़ा सा उसके साथ वक्त बिता के देखिए, वो मुस्कुराता है और मुस्कुराते हुए बहुत ही बहुत ही प्यारा लगता है, बहुत ही प्यारा लगता है। और ये फ्री ऑफ कॉस्ट होता है यार, कुछ नहीं, बस बैठ कर दो चार बातें करनी है, थोड़ा गुदगुदा देना है, थोड़ा सा जोक मार लेना है, और ज़िंदगी यही है, संघर्ष है, लेकिन इस संघर्ष के बीच में अगर आपको खुशी मिल जाए ना तो उसका मज़ा है। तो संघर्ष से भी नहीं डरना और मुस्कुराने से भी नहीं भागना है, है ना। तो मुस्कुराते रहिए, इस मुस्कुराहट को फैलाते रहिए। ये फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, तो हम तो कॉमियंस है, फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है तो बांट दो ना यार, ठीक है। तो इस उम्मीद के साथ चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए tata tata tata, bye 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 bye.